कि हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात करते हैं अश्छ जिए विज्ञान गुदेखते हैं इसमें हम लोग पढ़े थिसमें लोग पड़े हिए तो पहले लीक्चर में लोग बात करेंगे वनस्पत्त्य विज्ञान और उनकी साक्षाओं के बारे याद रखने हैं पहले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे वनस्पती बिड्ग्यान और उनकी साखाएं इसके लिए आप लोग उनको बता दें एक फोल्डर फिले सूची में एक प्लेलिस्ट बना देंगे सूची जनेल साइंस के नाम से जनेल साइंस तो उसी में सभी पहले लेक्चर में हम लोग बात क्या करेंगे वनस्पती बिड्ग्यान और उसकी साखाएं दूसरे में देखेंगे पादक जगतका बरगीकरन तीसरे में बात करेंगे हम लोग पादक अकारिकी फिर फोर्थ नम्मर के चौत्रे लेक्चर में बात करेंगे आविर्थ वीजीयों की बरगी करन पाचवे लेक्चर में बात करेंगे हम लोग पाधक कारी की फिर छटे लेक्चर में पाधक प्रो साथवे में करेंगे पाधक पूतक आठवी लेक्चर में बात करेंगे इम लोग पादप अनुवांस की नौभी लेक्चर में देखेंगे कोशी का विज्ञान दसवी लेक्चर में बात करेंगे पारिस्तितिकी फिर ग्यारवे में पिदूसन फिर बारवे में जन्तु विज्ञान की साखाएं देखेंगे 13 वे लेक्चर में बात करेंगे पिरमुप जीविज्यानिक 14 वाई लेक्चर होगा जो जनतू उतक से संबंदित होगा 15 होगा जो अनुवांसिकी से संबंदित होगा 16 वाऌ ओध्विगास 18 होगा जनतू जगत का बरगी केंड होगा इसमें और अठारवा होगा जो सत्रवा होगा जन्तु जगत बरिकन, अठारवा होगा मानऊ, सरीर, क्रिया, विज्ञान, शे Pacific उननीस भा़ भोजान एवा सब्वरोषण से सम्ध वहाञ़! कि 20 भा़ होगा अंत्रा स्रावी तन्त हर्मोन शे सम्धूद्व वर 21 बाह हो जो होगा हमारा वीटामिन से संब्धित होगा वीटामिन से 22 बाह होगा जो जन्तु एवां पाद्थों पजनन से संब्धित होगा 23 बाह होगा मानव स्रीर में पाचन सवसन एवां उत्रसरजन तंत से संब्धित और 24 बा होगा सवसन तंत से संबंदित ठीक उस्टरजन तंत से संबंदित होगा फिर 25 बा चब्वीस होगा कंगाल तंत ठीक तो इस अभी लेक्चर हम लोग देखेंगे ठीक आपको बता दें हैं आप लोग याद रखना जनरल साइन्स के नाम से एक प्ले लिष्ट में सोची बनी होगी उसी में इस अभी लेक्चर पढ़ी रहेंगे आप लोगों के ठीक है याद रखना जलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहें जीव बिग्ज्यान से संबंदित आपको बता दें पिछले लेक्चर में हम लोग ने क्या-क्या पढ़ना है विसाय बस तू देख चुके थे जीव बिग्ज्यान में फर्ष्ट लेक्चर में देखते हम लोग वनस्पती बि बिग्ज्यान के जनक कोन थे थियोफह tasty तस है नियाद रखना है पनस्पती बिग्ज्यान बोटनी के जनक कौन थे थीओन फथियोफह Aware भॉटनी सब्दि जीवधारियों के अध्यन से होता क्या कहलाती है, जीव बिग्यान, ठीक, पर्यावन के अध्यन, जीव बिग्यान की किसाखा के अंतरगत किया जाता है, पर्यावन का सारिश्थितिकी के अंतरगत, फूलों के संबर्धन के बिग्यान को क्या कहते है, फिलोरी कल्चा, डेंड जीवास्म वनस्पति विज्ञान में किसका अध्यन किया जाता है जीवास्मोगा ठीप आंगे बात करते हैं कि वनस्पति विज्ञान की साखाएं देखते हैं ठीप कि एग्रोस्तोलोजी किसे कहते हैं तो आप लोगोंको याद रखना है घासों का अध्यन एवन पालन होता है इसमें एनाटॉमी आंत्रिख सरचना का अध्यन होता है एंथोलोजी में पुस्पों का अध्यन होता है वेक्टरियोलोजी जीवाड़ूं का अध्यन किया जाता है बायोलोजी बायोफाइटा का अध्यन होता है कैसी डियोलोजी, पादब में रोज रोग जन्न गाठों पादब खेंसर का अध्यन किया जाता है, साइटोलोजी, कोशी काओं के अध्यन किया जाता है, डेंडो कोनोलोजी, ब्यक्षेओं की आयू का अध्यन किया जाता है, डेंडोलोजी, फ्रक्षे एवं जाडियों का का अध्यन किया जाता है इकोनमी एकोनोमिक बॉतनी आर्थिक महत्य के फॉधों का ज़िए जाते हैं आधियलोजी यह मोंको यह मोंको के निर्माण निसेश्चन और भूर के भी परियर फॉर्धन का ध्यन किया जाता है इसमें ठीक करेट एथेनो बोटनी तो ये इसमें आदिवासियों के द्वारा पादप के उपयोग का अध्यन किया जाता है इवो लिवसन इसमें सजीवों के विकास के प्रिक्रम का अध्यन किया जाता है फिलोरी कल्चर सजावटी फुस्पों का संबर्धन एवम अध्यन किया जाता है होरेश्टी बनों का अध्यन किया जाता है जैनेटिक इंजीनिंग में किंतिम जीन का निर्माड एबं इस्थानारंतर्ण का अध्यन किया जाता है थ्रेज जैनेटिक्स अनुबांसिक्ता एबं विमिन्यताओं का अध्यन किया जाता है जेरॉंटोलोजी आयू के साथ जीवों में होने वाली परिवर्तनों का चैन होता है इसके हैरीडेटी तो पित्तक लक्षों के संतत्ती में पहुंचने का द्यन होता है इसमें ठीक है लाइकेनोलोजी लाइकेंस का अध्यन होता है इसमें ठीक है याद रखेंगे लेमनोलोजी जीलों तथा अलबड़िये जलिये पादपों का अध्यन होता है माइक्रोलोजी कबक या फपूंद का अध्यन किया जाता है माइक्रोफिलाज्मोलोजी इसमें माइक्रोफिलाज्मा का अध्यन किया जाता है फ्रहल लेमेटोलोजी इसमें लिमेटोडस का पादपों के साथ सम्मंद का अध्यन किया जाता है एक ग्रोल नॉमी फसली पात्पों का अध्यन होता है सेल्वी कल्चर वनिय वैक्षों तथा उनके उत्पादों का सम्मर्धन वा अध्यन किया जाता है फैलियो लोजी फैलियो बोटनी पादप जीवास्पों का अध्यन किया जाता है iro Normal पराख कड़ों का अध्यन किया जाता है इसकी तहरा o은ic mythology पादप रोगब उनके उचार की आज्यन किया जाता है आ आ फेडोलोजी मिढदासमर्दी अध्यन किया जाता है इसकी अंतरगत पेडोलोजी के फिर ये फिर bets इतोलोजी पोसिता तथा फरजीवियों के संबंद का अध्यन किया जाता है। फाइकोलोजी सेवालों का अध्यन किया जाता है। फार्मोलोकोलोजी औस्दिये पादकों का अध्यन किया जाता है। फीजियोलोजी बिभिन पादक जैविक क्रियाओं का अध्यन किया जाता है। वित्रण एवं उनके कार्डों का अध्यान किया जाता है परह स्पेस बायलोजी अंतरिक्ष और वायूमंडल में इस्तित्पाद्वों का अध्यान किया जाता है इस्परमोलोजी बीजों का ध्यन किया जाता है टेक्सोनौमी पादप बर्गीकन का ध्यन किया जाता है इसकी तरफ ठीए आंगे बात करते हैं वनस्पती सम्मर्दन से सम्मंदित विज्ञान की साखा को क्या करते हैं होर्टी कल्चर वनस्पती विज्ञान की वैसाखा जिसमें सेवालों का ध्यन किया जाता है क्या कहलाती है हाइकोलोजी सेल्वी कल्चर में किसका बढ़न होता है बनों के विकास का इस्परमोलोजी में किसका ध्यन होता है वीजों का एग्रोस्टोलोजी में किसका अध्यन होता है गहासों का, फीडोलोजी में किसका अध्यन होता है भूमी का, अनुबांसिक्ता इबन विविनिता के बारे में जानकारी देने वाले बनस्पती विज्ञान की साखा को क्या करेते हैं अनुबांसिकी, अनुबांसिकी, पोधों क के नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाती है वर्गी की फलों का अध्यन क्या कहलाता है पॉमोलोजी पराग कड़ों का अध्यन क्या कहलाता है पेहलीनोलोजी संसार्म पोधों की वितरन का अध्यन क्या कहलाता है फाइटोजियोग्राफी साख सब्जी उत्पन्य करने वाल पौदों का अध्यन क्या कहलाता है आलेरी कल्चर वार्षिक वलेओं का अध्यन क्या कहलाता है डिंडो कोनोलोजी सजावटी व्यक्षित तथा जाडियों के संब्दन से संब्दन क्या कहलाता है आरवोरी कल्चर पौदों के आंतरिक सरचना का अध्यन क्या कहलाता है स्थार पर काश्टी ये वारेमासी घास वारेमासी व्यक्ष लगाना प्रजीव द्रव के पिथक करन एवं सेवजन से सम्मंदित वनस्पति की साखा क्या कहलाती है टिसू कल्चर हादिव insight 2,5 क पाद्व के उपियों काद्ध्यान किस साखा के अंतरग्वत होता है तो आपको रखना है एहठिनों वोटनी मिड्री। सोप्ष में जीवूं का अध्यान किसके इंतरगत होता है? माइक्रो बाइलोजी सजीव को में कारुनिक पदार्थों का अध्यान किसके इंतरगत किया जाता है? वायो केमिश्ट्री फल्व सब्जीयों तथा उध्यान पाध्वों का सम्मर्दन बाद्ध्यन किसके इंतरगत होता है हौटी कल्चर विविन ने वीकरणों का पात्वों पर पिरभाव थे था उत्परी वतन का द्ध्यन किसके इंतरगत किया जाता है रेडी एसन बाइलज अनुवांसिकी का पिता किसे कहा जाता है जी जे मैंडल पादप रोग विज्ञान के जनक कौन है हेजे बटलर पादप क्रिया विज्ञान के पिताव है किसे कहते है इस्टीवन हेल्स कबक में पोसन किस पिकार का होता है आउसोसन द्वारा जैली फिस तथा हाइड्रा किस बाइब के है तो आपको याद रखना है मेटा जोग कबक की कोशिका भीती किसकी बनी होती है काइटिन सभी प्रोकेरियोटिक जीव था जीवाडू आदी किस बरग में रखे जाते है मौनेरा पोधों पोधे जो नमक की मिट्टी में होते है क्या कहलाते है हेलोफाइट साइटोलोची में किसका अद्धेन होता है कोशिकाओं का अद्धेन जीवित जीवासम किसे कहते है आर्की वेक्टिरिया जीवाडू में डी आने के अतरिक कौन साथ अनुवासिक पदायत होता है पिलाजमेट एक कोशिये सुनना है रे वनस्कती जगत का एमफी या फीवी या बरक किसे कहते है बायोफाइटा बायोफाइटा बायोफाइटास बरक का सबसे बड़ा पधा कौन सा है डौसेनिया ठर्न किस ठर्न किस बरक का उधार है टरीडोफाइटा बजरी देट में उखने वाला पोधों को क्या कहते हैं सेमी फाइटस अब देखते हैं बात करते हैं हम लोग कुछ जीवधारियों के विज्ञानिक नाम मनुस का होमो सीपियन्स मैडक का राना टेगरीना बिल्ली का फिलिस डॉमिस्टिका कुत्ता का कैनिस फैमिली रिज गाय का बॉस अंडिकस मक्खी का मॉस का डॉमिस्टिका आम का मैंगी फैरा अंडिका धान का ओरेजा सतीवा यहूं का ट्रेटी कम एस्टी वम मतर का प्रेसम सेटीवां चना का सीसर रिटीनम सरसोय का बरेट वरासी का कम पेस्ट रीज ठीक है तो चलिए यह था फहला लेक्चर हमारा जी बिग्ज्ञान का अगली लेक्चर में बात करेंगे फिलो पाधब जगत का बरगी करन देखेंगे ठीक है इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे पाधब जगत का बरगी करन आप लोगों को बता देए यह सभी लेक्चर एक ही फिले सुची में मिल जाएंगे आपको फिले स्क्राइब करें लिश्ट में बनी हुई है साम जनल साइंस के नाम से एक सोची उसी में सभी पढ़े हो जनल साइंस सामान बिघ्यान लेखा होगा ठीक है दोनों देख लेना हुआ जाके किसे बरगी की बरगी की का पिता कहा है जाता है लीनियस को दुई नाम पदिदी के पिती बात कौन है लीनियस सिस्टेमा नेचर नेचर है किसकी विसक्द पुस्तख ए? लेनियस की उस पी पात्छों को किसमे रखा गया? फेनरो गेम्स में आप उस पी पात्छों किसमें रखा गया? केप्टो गेम्स में वर्ग की और धारी है काही कौन सी है? इस पेझसीज हाइड़ो फाइटस क्या होते हैं जलिये होते हैं दुईनाइम पद्धिती का क्या विपा है बंस एवं जाती जिन पौधों परबीज बनते हैं किन्तु पुस्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं अनावित विजी ठीक जीवाडू की खोज सरपितम किसने की लिव वैन हो जीवाडू को पौधे माना गया है क्योंकि इनमें कठोर को सीका भीती होती है किसमे माइटो काइंडिया अनफस्तित होती है जीवाणू है जीवाणू की साधार्ण आक्ति क्या है छड़ रूपी जो जीवाणू आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाते हैं गोलाडू एक गोल जीवाणू क्या कहलाता है कोकस एक सर्फिल जीवाणू को क्या कहते हैं इस्पाइरी लम बास्त्विक केंदग किसमे अनुपस्दित होता है जीवाणू में कौन सरवादिक संख्या में पाए जाते हैं जीवाणू बैक्टिरिया में पाए जाने वाला पिकाज संसले सिया से क्या है वर्ड की लवक पाश्चाय क्यों पसिद्ध है रोगों की जमी थियोरी के लिए जो जीवाणू सीधे ही वाई मन लिए नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के योगित में बदलते हैं क्या कहलाते हैं नाइट्रोजन इस्त्रीकारन इस्त्रीकारी जीवाणू मूल गैंति का किसमें पाए जाती है कुछ लेग्यू मीनस पादपों तथ कुछ चन पौदों में अधिक नाम वाले अचार में जीवाणु जीवित रह पाते हैं अधिक नमक वाले अच्यार में जीवाणु जीवित नहीं रह पाते क्योंकि ये जीवदिब कुंचित हो जाते हैं और इस तरहें मह जाते तपे देख टीपी उत्पन कने वाला जीवाणु कौन सा है माइक्रो वैक्टेरियम कौन सी फसल साइक फली नाइट्रोजन इस्त्री करन में लेग हीमोगलोविन का क्या काय करता है औक्सीजन का उप सोसर्ण कौन सा रोग बेक्टिरिया से होता है तपे देख यहीं बात कर लेते हैं हम लोग बनस्त्ति बेग्यान की प्रमुक साखाओं के जनक तो बेक्टिरियो फेज की खोज किसना की तो टवार टव डिही रेले डिही डिहे रिल वरगी की का पिता किसे कह जाता है केरूलस लीनियस अनुवांसिकी के पिता किसे कहते हैं जेके मेंडल जीजी मेंडल अधुनीक भूड बिग्यान के पिता वॉन बेर पादप रोग के जनक एजे बटलर पादप किरिया के पिता महाय स्टीपन हेल्स बेक्ती बिती में जाती बिती की पुनरप्ती अनसर्ट हैकले सोजननिकी के पिता फ्रांसेस गाल्टन सोख्षम जीवकी के पिता लुईस पाक्षचर पिती रक्षप विग्यान के पिता एडवाड जेनर जीवाडू विग्यान के पिता रोवाड कोच सब्सक्राइश के विग्यान के पिता थियोफेस्टस और एको सिस्टम के जनक सब्सके जनक ट्रैंसले आंगे बात करते हैं सरफपितम वाइरस की कुछ किस ने की विग्यान नौस की विग्यान नौस की विग्यान क्या माने जाते हैं सजीव और निजीव के बीच एक ट्रांजिशन किसमें इंजायम नहीं होते हैं वी साडू में टी एम भी सब्द किस से संबंदे थे वी साडूं से टी एम भी याद रखना चेश्चक के लिए टींका के विग्यास किस ने किया एड़वर्ग जैनल ने एड़वर्ग जैनल ने किसकी खोच की चेश्चक का टींका वी साडू किसकी विद्धी करता है जीवित पोशियाओं में वी साडू नेजीव के माने जाते हैं एक क्रश्टलाइज हो सकते हैं वी साडू में क्या होता है नियुकलिक एसेड और प्रोटीन सार्स क्या है वी साडू जनेत रोग खसरा किसके संकमर के कारण होता है वी साडू के कौन सा रोग वी साडू के कारण होता है चेश्चक भी विसाडू के कारण होता है जन्तूं में होने वाला फुट एंड माउथ रोग किसके काड़न उत्पन होता है वीसाडू आलू में मुझे एक रोग काकारक तत कौन सा है वीसाडू वर नस्पति विज्ञान की वैसा का जो सहवालों की अध्यन से सम्मद देते क्या कहलाती है फाइकोलोजी सहवालों की को ही होती है सेली लोचकी हाइट्रा का सरावी कोश्काव में कौन सा सहजीवी सहवाल मिलता है यूकलो रहला कि सरगासो समुद्र का नाम किस कारण पड़ा सहवालों की कारण गलकंड रोग से बचा जा सकता है कुछ समुद्री खरपत बार खाने से इसका इलाज होता है इसमें पिचर मात्रा में क्या होता है आयोडीन किस सहवाल से आयोडीन प्राप्त होता है लेमी नीरिया केल्फ किस से प्राप्त होता है समुद्री सहवालों से किसी एक सौफोसी का नाम बताईए सेवाल कौन सजीर चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार करता है नील हरेट सेवाल अंतरेच्छे कारक्रोमों में आक्सीजन की आपूर्ती को नियंतित करने के लिए प्युक्त किये जाने वाले एक कोस किये सेवाल का क्या नाम है केलोरेला लाल सागल का लाल रंग किसकी उपस्तिदी के कारण होता है सेवाल की अगर अगर किस से प्राप्त होता है सेवाल से वनस्पती की वह साका जिसके अंतर कवकों का दिन किया जाता है क्या कहलाती है माइक्रोलोजी कभिकों की कौश्या भीती किस से बनी होती है काईटीन हैमी सेलीव लोस से कपकों द्वारा रिजर्व भोजपदार किस रूम में संचित होते हैं गिलाइकोजेन की रूम में पादप जगत पादप जगत थेलोफाइटा ब्राइफाइटा तेकेड को बादटागया है टेरिडोफाइटा जिम्नोग स्पर्म एंज्जी उ इसपर्म को माना बांट गया है कोटिलेडोनस डाइप कोटिलेडोनस सभी का बक सदेव क्या होते हैं बीवित पॉसी माइक्रो राईजा सहजी भी संबंदित किस से समद्दित है कब को तो था उच पौदों की जड़ों के बीज़ अब यहीं बात कर लेते हैं हम लोग कुछ रोग रोगों के नाम और जीवाडू जिससे होते हैं हैजा वीबियो कॉलेरी डिप्थेरिया कौरीने वैक्टिरियम डिप्थेरी सुजाग गोनो कोकस गोनो राही कुष्ट या कोड मैक्रो वैक्टिरियम लिप्पी निमोनिया डेपलो कोकस निमोनी फिलेग बैसीलस फेस्टस सैफलिस ट्रिपोननेमा फेलिडम टाइफाइड सालमो नेला टाइफी तपेदिक माइक्रो वैक्टिरियम टिवर किलोसिस टिटनिस किलो इस्टिडियम टिटनियर काली खासी हैमो फेलस फर्टूसिस आँगे बात करते हैं वेक्षों की छाल पर ऊगने वाले कबक क्या कहलाते हैं कि पिली ऑल्लोक में और लेट बिलाइड है किसके द्वारा उपन होता है फाइटो पित्थोरा इन फेंटेंस द्वारा डवल रोटी की निर्मार में काम आने वाला कवक कौन से है सेक्रो माईसीज सेरेबेसी पैनी सीलियम क्या है कवक फैनेसलीन का अविश्कार किस ने किया ये फिलेमिंग ने आरगोट किस से प्राप्त होता है किलेवी सेप्स से उद्धोगी किस तरफ फैनेसलीन किस से प्राप्त किया गया फैनेसलियम क्राई जो क्राई सो जैनम जब गया हूं के गुत्थे हुए आटे में इस्ट और शिका हो जाती है CO2 CO2 रोटी को इस्पंजी बना देती है इस्ट में काइन का एक जनन किसके द्वारा होता है मुकूलन द्वारा कौन खाने यह कबक है एगे एग्रियर एग्रियस एग्रिडीकस किसे परात होता है कबक से विस्टत आप्स प्यति ज्विक किससे उत्पन होते है इस्टेप पेट्टू माइस इस्टेप हिस्टिप पेट्टू माइसेन को किसने पर ठक किया वॉक्स नेन टिक का रोग किसमे उत्पन होता है मूँ फली में गन्ने में लाल सडन रोग किसके द्वारा उत्पन होता है कबकों द्वारा सामान खात छतरक क्या होता है कसकर ठसा ठस भरी कबग जाल मसरूम क्या है कबग पित्थम वियुक्ती पितिजेविक कौन सा फथा फैनेसलीन एथलीट फुट नामक बीमारी किस से पर उत्पन होती है कबक कौन सा कबक एवं उच्छे पादप की जड़ों की बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंधों को दर्शाता है माइक्रो राइजा आपला टॉक्सिन क्या है कबक द्वारा उत्पन बिस लाइकेन जिन दो बर्ग के पौधों से मिलकर बनता है कबक और सेवाल लाइकेन किसके सूचक होते हैं बायू के दूसर नकी याद रखना कई बार पूछा जा चुका है लाइकेन किसके सूचक होते हैं बायू पिदूसर नकी लिट मस अमल च्छार सूचक किसके द्वारा प्राप्त होता है लाइकेन से कुछ पौधों में फूल के खिलने को दिन की लंबा ही तता रात का ताक्रम नेमित करता है कुछ बहु वर्सी पौधों में 12 से 120 वर्स तक बाद एक बार ही फूल खिलते हैं ऐसे पौधों में फल फूल नगना बिक्टन कारी पिक्रम है क्योंकि सारी आवादी समाप्त हो जाती है और 20 से नया पौधा बनता है ऐसे पौधी को मोनो कार्फिक कहते हैं अर्थात एक ही बार फूल खिलना और उसके फूल खिलने को ग्रेड रियस फूल खिलना कहते हैं भारत के उत्तर पूरी भारत में मौतक मेलुकाना बैम्बू सोईडस तथा रोथिंग बैम्बूसा टुंडा टूलडा में 48 बरस में एक बार फूल आते हैं फूल खिलने से चूहों के कई इसपिजी संक्या बढ़ जाती हैं चूहे बास के दाने खाते हैं और जब बे समाप्त हो जाते हैं तब बे पास में इस्तित धान तथा मक्का की खड़ी फसलों को खाना आरम कर देते हैं जिससे इन खेतों की पैदावार की बहुत हानी होती है इस कारण अकाल पढ़ जाता है जिससे इन चेत्रों में रहने वाले लोगों का जीवन पिरवावित होता है हम ना तो गर्गरियस फूल खिलने के नहीं चूहों की आवादी बढ़ने के संकेत हैं और ना ही बास समाप्त होने के मूलबूत आधार को जानते हैं लाइकन में कबक और सेवाल के मद्द सहजीवी समंद्ध क्या कहलाता है हेलो टेजवन पेडों की छालों पर उगने वाले लाइकन को क्या कहते हैं कार्टी कॉल्स खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकन को क्या कहते हैं सेक्सी कोल्स जापान में लोग सबजी के रूम में किस लाइकन को खाते हैं इंडो कार्पन मिरगी की उस्ती کिस लाइकन से प्राप्थुती पर्मेलिया वनवस्पती जगत में किसको जल इस्थलचर कहते हैं बायो फाइटा जड़किस्तान पर मूला भास किसमें पाय जाता है बायो फाइटस में बायो फाइटस में क्या संबले थे लेवर वाइट एवं मौस बीजों की प्रक्किती किसमें उत्पन होती टेरियोडो फाइटस में एजोला क्या है जलिये फर्ण फुनर जीवन का गुण होने की कारण किसे मेजों पर सजावट के लिए रखते हैं सिले जिलेना किसके वीजाण दवा की रूम में प्योग किया जाते हैं किसे जैब और वक की रूम में प्योग किया जाते हैं एजोला पैनेसलिन की खोज़ अलेकजन फ्लेविन इस्टेफ हाइट लो कोकस नामक जीवाणू जिसके कारण गले में संकमक हो जाता हैं का ध्यन कर रहे थे वह इस दीवाणू की एगार माध्यम से माध्यम में पिटी डिस में बिद्धी कर रहे थे ये सामान अवलोकन है कि इस पिकार के संवर्धन माध्यमों पर अन सूक्ष में जीव भी उख जाते हैं फिलेमिंग ने हीरे नीली हरे कबक फैनी सिलियम नोटे टम को संवर्धन में देखा फ्रया संदूज सित संवर्धनों को फेक दिया जाता लेकिन फिलेमिंग ने विषेस पिलेट को रख लिया इस पिलेट में अन फिलेटों में उगी वीर्शा रचनाओं से कुछ भिन्नता थी क्योंकि इस पिलेट में जीवाडू की विद्धी नहीं थी इसी यह एसपर्ट होता था कि पिलेट में मोल्ड कि आसपास जो साब छित बन गया है उसमें जीवाडूं की बिद्धी नहीं हुई है अन्न जीवाडू विसेशक्वनों भी देखा कि मोल्ड जीवाडूं की बिद्धी नहीं होने देती लेकिन फ्लेमिंग ने इसका पदायत का नाम पैनेसलीन रखा 1929 में उन्होंने बताय कि पैनेसलीन एक एंटी सेप्टिक दवा हो सकती है जो पैनेसलीन सिलिन संबेदी जीवाणों को नर्ष्ट करने में सक्चम है उसके बाद परिक्षा से पता चला कि पैनेसलीन पनोसों के लिए उपयोगी एंटी वाटिव बन गई दूती है विस्तियोद्धी के समय पैनेसलीन ने घायल हुए सेनकों के संकमर रोकने में बहुत महत्पूंग होनी का निवाई जिसके लिए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को 1945 में चिकितसा नोवल पुरुसकार दिया गया याद रखना 1945 में चिकितसा नोवल पुराई मिला सबसे यदि क्रोमोसों किसमें पाए जाते हैं तो आपको पता देना है टेरीडो फाइटस में किस बरक के पौधों में बीज बनते हैं परन्तु बीज नगन रूम में पौधी पल लगी रहते हैं जेम्नो स्पर्म संसार में सबसे लंबे पौधी किसे संबन देते हैं जेम्नो स्पर्म से जेम्नो स्पर्म का मेवा किसी कहा जाता है चिल गोजा को कोले लॉइड जड़े किस में पाई जाती है साइकस में कोरी लॉइड जड़े किस में पाई जाती है साइकस में सबसे बड़ा वेजांड किस में होता है साइकस में चिल गोजा चिल गोजा किस से पराप्त होता है फाइनस से साबू दाना किस से बनता है साइकस से दमा एवं खासी के रोगों में काम आने वाली ओस्दी एफेडिन किस से प्राप्त की जाती है एफेडा कौन एक जीवित जीवास्म कहलाता है जिंक को गो जिंक गो पीसाडू में किसकी विद्धी करता है बीसाडू किस में विद्धी करता है जीवित को इसका में साइनो बैक इंथेक्स रोग किसके कारण होता है जीवाडू में द्वारा है यह किसने से दिखी या रावार्ट कोचने तमाकु की पत्ती में सुंगंद एबं स्वाध बढ़ाने में किसका उक्यों किया जाता है बैसीलस मेगा थेनियम माइक्रोपों कोकस नीवू का कैंसर रोग किस जीवाडू द्वारा होता है जैन्तो मॉनास सिटी है हाइड्रोफाइटा किसे कहते हैं एक जली है पौद्धी को ठीक तो चलिए दूसरा लेक्चर हमारा कता हो गए अंगले तीसरे लेक्चर में बात करें पादप अकारी की ठीक आपको फिर से बत अब यह सबी लेक्चर क्रम बाई क्रम पड़े रहे हैं नमस्कार दोस्तों चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे जीव बिज्ञान के बारे में बाइलोजी के बारे में हम लोगों ने दो चैप्टर देख चुके थे कौन-कौन से फहला चैप्टर था हमारा वनस्पती बिज जगत का बरगी कर अब इस तीसरे लेक्चर में लोग बात करते हैं पादब अकारिकी के बारे में आपको बता दें यह सभी लेक्चर पिले सोची में एक लिश्ट बनी हुई है जनरेल साइंस के नाम से उसी में सभी पड़े हुए है चलिए शुरू करते हैं मूल्यांकुर के अतरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विक्सित होने वाली जड़े क्या कहलाती है आप पस्थानिक मूल अपस्थानिक मूल मूलांकुर से विक्सित होने वाली जड़े क्या कहलाती है मूसला जड़े सोसन मूल किसमें मिलती है जूसिया में डहेलिया की चड़े कैसी होती है कंदिल तथा पुलकित उपरी रोही मूल किसमें मिलती है आरकेडस आरकेडस में न्यू मेटाफोर्स सुसन मूल प्रयाग इसमें मिलती हैं मैंगो पादपों में आओ इस्थम्ब मूल इसमें पाई जाती हैं गन्ने में इस्थम्ब मूल क्या होता है अब इस्थानिक जड़ें जड़ें किस से वक्सित होती हैं मूल लामकुर से गाजर क्या है? जड जड किसी भाग में सरबादिक विध्धी होती है मूल सीस ये ठीक पीछे बरकत के पेड के तने से लटकने वाली मौटी जड़ें क्या कहलाती है? इस थम मूल पेड में हमेशा कौन रहता है जड़ें आलू का खाने ये भाग क्या है? तना पर्ण का ये इस्थम में किसका रूप अंत्रण तने का नांगपनी में पिकास संसलेशी कार किसके द्वारा होता? पर्ण का ये इस्थम द्वारा आर की डस में बिलामेन जड़ें किसलिए होती है? नमी अवसोसित करने के लिए किसकी पत्ती में पढ़ दल फ्रेया निवनी कित होता है सुसकोध बिद आँगे बात करते हैं भोजन बात करते हैं अब इस्थानेक जड़ों के मूल रूपांतरों की वाई है भोजन संग्रा यही तु फिर सहारा देने ही तु जैविक कार्यम ही तु साकंध जैसे सकरकंध भोजन संग्रा ही तु कच्छ गुच्छ डेलिया और सतावर जैसे बलयाकार इपी केट जैसे ग्रेंथिमर आमा हलदी जैसे मड़ी रूपा कर अंगूर अमर लता जैसे इस्तम्मूल बर्गद सहारा देने के लिए जटा मूल गन्ना मक्का उस्ताय वप मूल सलम सलमेलिया टर्मेनिलिया आरोही मूल पोथेस, टिकोमा और काली मिरच कुचन सील मूल अधरक लहसन अभे सोसन जयविक कारियों के लिए सोसन मूल जलिये पौधों में जूसिया, पिष्टिया लवडो बिदों में एकसीनिया, हैरिटीये अधी पाधतों में जैसे आरकिट स्वांगी कारी मूल, टिनो इस्पौरा चूसक मूल, अमर बेल ठीव अब आँगे बात करते हैं सरद रितू में पत्तियां साखाओं से तूट कर नीचे गर जाती हैं क्यों, विलगन परत के निर्माड के कारण पुस्पों का अध्यन क्या कहलाता है, एंथुलोजी पुस्पों का अध्यन क्या कहलाता है, एंथुलोजी बे पुधे, जिन में कभी पुस्प नहीं बनते, क्या कहलाते हैं केप्टो गेम्स पूर्ण पुस्प में कौन सा चक पाया जाता है? सभी चारों चक पुस्प के जनन चक कौन है? पुमंग, जायांग पूधी का कौन सा भाग? फूल बनने का उद्दीपन गेहन करता है? पर्ड कुरिंजी पुस्प के बारा वर्स में एक बार खिलने का क्या कारण है फिलो रीजन सिराओ संसार का सबसे छोटा पुस्प उल फिया फूल गोभी में पौधी का उपयोगी भागे ताजा पुस्प समूर विसका सबसे बड़ा पुस्प कौन सा है जीवन चक्य की दिष्टी से पौधे का सबसे महतूर अंग खौन सााए पुस्प पराग कोस में वर्ती कागरya तक पराग काइस्थानांत्रन क्या कहलाता है पराग कल ए्नो mówili परागण किसके दवारा होता है बायू दवार्ण एंटो मोफिली परागण किसके द्वारा होता है कीटों द्वारा चमगादर द्वारा परागण क्या कहलाता है चरेप्टो चरेप्ट रोफिली जुफिली पराग कड़ परागण किसके द्वारा होता है जन्तुओं द्वारा प्रागण किसके द्वारा होता है जलद्वारा प्रागण क्या कहलाता है हाइड्रो फीली जो प्रागण बंध में होता है क्या कहलाता है क्लेश्टोगेमी परपरागण लाबदायक होता है क्योंकि इसके कारण होता है अच्छी संता मात पौधे के समान पौधे किस से प्राप्त होते हैं तनेई की कलम से आलो भूमिगत रूपांत्रित तना होता है जिसके क्या कहा जाता है कंद हल्दी के पौधे का खाने योग के हिस्सा कौन है पिरकंद, अद्रक क्या है राई जाम क्या आज में खात दिभाद क्या है तना किस पौधे का फल मुँपली किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है आपको याद रखा है मून खली नासपाती का कौन सा भाग खाय जाते हैं गुदेदार पुस्पा पुस्पासन किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है साइकस पीज सीड किस से बिकसित होता है वीजार्ण से अब बात करते हैं तनाह यह भूमीगत अर्दवाय भी और वाय भी भोजन संचाय के लिए रूपांतित होते हैं पेकंद जैसे अद्रग हल्दी घंकंद अर्वी जिमी कंद गलेडी वोस ओलस सल्क कंद जैसे प्याज लिली कंद जैसे अलू ठीव है पूर रोप से बायूं में नहीं होते हैं उपरी भोजतारी जैसे घंक अन्ता भोजतारी गुला पौतिना भोजतारी जैसे इस्टोवेरी भोजतारी का जलगोवी जलकुम्भी या पेश्टिया प्रेपूर रोप से बाय विये परडाब परडाब इस्थम तना पत्ती के रूम में चप्टा हरा तथम पत्तियां काटों में रोप पांते थो जल की हानी रोकती है नागपनी परडाब परडाप परव जैसे सतावर और रसकस पत्कंद जैसे गिलोवा पितान जैसे अंगूर ठीक? आंगे बात करते हैं भूम पौरिक अंकुरन किस में पाई जाता है अरंडी में पोदों में पित्त अंकुरन का क्या तात्व है जनक व्यक्ष पर लगे हुए फल के वीधर बीजों का अंकुरन घट फर्डी के भागों में से कौन सा एक घटक रूपांतित होता है पत्ता कौन सा एक की ठारी फादप है घट फर्डी सेव एवनास्पती में खाने योग भाग क्या है मसल पुस्पासन फलों का वह फिकार जिसमें लीची को रखा जा सकता है वह नट आंगे बात करते है बीज रहत फल किस से प्राप्त होता है हारबोन्स के वेवार द्वारों परती काग सदेव खुर्दरा चिपा किसमें होता है कीट परागित पुस्पों में गोंगे द्वारा पराकर कहलाता है मिले कोफली सुगंदित पुस्पों में परागित किस के द्वारा होता है कीटों द्वारा कीटों द्वारा परागित पुलों के पराकर कैसे होते हैं रोक्च और चिप्चिपे निसेचन क्या किया क्या है एक नर एहुम का अंडानू से सहीवजन निसेचन के पश्चाद बीजों के बीजावरन किस से विक्सित होते हैं अध्या वर्डों से कि द्वारा परागित बीजों का अनिसेचन के अंडानू का परीवर्थन विना निसेचन के एक अंडानू के फल में विक्सित होने को क्या कहते हैं पार्थी नो कारपी आज निसेच जनन प्राकिस में दिखाई देता है अंगूर में तना काट अमतर पर किस के वर्दन के लिए प्योग किया जाता है गन्ना मक्का सोल ध्रम प्याज सोयाबीन में किसकी केती पौधे का पिती रोपन करके की जाती है प्याज एक सत्य फल किस से परिवर्दित होता है उसपासन से अभासी फल का उधारन कौन सा है सेव नारियल तथा आम के फल क्या होते है रोप पके हुए आम का खाने योग आकारिक भाग क्या है मद्द फल वीती नारियल का खाने योग भाग क्या है भूर फोस लीची फल खाने योग भाग क्या है एरिल चाबल का दाना क्या है एक बीजी ये फल आलू की जड अथवा तना तना तरकु रूपी जल का एक उधारन दीजी मूली सकरकंद जड है या तना जड कोसा किस भासा का सब्द है लेटन कोसा सब्द क्या सब्द का क्या तात्व है सूख्ष में कप्च केंदक की खोच किसने की रोबाट विराउं खाली चट्टानों पर उने वाले लाइकन को क्या क कहते हैं सेक Σी कोल्स पीड़ों को छट पर होने वाले लाइकन को क्या कहते हैं किरेघा फिछाल पर होटी कोल्स कौशिका की आत्मत्या की धेली कौन कहला था लािस्तों कोशिका में 80% से अधिक पाया जाने बाला पदा कुंसा है जल कोशिका भीती कैसी होती है परागम पारगम कोशिका उर्जा ग्रह किसे कहा जाता है माइट्रो कांडिया कौशिका का उर्जा ग्रह किसे कहा जाता है माइट्रो का इंडिया कौन सी रचना जंतु कोशिका में को बनस्पती को उसका से बिवेदेत करती है सेंटी ओल प्रोटीन निर्माड का सक्रिये स्थल कौन सा है राइवुसॉम संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है वास जिसमें सबसे लंबा पौधा कौन सा है यूकेलिप्टस किस चीज को अधिक खाने से ही पितवी की अधिक जनसंख्या का भरन पोसन हो सकता है वनस्पती उत्पात आउक्सिन क्या है पाधप हार्मोन कौन से कारुन पदात तने की खोसा में दिरगी करन में सहायक होते है आउक्सिन एथाइलीन कौन से फल के पुस्पन को तीब करता है अन्नास एपसी एसिड क्या है बिद्धी रोधर पाधप हार्मोन फल किसे कहते हैं फरीवक अंडासे को यदि फल के बनने में केवल अंडासे भाग लेता है तो उसे क्या कहते हैं सत्य फल अंडासे के अत्रेक्ट पुस्प के अन्न भाग से बने फल को क्या कहते हैं कूट फल कूट फल कौन सा है से एप पल ठीक है तो चलिए यह था हमारो पाधब अकार की से संबंदिश चेप्टर अंगले चेप्टर में बात करेंगे हैं लोग आविध वीजीओं की वर्गी करना देखेंगे ठीक हाँ अवी हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जीव बिग्ज्ञान के बारे में और अब ए चोत्रा लेक्चर होगा हमारे टिक आविध वीजी वर्गी की है इससे पहले हम लोग बात कर चके थे पाधब परनक कहा जाता है तो लीनियस आपको पता होगा इस पीसीज फिलान टेरम तथा सिस्टेमा निक्चीवरी किसके द्वारा लिखी कही है लीनियस द्वारा वरगी करण की आधारीय क्या है इस पीसीज आलू किस कुल से संबंदेत है सोले नैसी से आलू किस कुल से संबंदेत है सोले नैसी से संबंदेत है आगे बात करते हैं पांच जगत की लच्छणों के मत दुलना करना है कि लच्छण हो गए और ये पांच जगत हो गए तो पहला एक कोशिका का पिकार तो मोनेरा इसमें प्रकरियोटिक कोश्का पाई जाती है प्रोश्टिष्टा में यूके यूके रियोटिक फंजाई में यूके रियोटिक फिलांटी में यूके रियोटिक और एनी मिलिया में यूके रियोटिक फिर एक कोश्का की भीती की उपस्थिती अनुपस्थिती एवं संगठन तो आकोश्की यह हैं इसमें बहुत सरक्राइ फिलस अमीनों कुछ में उपस्तित, उपस्तित सेलूलोज रहत, उपस्तित सेलूलोज सहत, इसमें उपस्तित रहती है, फेरे केंदक जिल्दी की उपस्तिती और अनउपस्तिती, तो इसमें उपस्तिती रहती है, मोनेडा में, फ्रोष्ट टिष्टा में उपस्तिती रहती है फंजाई में उपस्तिती रहती है, उपस्तित रहती है फ्लांटी में भी, एनी मीलिया में भी उपस्तित रहती है, कार सरचना की बात करें, तो मोनेरा में कोस्ट किये, फ्रोश्टिष्टा में भी कोस्ट किये, फंजाई में बहु कोस्ट किये, आदरर उतक रहते हैं, फ्लां ताफ पोषी रासायनन्स शंसलेशी來िजने का ब्रिकास संसलेशी तथा पर्णी चन जाई की बात करने तो पर-पोषी मिठ पोसी इवं परजीवी से तक परव करें तो प्रिकास चंसलेसी से गूलनी पर पोसीा प्रांडी, सम्भोजी, मिठ पोसी इत्यादी पिजिननतीऊ पांइव्णान की विदि की बात करें तो मुनेरा में सहव्णोंदौराह होती है इसमाथ परोटिश्ट राम करें Oh प्लांटी में भी होने से चल एनिंग मिलिया में उधारन की बात करें तो जीवाडू हो गया प्रोकेरियोटिक का उधारन जीवाडू हो गया उसका और युकेरियोटिक की पादब कबाद जैन्दू के समान जीव जैसे कई तरह के कवपाती में जीवाड लांटी में सैवाल माल फर्न स्ट जीमनीच पर बढ़ एंजी एंजी इस पर और एनी मेलिया में सभी जनतु आते हैं आंगे बात करते हैं कपाज कपास कि स्कुल से संबन देते तो आपको बता दाने मालवेशी बेगन कि स्कुल से संबन देते तो आपको बता देना है सूलें ने्शी कापास के बौधे का वंसी ये नाम क्या है गेशी पीयम आब का बनस्त्वतिक नाम क्या है मैंजी, फेरा, अंडिका अनाज वाले पौधे, किस कोल से सम्मझदेतuis ग्रैमी नेस rif गेहूं के पौधे, काबास्तविक नाम क्या है बनस्पतिक नाम क्या है टिट्टी कम टेश्टीवं दल्हनी पौधी किस कुल से सम्मझ देते हैं लेगियू मीनोसी सबसे बड़ा कुल कौन सा है कम पोजिट्टी मुंफली का बनस्पतिक नाम एरेकिस हाइपोजिया चाय के पोधी का बनस्पतिक नाम थिया साइने निंस निंस तेल बीच वाली खसल किस कुल से सम्मझ देते हैं क्रोसी फेरी मतार का पोधा क्या है साथ सबसे लंबा जीविद व्यक्च सिकुगा एंटोपा बैलाडोना कि किस भाग से बैलाडोना ओस्ती प्राप्त होती पत्त च्छिएं से ए फेड़ा पोधि का कौन सा भाग एफिदिन वस्ती उफपन करता है तना कपास के रे से क्या होते हैं वीजों के अधी चर्मी रों से मौरफीन कि से निकलता है प्रेवार सौमनी फेऱप एरंसे एक एससर किस सी उत्पन होता है क्रोकस के वरतिका तिथा वर पुस्पों की सुखाई गई कलियों किस मामलिक मसाले की रूम में किया जाता है लॉंग की फूल गोवी कि पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है पुस्प ग्रम पौधे के किस भाग से कौफी प्राप्त होती है बीजों से कौफी फाउडर के साथ मिलाया जाने वाला चिकोरी चूप जड़ों से अफीन किस से प्राप्त होता है विफेवार सौम्नी फेरम से रेस पौधे किस पौधी से प्राप्त होती है राऻ बुल फिया सर्पेन टाइन भोजपत किसे परgarप्त होता है वेटूला की छाल से बास को किसमें बरगी ऐता है घास दनिया में उपयोगी यांस कॉन सा है पत्ते और सूखे फ़ल जैवीधन किसे परेप्त होता है जित्टो अवफाश से किस पादप को सास्किय भारतिय डॉक्टर कहते है आउला थारपीन का तिल किससे प्राफ्थ होता है पाइनस पजाती के बेच्छों देवदार चीड ताड आदिस है लेटमस किस से प्राफ्थ होता है एक लाइकिन से केसर मसाला बनाने के लिए पौधे का कौन सा भाव उप्रिव मिलाए जाता है वर्ति काग चंदन के पेड को क्या क्माना गया हंसिक मूल फरजीवी नर पुस्प और इस्ती पुस्प दोनों को जर्म देने बाले पादक क्या कहलाते हैं उभाए लिंगी लिंगा सई पत्ती के लाल नारंगी और फीला रंग किसके कारण होता है केरोटी नौइड गेवू जो नीवू राई नारंगी और बाजरा कितने पादक परिवारों से यह करते हैं आगे बात करते हैं पुस्प पुस्प देख रहे हैं ठीक है योग में कोद बेद संतिती ओके सुर्ण पराक कोस लगू वीजानु पराकर नर्गोन नसेचन योग मक भूर वीजानु ठीक प्रिष्टी के सर अंडा से लगू वीजानू मात कोस है अंड प्रियाने से चन योगवां वूर वीजानू ठीप आंगे बात करते हैं किस फल में एयोला नाना वीना जैवोरबरक का प्योगोर किया जाता है चावल में चिल गोजा किस फजाती के वीज से प्राप्त हुता है पाई फलीधार पात्पों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाये जाने वाले नाइट्रोजन इस्तरी का एंड जीवान को क्या कहलाते हैं सह जीवी सिनकोना की चाल से प्राप्त पॉस्दी को मलेरिया उप्चार के लिए प्युक्त किया जाते हैं इसी किंतिम पॉस्दी से इस प्राक्तिक उत्पात को पिती स्थाबित किया गया किलरोग पीन कौन सी फसल मिर्दा को नाइट्रोग जंसे भरपूर कर देती है मतर किस पेड करचाल मसाले की रूम में प्योग होती है दालचीनी सामान प्योग में आने वाला मसाला लॉंग कहां से प्राप्त होता है पूल की कली से हसीस पॉवद है किस बाख से प्राप्त होते है ? तने तथा नर, पुषकिरम के निस्तराऊ से वर्थिकाग और वर्थिकाग वुव्योगी उत्पात किस में प्योग क्येसर में हल्दी चून टरमेरिक किस में प्राप्त होता है ? सुस्क पैकंद से कौन एकमानो निर्वित थान है ट्रेटीकेल सबसे छोटा जीवधारी क्या है माइक्रो पलाजमा सबसे लंबी अधी तक जीवित रहने वाला पोटो जुगा क्या है योगी, योग लीना ग्रेसी लिस, 20 बर सबसे तेज जनन करता पोटो जुगा क्या है गिलाउ कोमा 24 गंटे में 6 पीड़ी सबसे लंबा चप्ता क्रीमी टेनिया सोली अम 8 मीटर सबसे बड़ा कैंचुगा माइक्रो कीटस सैंपी सबसे बड़ा कैंकळा मैक्रो कीरा कैंपी फेरा सबसे बड़ा चीटा डाइनो पोनेरा गुरेंडिस सबसे बड़ा ग्रास हौप भर सिली कौपर गुरेंडिस सबसे बड़ी तितली ट्ROइडिस वक्तोरी तीब बतम औरन सील कीट सेफन नीफिया फ्रेटी तीब बतम धौनी कारक कीट सिकाडा सबसे भारी कीट गोली एथस लगूतम जन्तू पलाजमो डियम मंदतम बुद्धी वाला जन्तू गहरे समुद्ध की CP सौ बरसों के बलसों में मात छे मंदतम बिद्धी वाला जन्तू गहरे समुद्ध की CP वीश्ट तो वारतों में मात्ट आठ मिनिमीटर बढ़ता है सबसे बड़ा अंडा देने वाला जीवत पक्षी अफे की सुत्र मुर्ग सबसे चोटा अंडा देने वाला पक्षी गुन्यन चडिया सबसे बड़ा थल पसूप अखेई की हाती सबसे बड़ा इस्तंधारी मील भेल लभुत्तम इस्तंधारी पिगनी छचुंदर तीबतम इस्तंधारी अखेई के चीता सबसे लंबा इस्तनी जिराब सरवादिक आदिम इस्तनी एकी डिना सबसे अधिक बायू आयू बाला जन्तु कच्छुगा 150 बज सबसे बड़ा कपी गुरिल्ला दश्चिड पश्चिम इवगांडा में रहता है सबसे लंबा गरफकाल सिसु जन्नी सबसे बड़ी कोश्का इस्तनी में तंतिका कोश्का सबसे बड़ा दान्त हांती दान्त पूपरी ठीक बिटामिन C का सबसे अच्छा सरूत क्या है आउला तमाग कोई पत्तियों में क्या होता है निकोटीन उच्च रख्त दाप को रोकने ही तो और दी कौन सी जाती सिप्राफ्त होती है राव बूल फिया जाती से भारत की पिश्मूख धान पसल कौन सी है चावा दालें किसका एक अच्छा सरूत है किस बनस्पती खाद में अधिक्तम प्रोटीन सबसे लंबा आवरत बीजी पौधा कौन सा है यूके लिप्टस आवरत बीजी पौधी में पौधों में पिजन नंग कौन सा है पोस्प सबसे चोटा आवरत बीजी कौन सा है बोल विया साबूदाना किस से बनाया जाता है साइकस से बीजानों कहां बिध्धी करते है जीवित कोशका में कौन जी पौष्प के बारा बर्स में एक बाल खिलने का कारण है फिलो रीजन सराव आवरत बीजी का क्या रहत है धका हुआ बीज किस कुल को सबजी कुल कहा जाता है कोकुर बिटी सी बेलाडोना किस सिफर आपत होता है एटो का बेलाडोना से लौंग के तेल का फिरमो गटक कौन सा है यूरेनोल मूलांकुर के अतरिक पौदे के किस किसी अनभाग से विक्सित होने वाले जड़ों को क्या कहते है आप पस्त अप इस्थानिक जड़े सकरकंद में किस पिकार की जड़े पाई जाती है कंदिल जड़े मडिका में जड़े किस में पाई जाती है अंगूर में जलकुमीर में किस पिकार की जड़े पाई जाती है हूद इश्टारी का फलों का वब प्रिकाजिस में लीची को रखा जा सकता है क्या कहलाता है नट बीजों के पिकेटन की सेंसर भी दी किसमें पाई जाती है कफास में अलसी किसका फिच्चोर इस तरह होते है आवस्चेप इमेनो एसेड का सेप प्रोफाइटस वोदे किस बर विसे फ्रफे के लेक्टर में लोगों बात देखेंगा कर दोखंसर तक बात करें आविर्द बीजियों की वर्गीं की इसे में बात करते हैं हम लोग पाद अधाक कारें की पणरूं करते है फरासरण क्या है अर्धि फरागम कला में होकर कम से अधिक सांधिता की योड बिलायक जल का प्रवार है अधिक लवड वाले बिलियन में एक कोशिका को रखने पर सिकुड क्यों जाती है वाहे फरासरण द्वारा जल बाहर निकलने के कारण ठीक आगे बात करते हैं यदि एक कोशिका आकार में नियूनी कित होती है जब यह एक बिलियन में रख दी जाती है ऐसा बिलियन क्या होता है तो याद रखिए हाईपर टॉनिक अगला है एक कोशिका आयतन में बढ़ती है जब इसमें किसमें रखी जाती है एक अल्प फरासई विलियन में बीजों वीज क्यों फूलते हैं जब जल में रखे जाते हैं अंत्रा सोसन के कारण ठीजों आँगे बात करते हैं लोग लकडी के बने दरवाजे बरसारितू में क्यों फूल जाते हैं? अंतरा सोसन के कारण और वरकों का अत्रेक्त मात्रा में फेयोग पॉधे की मित्यू का कारण क्यों बनते हैं? बाहट परासरन की कारण पॉधे में जल का परिवाहन किसके द्वारा होता है? जाइलम द्वारम पौधों की विद्धी के लिए कितने तत्तों की आवसकता होती है तो आपको याद रखना है 16, धान का खेरा रोग या लगुपत रोग किस तत्त की कमी से होता है तो आपको याद रखना है जस्ता फोल गुबी का विट्टेल रोग किस तत्त की कमी के कारण होता है तो पत्तियों में हरी महीन ता किस की कमी से होती मैगनिसियम एम जी ओदों की वाईवी ये भागों में बास्पोर्थ सर्जन बास्पोर्थ सर्जन कहा होता है सभी वाईवी ये भागों में ब्न Waswur Sergeant में किया होता है है पत्तीन से पानी ब्न wasstu के रुब में निकलता है आघे बात करते हैंं प्रकास अंस्लेशन की फिक्रिया कफ पिथम चर्ण क्या होता है सू वैक द्वारण क cathedral का हुकते जन आंगे हैं प्रिकास संस्लेशन की दर्ष सबसे अधिक किसमे होती है लाल रंग के प्रिकास में प्रिकास संस्लेशन की दर्ष सबसे कम किसमे होती है हरे रंग के प्रिकास में प्रिकास संस्लेशन के लिए कौन सा गैस आवस्यकर सीयोटू पौधे वा पेड़ का खाना तेयार करने की क्रिया क्या कहला की है पूरे पौधे में बास्तफोर्ट सर्जन की क्रिया किसमें होती है पूरे पौधे में वह दसा जिसमें बास्तफोर्ट सर्जन अधिक तेजी से होता है क्या होता है निम्न नमी वा उच्छे ताबमान पत्तियों के दो मुखेकार क्या होती है फिरकास संसलेशन वा बास्तपूत सर्जन अंगे बात करते हैं वो अधों में होने वाले क्रियाओं में से एक जो इनका ताबमान कम कर सकती है क्या होती है बास्तोत सर्जन किस पिक्किर्य के फहल शौरू पौधों में युक्षीजन का निकास युँ कार्बंडह ओक्सइड का अउसुषन होता है प्रिकास संसЛेशम किस पादप हार्मोन के छिड़काओं से अनिस्द्ञ फल पराब्थ होता है आक्सियों आगे कौन सा पाधप हार्मौन वने पौध्र को लंबा कर देता है तोत्हां फूल बनने में मदद करते हैं reverse जिब्रेलिन एमके बात करते हैं बाधब कोष्काय एवं जन्टु कोष्कया में अंदर देखते हैं फाधब researcher एवं जन्तु कोष्काय पादप कोषका होगा ये जन्तु कोषका पौधि में बिख्सित 3 स्तरी है जो मुक्रोफ से सेलुलोज की बनी होती है जन्तु कोषका भीती में भीती नहीं पाई जाती है बल्कि कोषका जिव दृवे जली से ठकी रहती है कुछ पौधों को छोड़कर जैसे कबक, जीवाडू, आदी, अन्नसभी में पर्ड हरिम पाये जाता है जन्तु में पर्ड हरिम नहीं पाये जाता है पादक कोश्काओं में सेंटोसॉम नहीं पाये जाता है जन्तु कोश्का में केंदक के निकट तारा से रचना सेंटोसॉम होती है जो कोशिका विभाजन में सहायक्ता करती है पादप कोश्का में प्रहा लाइसोसॉम नहीं पाय जाती है जन्तु कोश्का में लाइसोसॉम पाय जाती है पादब खुश्का में रस्धानी या रिक्तिता होती है जन्तु खुश्का में रस्धानी या रिक्तिता नहीं होती है अधिकांस पादब खुश्काओं में तारग केंद नहीं होते हैं अधिकांस जन्तु खुश्काओं में तारग केंद होते हैं ठीए आंगे बात करते हैं तेकास संसलेशन की किरिया में क्या बाहर निकलता है ऑक्सिजन पौधिय में केलोरोफिल बनाने के लिए कौन सा सहाइक होता है मेगनिसियम अब बात कर लेते हैं कुछ ओपियोगी हार्मोन उनके कार के वाले ऑक्सिन इसका कार है कोश्ट का विवर्दन में अंग्रिय प्रभाविक्ता चड निर्माण विलगन कम करने में फलों की निर्माण में फिरे जिबरेलेन कवक जिबरेला फ्यूजी कोई द्वारा प्यात बनसागत बोनी प्रजातियों के तने को लंबा करने में वीजों की प्रिसुत्ती समात करने वा अंकरण में समाप्त करने फल निर्वान पर नियंतन फिर है साइटो काइनन कोश्क्य अभी भाजन बभी भीधन को पेरित करना अग्रिय प्रभाविकता का पिती रोत करना गीडिता का पिलम्मन की सुप्तिता से जागरन फिर है एथिलीन एक मातग्यसी फ्राक्तिक बिद्धी नियंता के फलों को पकाने में एथिलीन का प्योप तना की लंबाई में बिद्धी नर्पूस्पों का विद अन्नास में पुस्पन को पेरित करने हի तू रबड के पौधों से लेटेक्स के प्रभाहर को पेरित करने ही तू ओ आगे बात करते हैं F.C.S.P. या A.B.A. एक टरपी नाइट और विद्धी संद मक्रे संभाहनी इधा में समसूत्री विभाजन को संदमित करना वीजों और कलियों में अंकुरन को रूपना सूखे की स्तिती में रंधों को बंद करना है आगे बात करते हैं सरवादिक फिकास संसलेशनी क्रिया कलाब कहां में चलता है पिरकास के नीलेवान लाल छेत में पिरकास संसलेशन का अंध्यमुतपात कौन है कर्वो हाइडेट उड़िया रूपांतन में किसके द्वारा फिकास संसलेशन की क्रिया संपादित होती है प्रिकास से रचानिक हुजा फिरकास संसलेशन में पायंड हरित की भूम क्या है प्रिकास का आउसुसन फिरकास संसलेशन में पौधे में कौन सी गेस का आउचूसर करते हैं कारवन डाई ओकसाइड फिरकास संसलेशन में हरे पौधे पौधों द्वारा कौन सी गेस छोड़ी जाती है ऑक्सीजन फिरकास संसलेशन किसमें निकलने वाली गेस का क्या नाम है ऑक्सीजन फिरकास संसलेशन किरिया में मुक्त होने वाली मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहां से आती है जल से फिरकास संसलेशन किसमें होता है किलोरोग प्लास्ट में फिरकाज संस्लेटनल का पित्थम इस्थरियोगी कौन सा है गिलुकोज एक जैविक किरिया जिसमें सरक्रा तथा बसा का ओक्सीकरण होता है तथा उज्या मुक्त होती है क्या कहलाती है सोसन सोसन मापन का यंत क्या कहलाता है रैस्पिरो मीटर आंगे बाग करते हैं कारवन डाई ओक्साइड गेस किसके द्वारा मुक्त होती है सोसन के अंतर राती में ब्यक्चों की नीचे सौने की सलाय क्यों नहीं दी जाती है क्योंकि ब्यक्च राती के समय सीयोटू छोड़ते हैं एटीपी का क्या अभिवा है एड़िनासिन ट्राइफ फास्फिट कोश्ट का अभिभाजन में मदद करने वाला पादप हार्मोन कौन सा है साइटो काइने कौन सा पादप हार्मोन बीजों की सुपता होस्ता में रखता है तता पत्तियों के बिलगन में मुक्ष भून का न आफिल्य है आक्सीजन के सब्सक्राद क्या होते हैं विद्धिहार है जिवरेले इनकित्र है की तिया जया गया है एक अधै好的 की बत्तिया कि सेजिए बात करते हैं बहुमें में अधिक गहराई पर बुए गए बीच प्रया अंकुरित नहीं क्यों नहीं होते इन्हें बायू नहीं मिल पाती है खोशिका के भीतर सुसन का कैन्द क्या है माइट्टू का इंडिया गिलाइकोसिस का अंतिमुतपात है पायरूविक अमिक कौन एक पादक हर्मोन है ऑक्सिजन सौरी ऑक्सिंट टू डेस्ट फोल्डी डेस्ट फोल्डी क्या है खरपत्व वाल नासी एंडॉल्ग एसीटिक अमल क्या है ऑक्सें इस पेस इस परस करने पर छुईमुई पौधों की पत्तिया मुर्जा क्यों जाते हैं परड़ाधार का इस्पिती दाब बदल जाते हैं सूर के फिकास की ओर बढ़ते ह हुए पिरोय का मुड़ना क्या कहलाते हैं हीलियो टॉपिजम किसी आधार के चारों और मटर के पितान का लिपटना किसका अच्छा उधारन है इस परस नू वर्तन का सन डियू तथा बीनस फिलाई टैप कीट भक्ची पौधे में कौन सी गती होती है इस परस नू कुंचन कि पेड़ों की पत्तियों में पाये जाने वाला हरा पदायत क्या पहलाता है कि लो रोखिल के साथ किस भारती विज्ञानिक का नाम जोना है जे जी जी बॉस किस पेड़ को अपनी विद्धी के लिए साहरपादीक मात्रा में जलकी अवस्यक्ता होती है यू के लिप्टस ऐसे नुमीटर का पेउक्स में दॉने जाता है विद्धी के मापने में पौधिय में बिद्धी कब होती है जीवन पर्यंद समय वाटव क्या आकार के अंतर में होने वाली विद्धी के गराब आंकित करने पर S के आकार का बvat बनता है उसे क्या कहते है शिगमाईड वक पो पदों को बिध्धी गतियां जो पिकास उद्धीपन के कारण होती हैं उन्हें क्या कहते हैं हैलियो टोपिज्ञ बाह उद्धीपनों द्वारा पीरित पाधक गति क्या कहलाती है कमपानु कुण्चन गति छोईमुई की पत्ती गति कैसी होती है कमपानू कुंचन अब बात करते हैं विभिन तत्त उनके स्रोत और काल नियूंता के लच्छन नाइटरोजन प्रोटेन नियूकलेड हार्मोन बिटामिन हरित लवक तथा एटिपी के निर्मान में नियूंता से लच्छन हरीम हींता तथा इस्थम विद्धी केल्थियम रंद के गुलने तथा बंद होने की किरिया में मात्त पूण यहुदा कौसीका की इस्तिती मुना रखने में प्रोटीन संसलेटर में रडाइन में संतुलन बनाय रखने में पत्तियों के किनारे पीले पड़ जाने उत्तर खप्छी छेत बंते पत्तियां नीचे की और मुड़ जाती है तथा तना कमजूर हो जाता है प्रेपोटीसियम एट्टू पी ओपोर्माइन कोस्का जिल्ली प्रोटीन यूप कलेड़ अम्ल आदी मुख अवैब विद्धी निरुद्ध हो जाती है पत्तियां हरे रंकी होती है समय से पहले सूप जाती है ठीक है आंगे बात करते हैं प्रेप कैल्सियम जिल्ली की विवेदी फरागमेता बनाए रखने में कुछ एंजाइम्स को क्रियासील करने में तथा मेडिल लेमिला में कैल्सियम पेक टेट के रूम में ठीक है आंगे बात करते हैं इसकी नियुनिता से होता है इस थंबित वित्धी युवा पत्तियां का रूप जाना पौदे इस्थाई रूप से मुर्जा जाते हैं फिर है मेडिसियम इसपे फॉस्पोइट उपाक्चय में इन्जायम क्रियासील करने के लिए राइवुसॉम को जोडने में पर्ड हरीम का मुक्खा ब्याब हरीम ही इंता इसकी नियुनिता के लच्छन उत्ता कप्चिये छेत एंतोसाइनिन का बनना फिर है फिर है हमारा सल्फर स्रोथ इसका एसो की पावर टू पिलस प्रोटीन बिटामिन फेरोडॉक्सिन आधी कमों कघटा नई पत्तियों में हरीम ही इंता तना सक्त मूल तंत अधिक विक्सित होती है फिर है हमारा आयरन फेरोडॉक्सिन शाइटोक्रों आधी में केटालेज इंजाइम को क्रियासील करने में तत्ता केलोरोफिल की संसले देख लें हरीम ही इंता सिरायं गहरे हरे रंकी वित्ती बेंत छोटे केलोरोफिल नहीं बनता है इसकी कमी के कारण फिर है हमारा अंगला मेगनीज कारबो किसी लेज इंजाइम को क्रियासील करने में इसकी कमी होती है तो क्या होता हरीम ही इंता तथा उता खक्चिय छेत किलोरोफिल नहीं बनता फिर है हमारा अंगला ब्रोण इसकी कारण पराकड़ों के अंकुरण में हो इसका भी बेधन में कारबो हेड़ेट के स्थांतरण में इसकी कमी से ब्रावन हाट रोग सिखाग काले पत्तिय ताम्मक तथा भंगुर हो जाती है ठीक है याद रखनें फिर है कॉपर इन्याइम क्रियासीलता में होता है इसका उक्यों और इसकी कमी से सीस उत कक्चिय प्रोव हाइड बैक रोग होता है फिर है हमारा जिंक ऑक्सीजन संस्लेशन में होता है इसका उक्यों और इसकी हिंता से पत्ती हरीम हरीम हीं बिक्रत परत छोटे पुस्पन निरुद्ध हो जाते हैं ठीक है याद रखना फिलेक किलोरीन एने पिलस के पिलस कि धनायन तथा रेडायन शंतुलन बनाए रखने में फिकास संस्लेशन में ऑक्सीजन के निकलने के लिए जड़ें छोटी होती है इसकी हिंता से पत्ती हरीम हिन हो जाती है उतक अप्छिय चित में बनते हैं ठीक है आंगे कुछ बात कर लेते हैं अफेम पौद पोस्था पौदे किस बाग से प्राप्त था अधबके फल से जोला बहुदा जैव और वर्ग के रूम में प्यूप किया जाता है इसका सहचारी कौन सा नील हरेत सहवाल ठीक हरे बात करते हैं हरे पौदे में किसकी पस्तिती से भोजन बनते हैं सू किस में संपन होता है किलोरो फ्लाश्ट में पिलाजमा में जल का पिती सत कितना होता है नब्य पिती सत शकर कंद कंद का कंद जड़ का रूपांतर अथ तने का जड़का अरवी का घंद कंद जड़का रूपांतर धवात तने का है तने का गोल्डेन धान में सरवादिक मात किसकी होती है बिटामिने की विलबबर्ग क्या होता है सगन वसा की परत हल्दी के किस फल भाग से हल्दी पाउड़र प्राप्त होता है सुखाया हुआ प्रिकंद कोशिका अंगकों में कौन सा एक अरद परागम होता है कोशिका धिल्ली एक कोशकी पौधों की आंतरिक चाल का मुख्यकार होता है पत्तियों से पौधों के अन्नभागों को खाब दिक का फरिवान करना पौधे में किलोरोफिल बनाने के लिए कौन सा पत्तिसाहिक होता है मेगनेसियम फ्रेकास अंसलेशन का अंतहम उत्वाद कों सा है जिस किंतिम पॉद होस्दी से सिंकौना की छाल को पिति स्थापित किया जाता है वह कौन है किलोरो क्वीन हस्ती इस पौदे की किस बास से प्राप होता है तने तता नर्व पोस्ट क्रम के निस्तराव से ठीक है तो चलिए जिब बिक्यान में कितने चैप्टर 5 चैप्टर हम देख चुके हैं ठीक है ये पांच बात था पादप कारिकी अंगले भात करेंगे हम पादप रोग के बारे में आंगे देखेंगे ठीक है हेलो दोस्तों तो eiसा कि हम लोग जी बिग्यान देख रहे हैं बायलोजी तो पिछले लेच्छर में लोग देख चुके थे पादप कारेकी के बारे में इसमें बात करते हैं पादप रोगों के बारे में रोग ठीक है आपको बता दें इस अभी लेक्चर फिलेर लिष्ट में जनरल साइंस के नाम से एक सूची बनी हुए उसी में डले हुए ठीक है आगे बात करते हैं जो पादप रोगों का सबसे उत्तरदाई कारकों है फंफूंदी पोधों को रोग पिती रोधी किसके द्वारा बनाया जाता है जंगली किसमें से पिजनन करा गई हरित बाल बाली रोग किस फ़सल से संबने थे बाजरा से टिक का रोग किस फ़सल से संब की कमी के कारण चाय में लाल रष्ट रोग किस के कारण होता है हरे सेवाल के कारण नीबू का कंका रोग किस कारण होता है जीमाडू के द्वारा फस्रों पर आखमण करने की कीट की प्रया कौन सी अवस्ता अधिक खानी पहुचाती है तो केटर फिलर मिली बग किस की फसल किस फसल से संब्दित है सरसों से ठीड़ ग्यहूं से संब्दित रश्ट रोग परकार करने वाली बिज्ञानिक कौन है केसी मेरता अगनी नीजिज रोग किसे संब्दित है सेव से गने के लाज सडन रोग के लिए उत्तरदाई कवक कौन सा है कौलेटो टीकस फालकेटस केटम मौनफली में होने वाले टिकका रोग के लिए उत्तरदाई कवक कौन सा है सारकोस्पॉरा पार्सो नेटा किस कवक के कारण बाजरे में ग्रीन यह रोग होता है इसके लिए इसके लिए रोग इस पूरा ग्रैमी कोला आलू में होने वाले ओभर भावगी अंग मारी रोग के लिए उत्तरदाई कब कौन सा है फाइटो फैथेरा इन फैंट फैंट टेंज सिटक केंकर क्या है नीवू का एक रोग रिंग रोग के नाम से सित्हिल रोग आलू में बिलेक हाइट का कारकोन सा है ऑकसीजन की कमी आगे बात करते हैं साइक टरस कहन का रोग किसके द्वारा होता है जैन्तो मोनास सिटाई के कारण विलाइड ऑपेडी किसके कारण होता है जेंतो मोनास परोई जी बाजरे का ग्रीन एरोग किसके कारण होता है कबग द्वारा रिंग रोट और पोटेटो किसके कारण होता है जेंतो मोनास सौली नीसिय एरम्स जीवाडू द्वारा यक्छमा रोग किसके द्वारा होता है खेलता है जीवाडू द्वारा तमाकू में मुझे एक रोग के लिए उत्तर दाई वीशाणू कौन सा है? पुवेकू मुझे एक वाइरस टी एमबी अलू में मुझे और रोग के लिए कौन सा वीशाणू? उत्तर दाई है पोटेटो वाइरस एप्स केले में बीसाडू में द्वारा उत्पन रोग क्या है बंकी टॉप और बनाना केले के रोग बंकी टॉप और बनाना के लिए कारक जीमाडू का नाम क्या है बनाना वाइरस फर्ष्ट एंगुलर लीप स्पोर्ट और कार्टन किस जीमाडू द्वारा प्रता है जैन्तो जैन्तो मोनोस गेहुं का टुंडो लोग के लिए उत्तरदाई जीमाडू कौन सा है और कौरिनो बैक्किरियम इंडोवाइटव टीकम बाईट टीकम अलू में हृष्ट सैने पाटे रोग किस के द्वारा होता है कवग C sphonium निईव का dive back रोंग किस के कारण होता है ताबे की कमी की कारण आम में little, live रोग किस की कमी कारण होता है जसता की राई का ergoat रोग किस के कारण होता है Kabagdaun की दौारा अब बात कर लीते हैं जोग पादम की रोग और ये हिंदी में रोगों के नाम होगा है रोग कारक होगा स्वेद किट वाइट रष्ट औफ ग्रोसी फेरस ये होता है सिस्टो पस केंडीना केंडीडा आंगे बात करते हैं अनाज में घास की चोडिल आशिता कोडरी मिड्डियो और केलियस एंड ग्रासिस ये होता है एरिसाई भी जातियों द्वारा सेव के फल की सडन फ्यूट फ्रॉट ओफ एपल सेव के फल की सडन तो याद रखिए पेरो फेरो नो पूरा जातियों द्वारा होता कोशीफर की मिदूर रोमिल आसिता तो याद रखिए इस तो होता है रोम फेरो नो इस पूरा जातियों के दूरा आलू की पूर्व अंग मारी तो ये होता है रोम का कबक है ग्यहूं का इसलत कंड ये होता है अस्टी लेगो निवडा टेट्टी साई मुमफली का टिक्का रो ये होता है सार्कोईस्पोरा पार्सोनेट आलू का खेटक रो ये होता है पेथी यम डेवी रीनम चने की किट यह होता है यूरा माईसिज सााई सेख़ी येरिटनी अल्सी का किट ये होता है मेल मिब्सॉरा लाइनाईड एक disparate का किटव एक देखी लिए मेल मिब्सॉरा लाइनाईड अलू की विलंबित अंगारी होता है फाइटो पिथोरा इन फैस्टेंस इस रोग के कारण 1945 में आइलेंड में भेंकर अकाल पड़ा क्योंकि वहां कि नवासियों का मुक्त खाद पत आलू है इस दुरभी के कारण 10 लाख लोगों की मित्ती हुई थी फिरह धान की भुरी पंड़ चिती तो यह होती है हैलमीन थो इस फिवरिया और आईजी इस रोग के कारण 1943 में बंगाल में अकाल पड़ा की लगवग 20 लाख लोगों की मित्ती हुई थी इस अब ब प्रिस्ष्ट पादप रोग इनकी बीमारी देखते हैं और रोग की पहचान और नेंदर तो जोंगा रोग इसका पेकोब पतियों गाटों वालियों के डंटलों एपन छोटी छोटी पोस्विक तहनियों पर होता है पतियों पर आग की आगती की धब्बे बनते हैं जो बी बीजों के नियंतन खौपाएं बीजों को चार ग्राम स्टेप्टो साइक्लीन करतबा बीस ग्राम एग्रोमाईसिन को 45 लीटर पानी में गोल कर 25 किलोगराम बीच को रात बर भिगोने के बाद भूएं खड़ी पसल में 2-2.5 किलोगराम डाइथेन M 45 को आवस्विक पानी म मिलाकर 10 दिन के अंदर दो दो वार छेड़काओ करें फिर जोल्सा या पत्तियों का भूरा दब्बा पत्तियों का गहरी रंग के गोल धब्बा तथा अंडाकार धब्बे बनते हैं जिनके बीच का हिस्सा कुछ पीला पन के लिए हुए धूसर रंग का होती जाता है तथा धब्बों के चारों और पीला सा घेरा बन जाता है उपयुक्त दं से बीजोक्चार करके बुए होता था खड़ी फसल में डाय थायो कार्बोन मेट की 2.5 किलोगरा मात्रा को पानी में मिलाकर छिड़काओ करें फ्रेज जीवाडूज जुल सा इस रोग में से पत्तियों के किनारे सूख ने लगते हैं जिससे सूखे भाग हरे भागों से एकदम अलग दिखाई पड़ते हैं सूखे हुए किनारे अने में टेड़े मेड़े होते हैं और फे उपतर ढंक से बीजोक्चार करके बुए है तथा खड़ी फसल में यदि संबा हो तो खेत का पानी निकाल क्यक्ति सब्सक्राइब में गयवाते रहानाक इसकी इसकंट ले सकते हैं तो हम बता देते हैं भीमारी नहीं से सब्सक्राइब ज् civ काीश सा या सचार नियन चाएगन देखना है आपको तो ո apo's कि लेकिर फड़ता रह आँगे बात करते हैं सफेद रोग भी धान से संबन देते हैं फिर मक्का से तुलासीता पत्तियों का जोलसा रोग संकारू जनेत तना सडन यह भी मक्का से संबन देते हैं ठीच अगर इनका भी पहचान देखना आए उपचार देखना है तो आप इसमी तो लेके पढ़ते र रोग होता है, ठीक, फिर है बाजरा, बाजरा में होता है, बाजरा में, तुलासीता रोग होता है, कंडुगा रोग होता है, अर्कट होता है, अर्गट, बालहरित रोग होता है, मुनफली की बाद करें, तो टिकका, काला रोट और जड़ सडन होता है, ठीक, याद रखिए, रहर की बात करें दो अरहर में ऊखठा एंटनाऽ अदन होता है sud अ मूंं वूं अ इधर अध़ की बात करें तो इसमें पीला चितवयृण होता है पत्यदार रोग होता है सरकों पूरा कपाश की बात करें तो बेक्टेरियल जुल्सा होता है गन्ना कि बात करें लाल्सणक अंक ट्रां कंट कन्ड कंड्रे तो थे हैं होता है फिसके बात करते हैं ग्यह जुल सब्सक्तर क्रूआ इसके रोखें चना कि की बात करें चना की बात करें तो चना में उक्ठा उक्ठा छलसा रोग होता है मतर की बात करें मतर में बुखनी रोग रतुगा रोग उक्ठा रोग उक्ठा रोग तुलासीता रोग होता है ठीक है मसूर की बात करें तो उक्ठा रोग होता है मसूर में ठीक है आलू की बात कर आलू से में होता है अकेता जुलसा रोग, पिछेता जुलसा रोग, मुझेक, दिलेक, स्क्रफ, ठीक, ये आलू के रोग है, टमाटर की बात करें, तो उक्टा रोग, उक्टा रोग, वीसाड रोग, लीव करल, तथा मुझेक, ठीक, फिरे अमरूद, अमरूद में सुखा रोग होता है, और कैंकर रोग होता है, नीवू पे जाती कफल की बात करें, तो कैंकर रोग होता है नीवू में, ठीक, और नीवू डाइवेक होता है रोग इसमें, अंगूर की बात करें, तो पावडरी मिल्डियू होता है रोग, डाउनी मिल्डियू र ब्राउन रोट होता है याद रखिए तो यह थे हमारे फसल और से सम्बंदित रोख अगर आपको इनके लच्छन और रोकने के उपाया भी देखना है तो पड़ती रहना है इसकी इंसोट लेकर तो यह था हमारे पादप रोग आंगे बात करेंगे साथ भी में पादप पूत नवस्काल दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं जी बिग्यान के बारे में कर रहे हैं या बायलोजी को देख रहे हैं तो हम लोग 6 चैप्टर निप्टा चुके हैं जस्ट पिछली चैप्टर में हम लोगों ने क्या दिखा था पादप रोग ठीक अब इस में जनरल साइन्स के नाम से सूची बनी हुई है उसी में सभी लेक्चर एक साथ पड़े हुए है समान उत्पत्ति तथन समान कारेयों को संपादित करने वाली कोश्काओं के सम्हू को क्या कहते हैं उतक उतक के अद्धेन को क्या कहते हैं उत्की हिस्टोलोजी उत्की का नामकरन किस ने किया मायर उतक सब्द का फेयुक सब्थम किस ने किया विचट कौन सा उतक दुतियक विद्धी के लिए उत्तर दाई है तो आपको याद रखा हैं केम्बियन केम्बियम व्यापारिक कौल किस से प्राप्त होता है कौल केम्बियम से पादपों में बना खाद पदाद पोधों के विभिन अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है फेलोरम फुलोयम पातपों में जल तदा खनेज लबडों का संचालन किसके द्वारा होता है जाईलम एक बेक्च की आयू का पता किसके द्वारा लगाया जाता है वालसिक बलेओं की गिंती करके वायू तक किसमें मापा जाता है वायू तक किसमें पाया जाता है हाइड्रोफाइटरस में आर्किड में बिलामेन उतक कहां पाया जाता है मूलों में किसकी सक्रियत सक्रियता के कारण विद्धी बले बनती है अन्ता रंभिये इधा के कारण समुद्ध के किनारे उगने वाले व्यक्षों में बार्शिक बलती क्योंकि इसपर्ट जलवाय विए विविन्यता नहीं होती है एक व्यक्ष के पूराने तने की अनुफरस्त कार्ट में 50 वार्शिक बले मिलते हैं व्यक्ष की कितनी होगी है? 50 वर्स यदि सन 2005 में एक व्यक्ष में एक साइन बोड की कील भूमी से 5 फिट की उचाई पर लगाई गई सन 2018 में यह कील कितनी उची होगी यह व्यक्ष 50 वर्स 4 इंच लंबाई में बढ़ता है तो याल रखिए 9 फिट जलोद भिद किसकी उपस्तिदी के कारण जल में परते हैं वायू तक सीशर्ष्ट विभाजी उत्तक किस के लिए उत्तर दाई है लंबाई में बिध्धी के लिए रंधों की संख्या यूनिक होती है किस में धसे होती है मरूद भिदों में साखाओं में पत्तिया किस कारण से जढ़ जाती है कौर्क के बाहर विलगन परत के बन जाने से विलामेन, विलामेन की आवस्तक्ता क्यों होती है? नमी के आउसोसन के लिए फार्स, वीभाग, जी उत्तर किसके लिए उत्तर दाई है? मौटारी में विद्धे के लिए एक काश्ठी है पौधे की आंत्रेक चाल का मुक्र कारी क्या है? पत्तियों से पौधे के अन्य भागों को खाद्य परीवन करना संभाईनी पौधों में पानी उपर किसे प्राप्त होता है? जाईलम टिसू से किसी एक भार्टिय विज्ञानिक ने पाद्पों में जल की लंबी दूरी के अभी गमन का सिध्धान्थ पिस्तुत किया था तो याद रुखें जेसी बोस ने जेसी बोस पाद्पों में सबसे वाहरी मौम की मौटी परत क्या कहलाती है? क्यूटी कल मिदूत तक का तात्वर क्या कार है? प्रिकास संस्रेशन, संचय एवं तथास्राव दिरोड तक वित्ती का क्या कार है? यांत्रिक सहारा देना पौधे के कुछ भाग मौडने पर बिना तूटे आसानी से मौड़े जा सकते हैं कुछ भाग जैसे पत्ते, तने की इस तनता के कारण किसकी बहुतावायत को माना जा सकता है दिरोड तक संबहनी पौधे में पानी उपर किस से जाता है? तो जैलम टिसू द्वारा वास्तपोत्र सरजन के लिए पौधों की सरचना में कौन जिम्मेदार है रंद कौन ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव बैक्टरिया के लिए उत्तर दाई है कौशिका दीवार किसी पौधे में जल्द था अर्नपदार्थों को वहन करने के लिए विसेष्ट चालक उतक नहीं होते मारकेंसिया और की साका किस था अपना किस विग्यानिक ने की मारसली मेल पीगी कुछ मिदू तक में किलोरोफिल पाए जाता है उसे क्या कहते हैं किलोरिंग काई या किलोरिंग काई इमा जलिये पोधे में तेरने के लिए मिदू तक में गुही काएं पाई जाती हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें बाई उतक बात करते हैं रचना तथा इस्थिती के आधर पर उतक तंद के पिकार उतक तंद पादम में इस्थिती और पिरमुख लच्चर तो फेला बाहे उतक है बाहे तुचिये उतक तंत जड़वा तने का बाहरी भाग जो आवरन बनाता है फिर मुख लख्छन देखें क्यूटीकल सबसे बाहरी मौम की मौटी परत है जड़ों में अनुफस्तिती बाहे तुचा मेदू तक की बनी बाहरी एकल परत रंद पत्थी की बाहे तुचा में उपस्तित बास्तोत सर्जन तथा गैसों के बीनिमय में सहाय के भरन उतक तंत बाहे तुचा तथा समवहन बंडल के अत्रिक्त सभी उतक भरन उतक कहलाते हैं इसमें सरल होत इसमें सरल उतक होते हैं परत्मिक्तनिक में मेदू तक कोशी का प्रहभल कोट परी रंद परी रंध पथ तथा मज्या की गर możliे में होती हैं पत्तियों में ये पतली भीती वाले तथा किलोरो फिलाष्ट योग्त जिन्हें फर्ण मद्धेव तक मिजोफिल कहते हैं पिर है समहन उतक जड़ बातने के केंद में जल तत्हा भोजन के समहन में सहायक है ये जटल उतक जाइलम फिलोरम कि मद्धे केंबियम में होता है जे समहन बंडलों में केंबियम पाया जाता है उन्हें खुलाप समहन बंडल तथा जिन्में अनुफिस्टित होता है उन्हें बंद समहन बंडल कहते हैं ठीक तो यह था हमारा साथवा शेप्टर पाधप उतब अंगले आठवे लेक्चर में देखेंगे हम लोग पाधप अनुवांसिकी ठीक चलिए दोस्तों तो अब बात करते हैं हम लोग जीप विग्ज्ञान में इसमें पाधप अनुवांसिकी के बारे में ठीक वंसागती के अध्यन से सम्मदे ये विग्ज्ञान की साखा को अनुवांसिकी कहते हैं अनुवांसिकी का पिता किसको कहा जाता है मैंडल को जीन सत्का पिती बादन किस ने किया जोहांसन नहीं बंसागती की काई क्या है जीन मेंडल ने किस पौधे पर संक्मट प्योग किया था गाइडेन फी बार बेरा मैकलीन टॉ किस पौधे पर कारिकली पिसिद्ध है मक्का गेगर मेंडल किसके पिती पादन ही तुपे सिद्ध है अनुवानसिक्ता के नियम मेंडल द्वारा पिती पादित अनुवानसिक्ता के तीनों महत्भून नियमों नियम क्या सम्मद इस्तावित करते हैं पिथक्रन सुतंत अपव्यूहं एवं प्रभावित प्रभावित आप मेंडल ने मटर के पौधे का चैन क्यों किया इसमें बेपरियाई लच्छन उपस्तित है थे मेंडल की नीमो का ये का प्रवात कौन सा है सह लगनता मोनो हाइप्रेड अनपात क्या होता है तीन अनपाते एक जीन्स किसके बने होते है डी एने के सुतंत अब भी होन काभी प्रवाय क्या है एक माता पिता के लक्छनों का पित्थक होना हर गोविंद खुराना किस अविस्कार के लिए सम्मानित किया गया जीन संसलेशन के लिए प्योक साला में सरपितम डी एने का संस किस ने किया था तो जे थे डाक्टर हर गोविंद खुराना जैस किसके द्वारा अनुवांसी की ताकि बिग्ज्यान को अनुवांसी की कहा गया वाट्सन अनुवांसी की परिवर्तन किसके द्वारा होता है क्रोमोज सॉम जैनेटिक्स में किसका अध्यन किया जाता है किस पड़ादारित है लेंगिक जनन डी बिरिज ने किस सिध्धांत का पितिपादन किया उत्परिवर्तन का सिध्धांत बीटी बेगन क्या है अनुवांसिक रोप से परिवर्तित बेगन जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन भिन लक्षणों को एक साथ नेंतित करता है य प्रभावित्ता बात करते हैं अब लोग अब बात करते हैं लोग पित्था करन कनियां पित्थे पीडी लंबा पुधा सुद्ध ठेक बोना पुधा सुद्ध फिर होता है फरफरागन पित्थम संतानिय या पुधे एप टू सभी लंबे पॉधे सो परागन फर दूत्थी है या शनतानिय फीडी संतानिय फीडी स Matte टू F2PD के 1 बटे 3 से केवल लंबे पौधे उत्पन, 2 बटे 3 पौधे, पौधों से 3 अनुपात ते 1 के अनुपात में लंबे बावने पौधे प्राप्त, केवल बावने प्राप्त, ठी? तो चलिए, यह थी हमारा अठवा पादप अनुपांसी के बारे में, जो मात्पून, कुष्चन थे, जो बन सकती थे, वो सब, आगे हम लोग बात करेंगे, कौशिट का बिग्यान के बारे में, हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं, दीप बिग्यान, पादप अनुपांसी के बारे में, तो चलिए हमने पिछले लेक्चर में देखा था, पादप अनुपांसी की, अब इस लेक्चर में बात करते हैं, कौशि का विज्ञान के बारे में, आप लोगों को पता दें, इन नौबा चैप्टर में वारा, ठीक, इससे पहले के आठ चैप्टर आपको फिले सूची में, एक सूची बनी हुई है, जनरल साइंस के नाम से, उसी में मिल जाएंगे, ठीक है, बात करते हैं, चलिए सुरू करते हैं, जीवों की आधार वो सरचना, तथा कार्यात्म के काई कौन सी है, कौशी का सेर, कौशा सब्द किस भासा से लि लाग लेता है, किसका कतान है, सट इस टौस वरगर का, सेल नाम किस जीव बिग्ञानिक ने लिया, रोवाइट भगन है, कौशि का कौशि काभीती जीब द्रव रखतित का परेच जीब द्रव की कौशि का द्रव क्सिका जिल्ली और केंदर कौशि का द्रव कोशि का आग हाई लोपलाज या साइटोसॉल इसमें कॉसी कांग में कॉसी कांग में लबक माउटोकाइंडिया अंतरा फेद जिब्बी जालिका राइबोसॉं गॉलजी उकरन लाइसोजॉं सेंटोसॉं माइक्रोगोडिज साइटोसॉल में कर्भोहड़ेट, प्रोटीन, वसा, सरावी पदार, उत्रजी पदार, केंद्रक, केंद्रक द्रव, कोमोटीन, केंदिका ठेए राइबोसॉं माइटोकाइंडिया सेंटो, मियर, तसंटी ओल मैसी, कौन सी रजना जन्तु कोष्का की वनस्पति, कोष्का से विवेदिक करती है, सेंटी ओल कोषिका में राइबोसॉं की अनवस्तिती में कौन सा कार संपादक नहीं होगा, प्रोटीन संसलेशन कोषिका में प्रोटीन संसलेशन कहां होता है, राइबोसॉं में पादप कोष्काओं का सबसे बाहरी आवरन क्या है, कोषिका भीति, भीत्री कोष्का को एक निश्चित रोप कौन पिदान करता है, कोष्का भीत्ति कोष्का द्रब में उपस्तित महीन, सांखित, जिलीदार और आनीमित, नालिकाओं का घना जाल क्या कहलाता है, अंत्रा, फिद्दिवी, प्रदिवी, जालिका, कोष्की ये जनन्शक्री इस्थल कौन सा है, मालिक्रो काइंडिया आवर्डी लबक, मुक्ता किसमें पाये जाते हैं, जड़ों की कोष्का हो में, फूलों और बीजों को बेभेनने पिकार के आकर सक रंग कौन पिदान करता है, क्रोमो प्लास्ट आंगे बात करते हैं कोष्का की खोच की बात कर लेते हैं कोष्का की खोच माइक्रोग्राफिया लंदन में 1665 में रोबर्ट होक द्वारा किये आवर्धक लेंसे माई निव्टी का अध्यन सरीर की या की व्याक्या अवलोकन तथा उसके वाद जाज़ पढ़ताल जी बिज्ञान में बहुत ही महत्वों हैं अध्याय जो आज कोष्का विज्ञान का अहकार बनाता है वह है अब्जर्व में कार्ग या उसी की उतरह अन्य बस्तों की कोष्का या चिद्ध या कोष्ट का अध्यन का वैडन जब आप नीचे दिये गए साहरांस को पढ़ेंगे तो उसका पता चलेगा कि होक ने कोष्का विज आदे मियंतरों मध्यम पिकास्त तथा घिस्य या टूटे हुए लेंसों से की थी मैंने एक टुपड़ा का लिया उससे चापड़क पी साहता से यतना पतला देखा है मैसका एक टुपडा लिया और इसके इससे अधिक चिकना किया और पर मैंने बड़े ध्यान से सूक्ष्म दर्सी में देखा मुझे चोटे-चोटे सोडाग दिखाई पड़े लेकिन मैंने उन्हें बेभेधन नहीं कर सका यदि मैं और अधे ध्यान देता तो सूक्षन दर्सी में इससे बेभेदित कर पाता मैंने उसे तेज चाकू से पहले बाले कार के टुकडे से बहुत ही पतला टुकडा काट लिया उसे काली प्लेट पर रखा क्योंकि यह स्वेब सपेद था इस पर समतल अवतल गिलास से प्रिकास डाला मैंने उसे अधिक इसपष्ट देख सका और देखा कि चद्धित सुराख है इसे सुराख जो मदू मक्की के चचत्मों से मिलते हुजिलते यह सुराख अत्वा कुश्का है अधिक गहरे नहीं बलकि उनमें बहुत से चोटे डिब्बे थे जो किसी डायफ्राम द्वारां लंबे सुराख से यह लग थे पत्तियों को हरा रंग कौन पिदान करता है किलोरो कलाफ्ट कोश्का की आत्मत्यागी थेली कौन कहलाता है लाइसोट्सौम में पाये जाने वाला पैन्जायम जिसमें जीब्ब को गुला देने यह नस्ट कर देने की चमता होती है क्या कहलाती है है हिडोलाइतिक इंजायम सहल में असी विदीसे सरी अधिक पाये जाने वाला पदार्द कउन घल कौस्किये वा आडवी जीप विग्यान केंद कहा है इस्तित है है एदराबाद में यदि माइट्रो कांडिया का काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सकार नहीं हो पाएगा भोजन का आपसी करन कोशिका का उजा ग्रह किसको कहते हैं माइट्रो कांडिया को कौन सबसे बड़ा कोशिका अंग है तिला तिलाश्टेड कौन साब कोशिका अंग प्रोटेन संसलिशन में पिरमों धूमी का निभाता है एंड्रो फिलाजमिक रेट्टी कूलं एवं राइगो सॉम अंग है प्रोगेमलिस सेल डेट का कोशिकी ये आडविक नेंतन क्या कहलाता है एंजिंग कौन सांगक फ्रेया जन्तु कोशिका में उपस्तित नहीं होता लवक लाइसोसॉम्स क्या कार करता है अंत्रा कोशिकी ये पाचन कोशिका भीती कैसे होती है परागम से माइट्रो का इंडिया का फीतरी बलन क्या कहलाता है क्रिष्टी माइट्रो का इंडिया किसमें अनपस्तित होता है जीवाडू में आंगे बाग करते हैं जीव दिर्व सब्द का फेवग सरफितम किसने किया पूर किंजे ने जीव दिर्व जीवन का बहुती काधार है या किसका गतन है Nucleus की खोज सरफितम किसने की ब्राउन ने कोशि का की किरियात्मा गतिविधियां किसके द्वारा नेंतित हुथी केंदरक द्वारा गोड़सूतिफ सब्द किसने पेदान किया वाल्रडेयर ने अंतरात्रध्द्भ जालग की खोज किसने की पोल्टर ने एलेक्ट्रॉन सोप्ष दर्शी की खोच किसने की नौल तथा रसकाने किसकी उपस्तिती के कारण किसी पालब कोश्क्या और पसु कोश्क्या में अंदर पाया जाता है कोश्का भीत्ती गौल जी का ये कप्रमुक कार क्या है इस तरह वर्ण कोश्क का कौन सा कोश्क्या अंदर डी एन रखता है माइट्रो का इंडिया वस्तिविक के अंदर किसमें अनुवस्त होता है जीवाणू में सदवादिक संख्या में गुर्षूत किसमें पाय जाते हैं ऑफियो गिलोसस में जीवाण का बहुत दीक आधार क्या है फ्रोटो पिलाज पोस्कों में कौन सा एक पौधों की कोश्का भीतिका एक सरचनात्मक घटक है मैगनीज बात करते हैं सेलुलोज की सेलुलोज पोधों में सेलुलोज मुक्ः रशनात्मक पौली सेकिराइड है सेलुलोज की एक अडू में 6000 गिलुकोज होते हैं कपास के तन्तु में सबसे अधिक 90 पितिसा सेलुलोज होता है लकडी में 25-50 पितिसा सेलुलोज तता सेस हैमी सेलुलोज अतबस लिगन लिगनन आधिकाल्ब से मनुज आसर इनन वोजार आधि के लिए सेलुलोज एक पदाल्थों पर ही निर्भर रहता था कपास लेनें तथा फटसं के तन्तु में का उपियों कपड़े तथा रस्तियां बनाने में किया जाता है रियान के किंतिम तन्तु बनाने के लिए सेलुलोज खुच्छार में भोला जाता है अन्न रसायनों से किरिया करके सेलुलोज सेलियूस लोसेटिट सेलुलोज नाइट्रोट इसका उपियव नोदक विश्पोटक में होता है इसका उपियव फैविक्स सेलुलेज एक पिलास्टिक में करते हैं तथा कार्वाक्सी मेथाइल सेलुलेज इसे आईस्क्रीम, पिसाधनों तथा दवाईयों में चिकनापन लाने के लिए मिलाते हैं, बना सकते हैं। सेलुलोज पर जलब गड़न की किया करके घुलंचील सक्कर बनाई जा सकते हैं। इस सक्कर बस सूक्ष इंजीम किया करके एथिनॉल, वर्टानॉल, एसीटॉन, मैथिन तथा अन्नौपयोगी रसायन बना जा सकते हैं। मनुस के भोजन में सेलुलोज मोटे चारे किरूम में काम करता है। पाचंत तंत को सुचाओ रूप से चलाए रखने के लिए। चलाने के लिए यह आवस्क है कि मनुस में ऐसे इंजाइम नहीं होते हैं जो सेलुलोज पर किरिया कर सकें। कुछ रूमिनेंट जैसे गायले सेलुलोज को पचा सकती है क्योंकि इसमें कुछ ऐसे सूप्ष में जीव होते हैं जो सेलुलोज को तोड़कर पाचंत बना देते हैं। घोंगे तता दीमत भी सेलुलोज पर निर्भर हैं। उनकी भी आहाल नाल में सेलुलोज को पचाने के लिए सूप्ष में जीव होते हैं। आंगे बात करते हैं। कोश्का की कला वर्डात्मक्ता परागम होती है। यह कुछ अड़ूं के अंदर या बाहर की और संचलन को कोश्का में होने देती है। जबकि अन अड़ूं के संचलन को रोक दिया जाता है। कोश्का अंगों को कौन सा एक अरद परागम है कोश्का जिल्ली। सबसे चोटी कोशिका किसम होती है, माईक्रो फिलाजमा में, लाइसोस्वों की कोच किसने की, डिडवे, वालितार फ्लेमिंग, अंता परद्द भी जालिका किसकी वनी होती है, लाइपो, प्रोटीन, कोशिका भीती के क्या कारे है, पादब कोश्कया की स्रुक्षा दध यांतिरिक सहारा प्यदान करना कोश्कया भी थी और प्केंदक के बीज भाको क्या रहते हैं कोश्कया दिप ठीकी हाँ आंगे बात करते हैं अब बात करते हैं میज़ calling k solicus या भिंडी काटते हैं तब कुछ चिकना सा पदार निकलता है यह मियूसी लेज पॉली सेकराइड है जो गलेक्टोज तथा मेनोज से बनता है कुछ समुद्धी घास से भी मियूसी लेज जैसे एगार एलजीनिक एसेड तथा केरी जीनिन बनते हैं आर्थिक द्रिश्टी से महत्कून है मियूको पॉली सेकराइड जीवानों की कोश्का भीती जंतुमें कि सयोजी उत्कों तथा सरीर के सहल बदातों को अंतराली इस्थानों पर यह इस नायू तथा कंद्रा को चिकनाहट देते हैं आँखों में इस्ते कच्चाम कच्चाव द्रव साइनो वी एल तदल में भी मियूको पॉली सेकराइड होता है हाल यूरो निक एसेड सयोजी उतक तथा कोश्का भीती में होता है करेटेन सलफेट तथा कॉंडियोटिन अलफेट कार्टिलेज कानिया तथा तथा तोच्चा में होता है ए इनको सक्ती तथा लचीला देता है पादक कोश्क्या के भीतर ग्रेना और इस्टोमा कहां पाए जाते हैं किलोर फिलास्ट में अब बात कर लेते हैं कोश्क्या अभी ज्यान की कुछ मत पूंट हो जोंके बारी में केंद्रव की कोश किसने की रोबर्ट ब्राउंड ने 1833 में जीप द्रब्व की कोश कि कि इसने की काईटी वन डुजारटीन ने 1838 मीं माइट्रो काईटिया की कश किसने की बेंड की कोश ने ऑफारास सआपचास में जीव दरव्य चिद्धान की कोश टीने अतारास से शेивать में गोलगी की कोश किसने की कैयमि यू गॉलगी ix6 क्यंद्रियां की कोछ किस ने की पेडरिक मीशर्ण ने 1869 में क्रोमोसम की किस वाल्डियर्ण ने 1888 में जीन सब्सक्राइए परितीपादन किस ने किया जोहनसं ने 1909 में राइबोसॉम की कुछ किस नहीं फिलाडे ने अठारा सो पच्पा लाइसोसॉम राइबोसॉम था है फिलाडे ने किये और लाइसोसॉम डी डूवे निसो संदा बने चीछ आँगे बात करते हैं कुछ का जिली किसकी बनी होती है प्रोटीन एवं लिपड़ की फिकास संसलेशन कब होता है केवल दिन में सरबादी फिकास संसलेशन क्रिया कला कहां चलता है फिकास के नीले बलाल छित्रों में रिक्तिका रस क्या है रिक्तिकाओं में पाए जाने वाल आगे बात करते हैं पादप कोश्काएं पूर सक्त 1902 में जर्मन के वनस्पत्ती साफस्ती हैवर लेंड ने कहा था कि पितेग जीवित पादप कोश्का में पूरा पौधा पूर्जित करने की छमता होनी चाहिए इस संकल्पना को पूर सक्त कहते हैं एस धारणा को राधारे थे कि जीब की पितेग कोश्का निसेशित अंडे से बनती है और इसमें पुनाह पूरा पौधा विक्सित करने के जनमजात गुड बिद्धमान होने चाहिए लेकिन हैवर लेंड का प्यो उसने हरी पत्तियों से कोश्का को अलग करके उगाया था आस कियानकों ने गाजर की जड़ के फिलोयम उतकों जिनमें परीपक अभीभाज कोश्काएं थी से दो किलोग्राम टुकड़े लिये उन्होंने उसे तरल पोसक माध्यम जिसमें नारियल का पानी था में उगाया कोश्काएं विभाजित हुई और अलग होकर एक निलम्मन बन बना लिया इस नहीं बनी कोश्किया कि जूंड से जड़े निकल गई तब इन्हें संवार्द नेली जिसमें वही अभयावं तत्था अध्य ठोसिये माध्यम था में स्थाना अंत्रित किया गया तो उनसे फिर वह बना हुआ अंत्ता पौधा बन गया परक्नली में उगाए पौधों को जब गमलों में लगाए गया तो उनसे नारंगी रंग की जड़े निकली इस पेयोक से यह पता चलता है कि परीफक्त कोश्का में भी विवाजन करवाय जा सकता है उससे पूरा पौधा प्राप्त किया जा सकता है इसके बाद इस्टिवर्ड तथा हैल्पिरिन और वेथे रेल ने गाजरी की कोश्काओं से हजारें कायक भूणों को विठसित किया कोश्का की पूर सकतिता अब बहुत से पादकों उतकों जिनकी उतपती बिभिन है परापकोस भूणकोस मूल पिरोह सीज पत्तियां उसपी कलिया आदी में भी दिखाई गई है कोश्क जी माइट्रो कांडिया की कोच किसने की रिचर्ड अल्टमान माइट्रो कांडिया की कोच किसने की रिचर्ड अल्टमान की याद रखी आंगे बात करते हैं माइट्रो कांडिया का नाम किसने नाम करन किया तो आपको याद रखना है बेंडा कौन से ऐसे प्रारमिक सुक्षम जीव हैं जो कोशिका की अवस्ता तक नहीं पहुंस सके वीशारू कोशिका जिल्डी किस की बनी होती हैे लिपट फेड फ्रोटीन की कोशिका का रसोइगर किसे कहा जाता है रित लबक को पादब कोश्क्या में रस धानी का क्या कार है श्बीती तता कठोड़ता पिदान करना जीवधारी के जो लच्चन पित्त रूप से दिखाई पड़ते हैं उन्हें क्या करते हैं फीनो ताइप आंगे बात करते हैं सेयोगमी प्रोटीनों का बर्गीकन सेयोगमी प्रोटीन का बर्गीकन उनके प्रास्थेटिक समूग के अनसार किया जाता है इनके कुछ उधारा नीच्च दिये गए है न्यूकलिट, न्यूकलियो पोटीन, राइबोसॉम तथा क्रोमोसॉम का न्यूकलिट, एसिट प्रोटीन सम्रिशन फ्रेमेटलो प्रोटीन, मेटल प्रोटीन सम्रिशन, लोहा प्रोटीन सम्रिशन जैसे फोल्टीन क्रोमो प्रोटीन, वैड़क प्रोटीन सम्रिशन, हीमो गिलोबिन तथा साइट्रोपों फासफोर्ट प्रोटीन दूद का केसिन लिपोप्रोटीन लिपर्प्रोटीन सम्रिसन जो जिल्ली में होता है गिलाइकोप्रोटीन तथा म्यूकोप्रोटीन कार्बोहड़ेट प्रोटीन सम्रिसन जैसे म्यूसिन तथा फिलाजमा जिल्ली में कुछ प्रोटीन जीवधारियों के अनु मांसिख संगटन को क्या कहते हैं ? जीनोटाइब पितेक अनु मांसिख लक्छन जays खाई द्वारे निंतित होता है उसे क्या कहते हैं ? किसके अनुसार पितेक जनकी कारिगी कोचका में एक ही गुड़ को बेट करने के लिए दो कारक होते हैं बेंडल पिथम कफी मानव क्या नाम दिया गया ओस्टेलो पिथेकस मनुस का जी बिज्ञानिक नाम क्या है होमो सेपियंस सबसे पहले भोजन पकाने अपनी रक्षा करने बाली मानव का क्या नाम है जावा में एक ही गुड़सूत पर उपस्ते जीनों के मौलिक सायोजन की प्रवित्ती एक ही गुगमक के साथ फिरवेश किया क्या कहलाती है सह लगनता जब सुद्ध लंबे पौधे और सुद्ध मौने पौधे की वीच संकरन कराया जाता है तो F1 PD में कैसे पौधे होंगे सभी लंबे पौधे होंगे ठीक है तो चलिए यह था हमारा कोशी का विज्ञान से सम्मद्ध जो महत्पूर्ण तर्थ थे उन सभी को देख लिया आँगे बात करेंगे हम लोग फारेश्तिती के बारे में ठीक है दस बाल चेप्टर होगा आंट नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम बात कर रहे हैं यह बिघ्ञान के बारे में वारे लगीलोजी ठीक हृग ऐसमें नोचेप्टर हम लोग देख चुके हैं पिछले बाले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कौशी का विज्ञान को अब इसमें बात करते हैं हम लोग दसवे लेक्चर में फारेश्थिति की के बारे में ठीक चलिए शुरू करते हैं किस संखला में फरात्मिक और भोकता होते हैं किसी संखला में फरात्मिक और भोकता होते हैं पता है जैसा कि साकाहारी किसी फरीतंत में उत्वादकों का क्या कारे होता है सौर उर्जा को पकड़ना और इसे रसायनिक उर्जा में बदलना किसी फारी तंत में सबसे बड़ी संख्या किनकी होती है प्राथ में कोथ पातकों की आगे बात करते है वायू एवं जल की क्रिया द्वारा भूमी का हटाओ क्या कहलाता है अपरदन मिर्दा अपरदन कैसे रोका जा सकता है बनो कोगा कर बाड को कैसे रोका जा सकता है नदियों पर बान बबैक्च्छा रोफण करके मैंगो बनस्वती कहां पाई जाती है सुंदरवन में मैंगो बनस्वती का मुख घटक कौन सा है राईजु फोरा समुद्द्य के किनारे की बनस्वती क्या कहलाती नियुनिकित पत्तियां और धसे हुए रंदे किसके प्रम लक्षन है सुस्कोद विद आँगी बात पत्त पाद पाले किस पिकार की सुविदा है नियंति दसाओं में पादपों का उगना संबह हुस पाता है कौन सा करसी कार फर्यावेंड विद पर्यावेंड ये दिर्ष्टी से उपयुकत है कार्वने करसी अधिकांज मरोष्थली एफ पादप रात्तिरी के समय ही क्यों पुस्पित होते है मरो इसका लिए कीट रात्त्तरी के समय सक्री रहते हैं टेगिस्थान में पैदा होने वाले फौदी क्या कहलाते है जीरो फाइटर्स फारिस्थिति की फारिस्थिक निके की संकल्पुना को किसने पिति पादित किया था ग्रिनेल्स ने फारिस्थिति की सब्द को सबसे सरपितम पिति पादित करने का सरे किसको जाता है रीटर को जीबधारियों एवं उनके वातावर्ण के बीच अंतर अभिकी या के अध्यन को क्या कहते हैं पारिस्तिति की आँगे बात करते हैं पारिस्तिति की का अभि प्रयाय क्या है ब्यक्ति का जीबधारि का पारिस्तिति की अध्या पारितंत सब्दें सरपिथरं किसने पिति पादित किया एजी ड्रेंसलेः पारिपन्त की सही परिवासा पारितंत की सही परिवासक क्या है बातावन के साथ जीवों का समुदा है जिसमें भी रहते हैं पारितंत के दो घटक कौन से जीविये तथा अजीविये पारितंत का अजीविये घटक क्या है जल किसी पारितंत में उर्जा पिवा है, कस सही मार क्या होता है, उतपादक, साकाहरी, मासाहरी, अफगटक खाद सिंगला, किस से बनती हो, उतपादकों, उब्हुकताओं एवं अफगटकों से मनुस किसके द्वारा जी मंडल में फारिष्थित की संतलन बनाये रख सकता है, संबन्दित पौधों की नई किस्म और पालतों पसु की नई नसल विख्षित करना सामाजी वान की क्या है, सहकारी स्वामित्य वाली भूमी पर उपयोगी पौधों को वाना और उनकी विवस्था करना पिथिवी से कर संबेलन कहां हुआ था? रियो डीजिन रो में राष्टिय वानस्वति को द्यान कहां पर इस्ते थे? लखनव में भारत में बनन अनुसंदान संस्तान कहां है देहरा दूं मरूद बेदों में मूल तंत लंबा क्यों होता है? गहरे जल इस्तरों से जल आउसोसित करने ही तूं जड़ें गहराई में चली जाती है यदि संसार के सभी पौधी मर जाएं तो किसकी कमी के कारण सभी जन तूं मर जाएंगे? अधी पादप कैसे इस्थान उपर पाई जाते हैं जहां बरसा पूरे बरस होती है? मिर में कौफी ली कुछ पुस्पी पादपों का किनके बीच एक लाबदायक सहिवजन होता है? चिंटियों के बीच संसार का सबसे बड़ा पारितंत कौन सा है? सागर मिर दा परदन कैसे रोका जा सकता है? बन रोकड़ द्वारा जब हम बकरी का मास खाते हैं तब हम कैसे उब्भोगता होते हैं? दुतियक उब्भोगता है जान गे देखते हैं सोर उर्जा किस से पराप्त होती है? सोर से खाद सेंकला से अभी पर आये यह इनमेसे किस के द्वारा उर्जा अंतरण है? एक जीब किस से दूसरे जीब हाइड्रो फाइट किसे कहते हैं? जलिए पौदों को परियावेंड में अजयब अभी आपका उधारन क्या है? वाइव हाइड्रो पौनिक्स किन से संब्धित है? मिट्टी के बिना पौदे की पित्थी सोर उर्जा का सबसे बड़ा यह वी करन कौन सा है? हरे पौदे फारिस्तिती की संतुलन बनाय रखने के लिए भारत में वन छेत कितने अनुपात में होना चाहिए? 33.33 मेंगोब में खेती के लिए कौन सा छेत पिसिद्ध है? 10-24 परगना का सजने खाली जंगल पित्थी का विसाल तम पारिस्तिती की तंद कौन सा है? जल मंदग एक किंतिन पारिस्तिती की तंद किसके द्वारा निरूपित किया जाता है? जल जी उसाला द्वारा सबसे इस्थाई पारिस्तिती की तंद कौन सा है? समूद ओजौन कितनी सांदता? परगंभीर फपुसी है सोद उत्पन करके मानाव स्वास्त को पिरभावित करती है 9.0 PPM विस्तित का सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाला जल पादप कौन सा है? जल हया सिंद 2008 से 2012 की वीच ग्रीन हाउस गयसों को कम करने के अंतराष्टी समझोती को क्या कहा जाता है? क्योटू फॉरोटो कॉल जब पादप विवित्ता गुफराक्ति आवास में स्थनरक्षेत किया जाता है तो इस स्थनरक्षन को क्या कहते है? सो इस्थान अत्यदिक बनूलन का सबसे इदिक खतरना करवा कौन सा? मिर्दा पर्दन चारण आहार सिंखला के आधार तल में कौन से जीव होते है? उत्पादक विसेसी करत पोधी ये पोधी की नाम है उनकी विसेस्थान है एरिमोफाइटस रेगिस्थान एरिष्टेवी में होगने वाले पोधी है लीथोफाइटस इस चट्टानों पर होगने वाले पोधी है सेमोफाइटस इस बालू में होगने वाले पोधी है इसकले रोपाइटस एक कास्टी है जारीदार पोधी है है सांदुटा में इंग उने वाले पही है इस अमली में मिठा में उखने बावद है। छोक्षा तो में और सब्सक्राइबितर पर्यों के और की परिर सा या अरथ हो गए हैंक्तरा ँंतरा जाती है फारिपरिःतिं की कुछ या कि समझतियों की फारशप्रीं की बीज़िया से उत्मन JENNinging A एक जाती या दोनों जातीयों हिति, फिलस, हितकारी फिलस, अनिकरक माईनस या उदासीन हो सकती है जिसे सहोप कारिता जातिये जाती भी, इसफल्दा जातिये जाती भी, परीभक्षन जातिये जाती भी, सहभोज़ता जातिये जाती भी, अंतर जातिये परिजीवका जातिये जाती भी, फृर है जाती, इस फिशीज, अम्तरा फिजिनन करने वाली जीवों का समूब, जंतू समदाए, किसी देश, छेत या काल विश्च में फाय जाने वाले जंतूवों की जाती हैं, परवक्ची, भोजन के लिए प्राणियों का वक्चर करने वाले प्राणियों जैसे सरब वाग रख पारिस्तितिकी तंथ एकोसिस्टम यह विचारधारा सरप्वितम एजी ट्रैंसले नामक विज्ञानिक द्वारा 1935 में दी गई इसकी अनुसार पारिस्तिकी तंथ वह तंथ है जो बातारवन की सभी जीविये तथा अजीविये कारकों की फरस्फर संबन्दों तथा पिक्रियाओं को द्वारा पिगट होता है खाद सेंखला फूर्चैन उत्पादकों से प्रात्मिक दुतियक एवं तिक्तियक उभोगताओं तक जीवधारियों की सेंडियों सेंडी के द्वारा उर्जा के इस्थाना अंत्रण की फिक्रियाओ खाद सेंखला कहलाती है रह खाद जाद खाद सेंखला में उत्पादक से भोगता तथा अपघटक तक उर्जा का इस्थाना अंत्रण सीधी कडी की रूम में होता है परंतो फ्रक्किती में विभिने खाद सेंखलाएं आपस में मिलकर तंत बनाती है इसे खाद जाल कहते हैं फ्रहोस्टिक ता इस तर किसी खाद संखला में एक विशेश इस थान पर जीवों की इस्तिती उर्जा फिरवा है जेब मंडल की गति सीलता उर्जा एवं पदार्ज की उपलब्धिता पर निर्वर करती है जेब मंडल में उर्जा का मूल सरोर सौरूजा से प्राप्तू सौरूजा है उर्जा फिरवा है जेब मंडल में किवल एक ही देशा में होता है कुतपादक प्रात्मे को भोगता दुतियक को भोगता तितियक को भोगता और सरवोच को भोगता एक और रोशक्तत त्याए है कि प्तेग पोसर्ण स्थर पर इस थाना अंतर्ण में केवल 10 पितीसर ओर्जा ही एक पोसी स्थर से अंगले पोसी स्थर तर पर पहुंचती है, बाकी 90 उल ऐसे लेंडवान का नियम भी कहते हैं बाकी 90 पिती सब उर्जा पिते एक इस्तर पर उर्जा की रूम में वाताबैड में भी मुप्त हो जाती है। हम बात करते हैं पराथफिक उत्पादक एफिकास संसलेसी की दोरान पादपों द्वारा एक निश्ची समयावदी में पिती इकाई छेत द्वारा उत्पन किये गए जेब मात्रा या कारुणिक सामग्री की मात्रा इसे जी की पाव माइनस टू या उर्जा की रूम में व्यक फिकास संसलेसन के दोरा कार्वनिक तत्त की उत्पादन द्र फरह नैट परात्मे को उत्पादक ता या सकल परात्मे को उत्पादक ता से सोसन के दोरान हुई छटी को घटा देते हैं तो हम नैट परात्मे को उत्पादक ता पराथ होती है फरह दूतिय उत्पादक ता इ निर्माट की दर के रूम में परिभासित किया है आगे बात करते हैं आप घटन आप घटकों की सहायता से जटिल कारुनेक सामगरी को आकारुनी तत्तों जैसे कारवन डाय उक्साइड जल्वा पोस्षकों में खंडित करने की किरिया आप घटन कहलाती है खड़ी फसल किसी विश्श समय में पितेक पोस्षन रिष्टर कर में जीवित पदायत की कुछ खास मात्रा होती है जिसे खड़ी फसल कहा जाता है प्रजाती सरचना में होने वाला उचित रूप से आंकलिक फरीवर्दर है पोसक चक एक पारीतंत के विभेन घटकों के माद्धेम से पोसक तक्तियों की गती सीलता को पोसक चक कहते हैं जै बिवित्ता सब्द सामाजिक जै पिग्यानिक एडवर्ड बिलसन द्वारा जैविक संगटन के पिते किस्तर पर उपस्तित बिवित्ता गुदर्साने ही तुप पिछले थे थर पिदूसन वाईव जल या भूमी कि भौतिक रसाइने के अजैविक गुड़ों में होने बाले ऐसे अंचाही परिवर्टन जो मनुस एवं अन्न जीवधारियों उनकी जीवन परिस्तिती की उद्धोगे फिक्रियां एवं सांस्केतिक उपलब्दियों के लिए हानीका पिदूसित बाव वायू द्वारा सौर उल्जा के अधिक धारन या ग्रहन करने से वायू मंडल में ओस्मा तथा जल वास्प की अतरित संचे को ग्रीन हाउस परिवर्वाव कहते हैं फ्रे भूमंडलीय तापन पितवी के तापमान में विद्धी मानो द्वारा उत्वन ग्रीन हाउस प्रिवाव का एक दूस परिड़ाव है ग्रीन हाउस गेस के नियनते बढ़ने स्के फलसोरू पितवी कतामान बढ़ता जाता रहा है इसे भूमंडली ये तापन कहते हैं फ्रेजीव एक जीविद वस्तु परियावर्ण किसी स्थान विसेश में मानों के चत्तुर दिप जल इस्थल जल बायू मिलता का वह आवरण जिसमें वगरा हो जैविक घटक किसी भी पारिस्तिवी तंत में उपस्तित उत्पादक उभोकता तता अब घटक का समुदार जो परस्पर संबंदित होकर पोसप सरजना पिदाशित करते हैं उत्पादक बेजीव जो अपना भोजन सर्म बनाते हैं वो भोकता बेजीव जो अपने पोसन ही तो उत्पादकों पर निर्वर रहते हैं प्रात्मे को भोगता सो पोसियों पर नरबर दुतिया को भोगता प्रात्मे को भोगता पर नरबर पादप उत्पादक में होते हैं बक्री प्रात्मे को भोगता है मनुसर दुतिया को भोगता है आंगे बात करते हैं अब घटक जीव वेक्टेरिया कवक में तोप जीवी हैं जो सड़े गरे तथा मृत भागों से वुजा प्राप्त करते हैं अजयविक घटक किसी भी पारिश्थित की तंत में उपस्ते सभी निर्जी पदार जैसे ताप जल प्रिकास मिर्दा अजयविक घटक हैं प्रिथो तापी या इूरी थरमल वह जीव जो तापमान का व्यापप पराज सहन कर सकता हैं तनू तापी या श्टेनो थरमल वह जीव जो तापमान का व्यापप पराज सहन नहीं कर सकते हैं यूरी हैलाइन जीव जो लवड़ता की व्यापक पराज के पिती सहन सील है इस्टेनो हैलाइन जीव जो लवड़ की कम पराज से सीमित होते हैं लिंगनपाद नर एवं मदा कानुपा जनमदर समश्टी में दी गई अउधी में होने वाले जनमों की संख्या मित्युदर दीगे यहुदी में समश्टी में होने वाले वाली मोतों की संख्या समश्टी या जनसंख्या एक विशश्चेत में जातियों का समूर समश्टी वेकार विश्तारित इस्थिर तथा घरती हुई जनसंख्या घनत पिती वर किलोमीटर में जीवों की संख्या जनसंख्या बित्थी जनसंख्या की आकार में बित्थी आगे बात करते हैं परयावायन आयरजन के साथ मूलता समदी संगटन कौन सा है? नीरी मैंगोप बनो पर वैस्विक तापान का क्या प्रभाव होगा? मैंगोप के विसालचेत जगल मगन हो जाएंगे भारत में धार्णी है विकास की द्रिश्टी कौन से विद्धुत पादन का सबसे अच्छा सरूत कौन सा है? जल वित्थू धार्णी है विकास जिनके उपयोप के संदर में अंतर पीडिगत संबेदन सीलता कभे से क्या है? प्राक्तिक संसाद है वसुद न्दरा सिखर समयलेन कहा हुआ था? याद रखी है घराजी रेड डाटा वोग किन जादियों के बारे में जानकारी देती है जो संकटपन है इनमें से कौन सा जय बिवित्ता के लिए खतरा है? प्राक्तिक आवास और बनस्पती का भिनास तथा जून खेती भारत में पारिश्थिति की आसंतुलन का कौन सा एक प्रूंकारन है? बन उन्मूलन ताल पारिश्थिति तंतिकी श्थरता किस पर निर्पार करती है? पाद उत्पाद को और उब्हुपतां पर प्रक्तिक की संतुलन को दे करने बाला मुख कारक कौन सा है? मानो गत्ति विदिया किसे बैस्पिक्स विरासत का बन माना जाता है? प्रश्चिम मंगाल में सुंदर बन वह बर्डग जो बनस्पती को परावेगनी केड़ों के दुस्पिरभाव से बचाता है कौन सा है? फाई को साइने सरवादिक जैब विवित्ता कहां पाई जाती? उश्ण कटी बन दिये वर्सा बनों में काजी रंगा किसके लिव जाना जाता है? गैना के लिए फारिस्ति की तंत में तत्यों के चक्रों को क्या कहते है? जैब गूर असायनिक चक्र चिप को आंदोलन मूरूप से किसके विरोज था? वन कटाई के इको मार्क किन भारती उत्पादों को दिया जाता है? जो परयाक बर्ण के पिती मैं त्री पूर है दो भिन ने समुदाय के वीच का संकरांती चित क्या कहलाता है? इको टॉन एक मन उसके जीवन को पूर रूप से धाडिये करने के लिए आवस्यक नियुम्तम भूमी को क्या कहते हैं? फारिश्तिति की ये पदच्छा कौन एक पिवाल बिरंजन का सबसे अधिक प्रभावी कारक है? साग्रिये जलके सामन तामान में बिध्धी पचास से अधिक देशों द्वारा सैवत राष्ट का मौसम परिवर्थन समझोता कब प्रभावी हुआ? 21 मार्च 1994 जीव के लिप्टस फारिश्तिति की मिथ्य या सत्ति उस्तु सत्त्रिव एक किंति पारिश्तिति की तंत किसके द्वारा निरूपित किया जाता है? जल जैब साला द्वारा सबसे अधिक इस्थाई पारिश्तितित तंत कौन सा है? 1 किसी पारिश्तित तंत में कौन सा एक दिसी है? प्रभावाच प्रभावादर साता है जैब माप्त है? माप्तरा, बायो माप्त मनों से किसके द्वारा जैब मंडल में फारिस्थिति की संतुलन बनाए रख अब अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे आंगे फिदूसन ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं बाइलोजी जी बिग्यान के बारे में तो हम लोग दस चेप्टर खतम कर चुके हैं लाश्ट चेप्टर कौन सा किया था खतम फारिश्थिति की अब बात करते हैं हम लोग फिदूसन के बारे में ठेक है आपको फरसे बता देता हूँ कि ये सभी लेक्चर आपको एक ही जगह मिल जाएंगी तिले सूची में जनल साइंस के नाम से फिले लिष्ट बने हुई है उसी में सभी डले रहेंगी ठीक फर्यावण सरक्षन फर्यावण बास्तों में दो सब्दों से मिलकर बना है परी फिलस आवरन अरताथ हमारी चारों तरफ का बातावण इस बातावण में सभी अव्यववें में एक खास संतुलन होता है फर्यावण सरक्षन की सुरुवात 1948 में ता इंटरनेशनल यूनियन फोर कंजर्वेशन ओफ नेचर एंड नेचूरल रिसोर्स की स्थापना द्वारा की गई थी इसके बाद सम्मेलन पेरिस 1960 में मानोद फर्यावण सम्मेलन स्टॉक होम 1972 में फितवी सेखर सम्मेलन रियो डी जनरो में 1992 में विस जलवाईव सम्मेलन क्योटो 1997 में बाली सम्मेलन 2007 में इस्टोकोम सम्मेलन 2009 में सभी दर्जन और अंतराष्टिय सम्मेलनों में पर्यावण सरक्षन पर भैस हुई तथ पर्यावण सरक्षन हो हेतू सरक्षन हेतू अनेक प्रावधान किये गए पांच जून दो हजार पांच जून 1972 को इस्टोक होम में हुए पित्थम मानाव सम्मेलन में ये पांच जून को विश्व पर्यावन दिवस घोसित किया गया है याद रखिए पांच जून को विश्व पर्यावन दिवस मनाया जाता है पर्यावन से सम मंदी समस्याओं और मसलों पर भारत हथका ने चौतरी पंचवल सी योजिना के द्वारान विशेश ध्यान देती हुए 1972 में बिज्ञान एवं प्रोधोग की विभाग की अंतरगत राष्टी ये परयावान आयोजिना एवं समनवे सम्ती कगटन किया समिधान एवं प्रावधान की बात करें तो जन साधान के पिती जाग भुकता लाने के लिए 1976 में 42 वे समिधान संसोधन द्वारा नीती निर्देशक्तत के अंतरगत अनुचेद 48A मोल कर्तपों के अंतरगत अनुचेद 59A6 में प्रावधान किये अनुचेद 48A राज्जिद देश की फर्यावण की संरक्षा तथा उन्हें सुधार करने का वन तथा अन्य जीवों वन जीव की रक्षा करने का प्रियाद्स करें और मूल करतब्यों में अनुचेत इंक्यावन एच्छा में पराक्तिक पर्यावन की जिसके इंतरगत वन जील नदी वन जी रक्षा की रक्षा करें और उनका संबलधन करें तथा प्राणी मातकिपिती द्याभाव रखें ठीवें आंगे देखते हैं वायू पिदूसन का विश्चिसनी है संकेद कौन सा है लाइकेंस तथा मॉस मॉटल काल से उत्पन फिदूसक जो मालसिक रोग पैदा करता है कौन सा होता है पीवी कारवन मोनो अक्साइड एक फिदूसक है क्योंकि है हीमो गलोविंग से सयोग करती है मुख वायू फिदूस सब कौन सा है CO कारवन मोनो ऑक्साइड आंगे बात करते हैं मॉंबई कोलकाता जैसे सहरों में पिरमुक वायू कुदूस कौन सा है CO एवं SO2 कौन सा वायू मंडली है पिदूसक नहीं होता है कारवन डाइ ऑक्साइड हरत हरेत ग्रह गैस हैं कौन सी हैं CFC, CO2, CH4, NO2 कौन सी गैस फित्वी पर हरित ग्रह वायू में स्तरवादी के उगदान करते हैं कारवन डाइ ऑक्साइड मेटोफोलिटन नगरों में पिदूसन का पिरमुक शरोत है 142 कौन सी गैस हीमोगलोमें से सहयू कर रख में एक बिसेला पदाल बनाती है CO कारवन मोनो अक्साइड बोपाल दुरगटना में किस गैस का रिशाव गा था मैथाईल आइसो सायनेट तेजाव बर्सा परयावन के परयावन में किसके पिदूसन से होती है नाइट्रस ऑक्साइड एवं कारवन डाई ऑक्साइड से आगे बात करते हैं हरित ग्रह विभाव का क्यारत है वाई मंडल में ग्रेन हाउस गैसों के गहनी करण के कारण वाई मंडल के ताबमान का बढ़ना दूल पिदूसन रोकने के लिए उपयोक्त बेक्च कौन सा है सीता असुक कौन सा जैब निमने करणी है कागज फराद होन किस फिकार पिदूसन पहलाता है ओत्री परत को छती बहुंचागर किस बायूर पिदूसन गेकारण मनुस में तंथिका समांदी रोग पैदा होता है सीजह कौन सा बायूर पिदूसक मनुस में रक्त डाप को वढ़ा देता है तथा हिदय सम्मंदी रोग पैदा करता है, कैडमियम, लोहे की खानों में काम करने वाले मजदूरों में, लोहे सकी तम येता रोग होने का क्या करन है, सिलिखा, बाईउ मंडल में कारवन डाई उपसाइड का निर्माड मुक्ता कैसे होता है, जीवों के सुषन से, आँगे बात करते हैं, ताज महल को छटी किस कारण पहुंच रही है, मत्वरात, तेल, सोधन, साला से निकले, वाईव के दूसरं से, मनुस की कारवन मौनोक्साइड के बाताबैन में मित्तीव क्यों हो जाती है, ये रक्त के हीमोगिलोविन के साथ सयोग करके, रक्त को ऑक्सीजन अउसोसिक करने के आयोग बना दिता है, पितवी के वाईवुंडल में उपस्तित ओजौन, इस्थर का क्या कारण है, फरावेगनी केड़ों के प्रवेश को कम कर देता है, मिना माता महामारी, जिसके कारण 1965 में जापान में अनेक लोग मरे थे, पानी में किसके पिदूसन के कारण हुई थी, पारत, जल पिदूसन को मापन नहीं है, जितु कौन से जांच की जाती है, बायो केमिकल ऑफ सिजन डिमांड, DDT क्या होती है, अजीब अभघणनी है, पिदूसन, सूर से आने वाली हानी कारण पराण, बैगनी की विक्किरन, सिख्या प्याकत हुथा है, सिख्या उता है, तच्छ परियोजना जो चली है उन्हें देख लेते हैं वाग परियोजना एक कई वार बूची जा चुकी है तो इसे याद रखना एक अप्रेल 1903 को बाग परियोजना की सुरुवात की टाइगर प्रोजेक्ट यह समय देश में 25 अभ्यारणों में यह परियोजना चल रही है फिर ला अलपन्डा परियोजना हमालाय-चित spent में सरक्षां करने की परियोजना चुरुज्वात 1996 इसाह फाकिति मडीपूर ाई परियोजना 1997 में मडीपूर ाउṈDas में परियोजना सुरू की घैतो जैनज अबियारान तेट!! 1972 में गुजराष सरकार ने इसके सरक्षा फ कि सिधार के लिए क्यां से यह परीयोजना शूप की थी फिर हमालय कस्तूरी परीयोजना भार सरकार की सायोग सेसरक्षन परीयोजना उत्तरपद्दिस के कैदेरनातब्यारण में आरंप की गई थी आ हाथी परियोजना यह परियोजना जारेखंड के सेंग भूमी जिले में साथ देसंबर 1992 को शुरूं की गई थी तो यह थे मगर फिजनन परियोजना कौन सी है मगर फिजनन परियोजना भारा सरकार ने सेवक्त राष्ट विकास कारकरम UNDB की साहता से 1975 में उडिशा में मगर फिजनन परियोजना की आरम की थी फ्रेख प्रोजेक्ट हंगोल प्रोजेक्ट हंगोल 1970 में सुरूं किया गया एक्सन टाइगर्स परियोजना बाराय देसों के माध्यम से बागों की सरक्चण हे थी सरिसका ब्यारन में 2005 से सुरूं की गीद्ध सरक्चण प्रोजेक्ट वंबे हैस्क्री नेचूर्वेल सोसाइटी ने गैद्धों के सरक्चण हे थू 1970 में शुरू की है कच्छुगा संरक्षन परियुजना कच्छुगा का संरक्षन वाउस की इसकी तर्सकरी रोखने के लिए 1975 में उड़ीचा के भीतर का निका वहारान से इस परियुजना को चालिव किया गया था आंगे बात करते हैं यदि जल का प्रिदूसन बर्तमान गयती से होता रहा तो अन्थता क्या होगा? जल पात्रों के लिए आकसीजन के रूख प्राय — प्रापय हो जाएंगे अंगे बात करते हैं नदियों में जल पिदूसन की माप किस पिकार की जाती है O2 की O2 की Oxygen की गुली हुई मातरा से कौन सी गेस बाई उसको पिदूसित नहीं करती है CO2 फिलाई एस बातावर्णी है पिदूसक है जो किसके द्वारा उत्पन होता है किसको उद्धो के अंतरवा है कि कारण होने बाले जल पिदूसन को नियंतित करने में वपियोगी पाये जाता है पार्थी नियम पिदूसकों के रूम में फॉनो लिक्स को गंदे पानी से किसका फेव करके निकाला जा सकता है बहुलक अधी सोसक का सबसे खराब बायू पिदूसन उत्पन करने वाला पतात कौन सा है कारवन डाई ऑक्साइड किसके द्वारा जल के पिदूसन को साफ करने में बायू फिल्टर के रूम में पायला गिलो वोसा प्यूप्त किया जाता है तो है कैडमियम ठीक आगे बात करते हैं कौन सा इन्हांस नियूनतम पिदूसन उत्पन करता है हाइडरोजन कौन सा आप अपत्रण उत्दोगे प्रवाह है प्रवाह है से उत्पन जल पिदूसन पर नियंतर रखने में उपयोगी सिद्धूगा जल संबुल भूमिगे जल को दूसित करने वाला अजेविक पिदूसक कौन सा है आरसेनिक वाईव मंडल में चिस ओजोन चिद्ध का पता लगाया गया वह कहा चिते थे अन्टार्ट टीका के उपर कौन सी गेस बेस्विक उस्ट्रण रिता के लिए उत्रदाई है कारवन डाई, ऑक्साइड और मैथेन वाईव मंडल में उपस्तित ओजोन परत किसे ओस्विक करती है अल्टा वाइलेट केड़नों को ओजोन देखते कारप कौन कौन से है किलोरो फिलोरो कारवन, हैलांस ताथा कारवन टेट्रा किलोराइड कौन से छेत जविवित्ता की द्रिष्टी से उत्तेजन सील माने जाते है पूरी वीहमाल है तथा पश्चमी गाट वारतिय वन फ्राडी संस्थान कहां इस्तित है तो आपको याद रखना है देहरा दून किस देश में विस्त के ताब मानों पर आ कर रहे एक खट्रिट करने के लिए बेस्पिक बाई वंडल चौकसी स्टेशन इस्तापित नहीं किया गया भारत में नाइट्रोजन हरित ग्रेग गैस है अत्वा नहीं नहीं तामा जल पिदू सक है अत्वा नहीं नहीं ग्रीन हाउस गैसों फिस्त अंखल्पना किस ने की थी जोसेफ खोरियर नहीं कौनसी प्रागतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस सरवादी ग्रीन हाउस एफेक्ट करती है सी ओ टू विस परियावान दिवस कब मनाय जाता है तो आपको पता है पांच जून को राश्टी परियावान इंजिनेर इंजिनेरी अनुसंधान सस्तान नांगपूर में है नदी में जल पिदूसन के नेधारण में किसकी गुली भी मात्रा मापी जाती ओक्सीजन की पिदूसक के कुछ विसुसनी है सूचक होते हैं लाइकेन तथा मौस वायो मेगनीफिक किसन क्या है खाद संखला के अंध तक अजयब निमनी करनी है पिदूसकों के संकेतन में संकेंदरन में बिद्धी वायो मंडल में ओजोन परत की मौटाई नापने वाली काई कौन सी है डॉप्सन परादोनिक जेट किसकी परत को पतला करके पिदूसक उत्पन करता है O3 केडमियम पिदूसन किस से सम्मदे थे एटाई एटाई से याद रखिए ये वी कई वार पूँच लिया जाता है केडमियम पिदूसन किस से सम्मदे थे एटाई एटाई रोख से किस कारण से जल का भारी धादू पिदूसन होता है अमल सयंत लाइकेंस किसके पिदूसक का अच्छा सूख चक है बायू पिदूसक के ठीक चिपको अंदोलन मूरूपसिक किससे सम्मन विरुद था तो वन कटाई से ये को मार्किन भारती उत्पादों को दिया जाता है फरयाव एंड किपिती मैतिपूर उत्पाद को ठीक तो चलिए हमने बात कर लिया है पिदूसक को देख लिए हैं ठीक 11 लेक्चे ग्यारा चेप्टर है पिदूसक अब हम अंगले चेप्टर में बात करेंगे बारापा चेप्टर जन्तू बिग्यान की साखाओं के बारे में ठीक है बाराए विया लेक्चे देखेंगी हम अब आगई हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे हैं जी बिग्यान के बारे में या बाईलो जी ठीक है तो अभी तक हम लोग 11 चेप्टर खतम कर चुके हैं ठीक है पिछला लेक्चे खतम किया था पिदूसक के बारे में अब इसमें बात करना है हम लोगों को जन्तू बिग्यान क्या जन्तू बिग्यान की साखाओं के बारे आपको बता दें फिल्ले लिष्ट में जनरल साइंस के नाम से सूची बनी हुए उसी में ये सभी लेक्चर डले हुए चलिए शुरू करते हैं कैंसर सम्मंदी रोगों का अध्यन क्या कहलाता है उंकोलोजी मुलस्का समुदाय के जन्तूओं के कवच का अध्यन क्या कहलाता है को उंकोलोजी बंसागति के नेमों के अध्यन को क्या कहते है अनुवांस की मनुस्तके बातारवन को सुधारने से नसल सुधारना क्या कहलाता है। यूठे निक्स। नलिका विहिन ग्रंथियों का अध्यन करने वाली बिज्ञान की साखा को क्या कहा जाता है? एंडोक्राइनोलोजी। उस बिज्ञान को जो अनुवान सिक्ता कि नीमों द्वारा मानो जाती की उत्पत्री अध्यन करता है? क्या कहलाता है UG Nix कीटों से संबंदेद जी विज्ञान की साखा क्या कहलाती है Entomology ठीव आंगे बात करते हैं हम लोग जन्तु विज्ञान की विभिने साखाएं देख लेते हैं उनके जनक ठीव अनुवांस की इसके जनक थे जी जे मैंडल चिकिद सास्त इसके जनक थे हप्पो केटस सोक्षिम जी मिकी इसके जनक थे लुईज वास्चर फितीर अक्षा विग्यान एडवाड जेनर जीवाडू विग्यान रोवाड कोच वी किरन अनुबांस की एच जे मुलर और फरह तुलाद्मकरचन जी क्यू वियान आधुनिक अनुवांस की बैटसन जीरोंटोलोजी वाल्डी मीर कुरेंट चेवस्की आधुनिक सारीडी की एंडियस बेसेलियस रक्तपरीसंचन शेंचन भी जनक थे भी पार्णियान अनुवाड ज्यांड ज्या बिलियम हर्वी, रोदेरबर्ग, कॉल लेंडिस्टीनर, वरगी की केरोलस, लीनियस, जीवास्म बिज्ञान, लियो नार्डो दबिंसी, लियो नार्डो दबिंसी, आधोनिक भूर की काल इवान बेर, उत्परिवर्तन बाद, हिउगो डी बिर्ज, सुजन की फ्रांसिस गाल् फिर हैं माइक्रोइसकोपी, मार्सेलो मालपीजी, एंडोकाट, क्राइनोलोजी, थोमस एडिशन, जन्तु बेग्ज्ञान, अरस्तू, आंगे देखते हैं, मचलियों तथां उससे समंदित उद्धों का, अध्धिन क्या कहलाता है, एक्क्वीत, एक्क्वीतियो लोजी, जन्तु बेग्ज्ञान की, वह साखा, जिसके अंतर के जन्तु की बाहे आग्ति, यह उन्सरचना का अध्धिन किया जाता है, क्या कहलाती है, मौर्फुलोजी, ठीए, मानो तुचा का अध्यन करने वाली विज्ञान को क्या कहती है डार्मेटोलोजी अस्थियों का अध्यन किस विज्ञान की गिस साका के अंतर्द किया जाता है ओस्टियो लोजी जीवों के संक्मर के बिरोध पितीरोध का अध्यन किस के अंतर्द किया जाता है इमियूनोलोजी एक्सो वायोलोजी में किसका देन होता है बाहे गिरहों तथा अंतरिक्ष में जीवन का जी बिग्यानिकों के पिक्षे पड़ों का गरतिय विवेचन किस साका के अंतरकत किया जाता है तो याद रखे बायूमेट्टेक्स तो बात कर लेते हैं घनतू के ज्यान की साख़ाऊं के बार एन्थुलवेट्सुल Hawk पे मानौस स्ब्णदीट्स मानौस जाती की सांसे की विकास अध्यन से सम्वंद देता स्था एन्थोलोजी त्इक्या एरेक्नोवेट्सिणों यह मक्डियों का अध्यन होता है ते बायो केमिस्ट्री जीव सरीर की रसायने से सम्मद्धित हैं बायोमेटिक्स जीव बिग्यान के प्रयोगें के बेभिन परिडामों की सांखी की विसलेशन एबं अध्यन होता है बायोमेक्स ये जन्तुओं के तंतिका तंत का अध्यन होता है साइटोलोजी कोश्काओं का बहुर मुखी अध्यन होता है क्रेनोलोजी करोटी का अध्यन होता है एकोलोजी सजीव ये बमनेवेजीव वातावर्ण से जीवों के विवित सम्मद्धों का अध्यन होता है Internal Morphology जीवों के सरीर की वाहरी सरज़ना कद्यन होता है Endocrinology अंतासरावी तंतों कद्यन होता है Eth correlated Ethology जनतूं के ब्यवार कद्यन होता है Embiology भूरी है परिवर्धन का अद्यन होता है इवूलेशन जीब जन्तुओं का उद्वाव एवं विवेदी करण का इतिहास एक्सू बायोलोजी अन गिरहों फर संबादित फित जीबों की उपस्दी का अध्यान होता है हेस्टोलोजी उत्कों का अध्यान होता है यूजिनिक्स अनुवान सिक्षी के सिध्धान द्वाना मानो जाती की उन्नती का अध्यान होता है पर है यूफिनिक्स कोशिकाओं में जीन, आरेप, प्रोटीन सेंखला में परिवरतन करके मानो जाती की उन्नती का अध्यान होता है इंजाइमोलोजी उत्पेरकों का द्धेन होता है एंटोमोलोजी कीट पतंगों का द्धेन होता है जेनेटिक्स जीवों के अनुवांसिक लक्षड एवं इनकी बंसागती का द्धेन होता है हेस्टोलोजी सोक्ष में दर्सी द्वारां अंगों की पौत्तिक सरजना का अध्यन होता है हीमेटोलोजी रोधेर एबं रोधेर रोगों का अध्यन होता है हेलमेंथोलोजी फरजीबी क्रीमियों का अध्यन होता है कर दो हरम्मै टालोजी और चारियों एबं सरीसुपों का ध्यान होता है कि मचली यों का ध्यान को ब्रोजुटी है खिला है त्यांगे बात करते हैं चोशल economics घ्रिमस फिया कंडराई उल्प्रेक्षिल क्या वरहन न्यम्ये 1 आग्यां Monique कि खोलों का द्धेन होते हैं मौलग मौलीउक्यूलर वायलोजी आहड़क स्थर पर जन्तुमों की रसायनी का द्धेन होते हैं माइक्रो वायलोजी अत्ती सोक्षम जीवों का द्धेन होते हैं नियूरोलोजी तंतिका तंत का द्धेन होते हैं ओस्टियोलोजी कंगाल तंत का का अध्यान होता है। ओरोंटोलोजी दंत विज्ञान समंदी अध्यान होता है। ओर्गेनोलोजी अंग विज्ञान समंदी अध्यान होता है। ओर्णियोथोलोजी पक्षियों का अध्यान होता है। ओफियोलोजी सांपों का अध्यन होता है फिजियोलोजी सरीर के विवन भागों के कार एवं कारविधियों का अध्यन होता है पारासीटोलोजी परजीवी जीवों का अध्यन होता है इसमें प्रेथोलोजी रोगों की प्रक्ति लच्छनों यहां कारणों का अध्यन होता है प्रोटो जो अलोजी प्रोटो जुगालोजी प्रोटो जुगालोजी प्रोटो जुगालोजी प्रोटो जुगालोजी प्रोटो जुगालोजी प्रोटो ज पर्फेसीऊं का किया साथिए ये सीरोलोजी रिर्धीर सीरम और टेक्टोलोजी शरीर के रछनातम के संगतन का देन विप नामकर्ण नेवन ब्रगी करन का देन बुद्यब 144 प्रप्रावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा जो जियोग्राफी पितिवी पर जंतुओं का वित्रण का देन उता है। 45 वायोड विजी जंतुओं की मनुवित्ती का द्यन किया जाता है। पहली उन्टोलोजी के अंतरका किस का द्यन किया 또 है। जीवास्व का यदर का earnings है? जीवों एवं बातावाण की अंतर अभी किया से संबंद्र जी विज्ञान की साखा क्या कहलाती है फारिश्थित की तितिलियों का द्धन क्या कहलाता है लेपीडेटेरियोलोजी मक्षलियों से संबंद्रियोलोजी और्नियो तोलोजी किसका द्धन है फक्षी का गाओ कद्धिन क्या कहलाता है कि टोमेटोलोजी जनतों ग्यान की वाई साखा जिसके इंतगत अनुवांसिक लक्षणों इभाम उनकी बंसागती काद्धिन किया जाता है क्या कहलाता है जैनेटिक्स ठीक है बात कर लेते हैं यहीं पोटो जुए जनेट पस्वों के रोग तो एय रोग हुए कारक है रोग के लक्षण और रोग के रोगता कोक्षी डियोसिक एक कारक का नाम है कोक्षी डिया फ्रिsystem OFF लक्षन है रक्त स्राव आत्सोद खूनी फेचिस नाइट्रो फ्यू राजन योगिक से प्रेव बबेसिये सिस इसे बबेसिया विस विविस से होता है तीव जुआ रक्त अल्फता लागछड़क उप्चाद प्रेथ थेले रियोसिस थेलेरिया फारवा थेलेरिया एनू मिवट टास एक तीव ज्वार वह लसी का ग्रंधियों में सूजन थेलेरिया एनू लेटा का टिसू कल्चर कर्टी का फिर एहना फिलाजमोसिस एहना फिलाजमा फिरजाती के परजिवी लाल रक्त कड़ों का बिनास एहना प्ला एटीं का फिर सर्रा एक टिप नौसो मेसिस ट्रिपेनो सौमा एवान साई ज्वार रक्त की कमी मुकोस्दी सरावीन फरेट्राइव कुमो नियसिस ट्राइव कुमो नाइव फीटस कारक है गरपाद बबंदता इसके रोकी लक्षन है लाचड़ेक उप्चार है डावरीन ट्रिपेनो सौमा एक्क्यू फरड़ं लेंगिक संक्रमा करूख होता है लाचड़ेक उप्चार होता है बात करते हैं आगे जन्तु तथा उसके आसपास के बातावायन सम्मंदी अध्यन को क्या कहते है फारिस्तितिकी मास्पेसियों का अध्यन क्या कहलाता है मौयूलोजी जन्तं क्या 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 अध्यन डेमोग्राफी ठीच मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है एपी कल्चा रेसम का पालन मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है एपी कल्चा रेसम पालन का क्या कहलाता है सीरी कल्चा उत्कों की रचना के अध्यन से सम्मंदी विग्यान हेस्टोलोजी दिज्ञान की साखा नियूरोलोजी में कौन सियंग काध्यन किया जाता है सनायू तंद जेरेंटोलोजी किसके ध्यन से सम्बंदे थे विरध पीडियाटिक्स किसके ध्यन से सम्बंदे थे सिसू रोग के ओनकोलोजी किसका ध्यन है कैंसर का जेनेटिक्स में किसका अध्यन किया जाते है, अनुवान सिक्ता वगुड़ सूत का, रक्त में एंटी बोडी, एंटी जन किया ध्यन को क्या कहते हैं, सीरियोलोजी, सीरोलोजी, फार स्थित्की बिज्ञान एकोलोजी का संबंद है, सरीन, सलचना बबाता बनन से, चलिए तो नहीं तो आप रखोंगों को बतादा हsom कि था हमारा इसमय बारबा लेक्चर जंटू बिग्ग्यान उसकी साखां है हाँ कि अब बात करेंगे हम लोग अंगले लेक्चर में पिर मोख जी विग्ज्ञान के बारे में देखेंकी ते हम लोग बात कर रहे हैं वाईलवजी के बारे में जी विग्ज्ञान के बारे में तो हम लोग अभी तक 12 चेप्टर घतम कर चुके हैं 12 चेप्टर कौन सा था जन्तु विज्ञान की साखाएं अब इसमें बात करते हैं पिर मुख जी विज्ञानिक को गिवारी में जी विज्ञानिक देखते हैं जन्तु विज्ञान के जनक कौन कहलाते हैं तो आप लोग उनको बता देना है अरस्तु जन्तु बिज्ञान के जनक कोन कहलाते हैं अरस्तु आंगे बात करते हैं चिकितिश्या सास्त का जनक किसे कहा जाता है हिपो केटस को हिस्टोरी का एनी मिलियों उस तक कि लिए कहा हैं अरस्तु चिकितिश्या सास्त के विद्ध्यारतियों को किसकी सबत दिलाई जाती है हिपो केटस की फ्राक्तिक वर्डबाद से किसका विशेश सम्मध है चार्ल्स डार्विंग का अनुवानसिक्ता के नियम के जन्दा था कोन है मेंडल डिएने संसलेशन का पितिवादन किसने किया था कौन वर्ग ने फिलाउमान जीन के सिद्धान का पितिवादन किसने किया मिकिन्टांक टाग फिलासफिक जूलोजी के लेका के लेमार्क जीवाडू वेक्टेरिया की कुछ किसने की लिवेन होकन हर्गोविंद खुराना को किस छेत में छेत में पितिष्टे नोबल पुरस्कार मिला था चिकित्स्या विज्ञान के लिए ठीक है किसने फ्राक्तिक वारण या सर्वोत्नम की उत्तर जीविता के सिधांतों पर आतारिती विकास के सिधां पिती पाधत किया तो याद रखना डार्विंद सुक्ष में जैविकी के फिता कौन है लुईस पास्चर इस टेथो इस कौप का विश्कार किस ने किया लैनी ने एडवर्ग जैनर किस रोग से जुड़े हैं चेचक से वह विज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधीर फरी संचर्ण की ब्याख्या की थी विलियम हार्वे ठीक हार्वे आंगे बात करते हैं हिदय का पहला पिती स्थाफन किसने किया किसके द्वारा तो डॉक्टर किष्चियन बनार्ड ने डीने की सरचना को सबसे पहले किसने रिखांकित किया वार्षन वाकित में विकास का सिध्धान किसके द्वारा पिती पादित किया गया था लिश्टर आधुनिक एंटी रजेई का जनक कौन है लिश्टर रेविज के टीके की कोज किसने की थी फास्चर नेचुलल सलेक्षन का सिद्धान किसने बनाया डारिविन फैनेशलीन की कोज किसने की थी एलेकजेंडर फिलेविंग याद लगिए वायलो जी के जनमदाता की रूम में कौन जाने जाते हैं अरस्तु जी रक्त समू का विश्कार किस कोने लेंड इस्टीनर मदू में के उपचार हितु फिफ्थ हार्मोन इंसुलीन का विश्कार किसने किया एप जी वेंटिंग ने किस विज्ञानिक ने खोज की थी कि मलेरिया मच्छनों द्वारा होता है रोनाल्ड रोस लिप्रो पॉसी वैसिलस क्याविसकार किसने किया हैं सेन आंगे बात करते हैं किस के द्वारा अनुवान सिकता कर विज्यान को अनुवान सिकि कहा गया किस के द्वारा तो याद रखी वॉर्ट्सन है चे चक के लिए टीके कावस्कार किसने किया था Edward General फेलेविंग किसकी कोच के लिए पिसेद है पेंडिसलीन जन्तुमों में रुधी परिवाहन की कोच किसने की विलियम हारवे किस विज्ञानिक के अमसार नई कोश्काए पूरु कोश्काओं से उत्पन होती है विरक्यो जरम थिवरी ओफ डिजी जी किसने पिस्तुत की लुई पास्चर A, B, O, रुधीर समूब भा आरेच फेक्टर कारक की कोच किसने की कारल लेंड इस्टीनर गुड़ सूप्त सब्द का फिर्योग सरपितम किसने किया वाल्ड एर अगना सैसे इंसूलीन को सरपितम किसने पितक किया वेंटिंग एवं बेश्ट में एलेक्टॉन सूप्छ दर्थी की खोच किसने की नौल एवं रसका ने फारेच फितिती की तंत नाम का पियुक सरपितम किसने किया A, G, ट्रैंसले DNA की दुई गुड़ी सरचना का दिन किसने किया वाट्सन एवं क्रिक ठीक है आँगे बात करते पोलियों से बचाओ के लिए टींके की कोज करने वाले विज्ञान का क्या नाम था जोनास साग जेनेटिक कोड की कोज किसने की नीरेन, वर्ग एवं मथाईद जीवासमी के जनक जीवासमी के जनक कौन है लियाइनाइडो दाविंसी चिकित सिया साथ के जनक है पोकेटस सोक्ष में जीवकी के जनमदाथा लुई फास्चर जीवाडू जनक के जीवाडू बिग्यान के तो लिवाडू हो याद रखना है पादप कारिटकी के जनमदाथा इस्टीपन हेल्स तो याद रखिए ये थे हमारे जीव बिग्यात से सम्मदित महत्पून बिग्यानिक ठीक है ये तिरवाड चैप्टर हो गया खतम अंगले लेक्चर में बात करेंगे हम लोग जन्तू उतक के बारे में ठीक है चोदेवी लेक्चर में बात करेंगी जन्तू उतक ठीक है याद रखिए हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे जीव बिग्यान के बारे में बाइलोजी हई तो हम लोग कितने लेक्चर देख चुके थे कितने चैप्टर खतम कर चुके आपको बता दें यह सभी जितने भी चैप्टर खतम कर चुके हैं वो सभी आपको एक ही जगह मिल जाएंगे जनल साइंस के नाम से फिले लिष्ट बनी हुई है उसी में डले हुए ठीक है वहाँ जाके देख लें चली बात करते हैं हिस्टोलोजी सब्द का सरपितम पे हो किस ने किया तो आपको याद रखना है मेयर हिस्टोलोजी सब्द का सरपितम पे हो मेयर ने किया किस पिकास के उतक शरीर के सुरक्षा कबच का कार करते हैं तो एपी थेलियमी उतक कौन सा उतक घाव बनने मैं सहे पुता है एपी थेलियमी उतक कौन सा उतक शरीर को गरम रखने हैं तो उत्तर दाई है इस्तनियों की तुचा के डर्मिस में मनुस की तुचा सबसे मौटी कणा होती है तलवे पर लेक्राई मल गरंथियां क्या सरावित करती हैं आसू कौन उतक का उधारन है रक्त वायोपसी किसे संबन दे थे परीक्षण के लिए उतकों कुसरी से अलग करने से आंगे बात करते हैं जैब संगठन का सही क्रम क्या है कोशिकाएं उतक अंग अंगतंत जीब माश्ट कोशिकाएं कहां पाई जाती हैं सहयोजी उतक में हेवर सियनतंत कहां पाई जाता है इस्तिनियों की अस्तियों में फैंपडों को ढखने वाला आवरन क्या कहलाता है फिलूरा दात मुक्रूप से किसके बने होते हैं डेंटाइन के दात का सिकर किसका बना होता है एना मिल का व्रद्धावस्ता में तुचा में जुरियां पढ़ जाती है इसका क्या कारण है उप चर्मी है इस तर में लचीला पन कम होने के कारण मनुस के सरी में सबसे लंबी कोश क्या पहुंसी होती है तंतिक्या कोशी का तंतिक्या उतक की इकाई क्या है नीरोन संबेदना का चालन सरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है तंतिक्या उतक के द्वारा लिगामेंट एक रचना है जो किन को जोड़ती है अस्थी को अस्थी से उट का कूवड किस उतक का बना होता है वसा मैं उतक का मोटापा किसकी अधिक्ता के कारण होता है वसा उतक के कारण आंगे बात करते हैं नाभी रज्जु क्या है प्रोड सयोजी उतक किसी जेविद देह के भीतर कोश्का या उतक की मिर्ति वो क्या कहते है निटो फिलिया किस उतक के नर्ख, खोर और सिंग बने होते हैं केरेटिन आरेच कारक ने अपना यह नाम किस जानवर से लिया बंदर से जनम के बाद मानाओ के किस उतक में कोई कोश्का विभाजन नहीं होता तंति क्या है फिलाजमा में जलका पितिसत क्या है नब्बे पितिसत रक्त क्या है एक सयोजी उतक समान कोश्काएं किपिंड को क्या कहते है उतक उतक की कोशियाएं किस के द्वारा जुड़ी होती हैं अंतर कोशिये पदार से सरीर में अधिक सबसे अधिक किस पिकार के उतक होते हैं सयो जी उतक स्वासनली में किस पिकार के उतक होते हैं Elastic Cartilage उट के कूबर में किस पिकार के उतक होते हैं Happy Dose उतक सरवादिक बड़ी कोशिक्या का पितीने दिते कौन करता है सुतोर्ग मोग का अंडा मास पेसियों को हड़ी से कौन जोड़ता है टेंडन हड़ी को हड़ी से कौन जोड़ता है लिगामेंट सबसे महत्पूंट कार्टिलेज कहा होता है फाइब विरस्ट कायटिे लेज में फाइब विरस्ट मुक्ता कहा होता है। इनवाइटी ब्रिल डिस्क में मनुस के सरीर में सबसे लंबी कोश का कौन से ही होती है। तंति क्या कोशी है। रीक्ष हो आगे बात करते हैं। कुछ तंत्यों की आकरीक वसारीरिक लच्छन देखते हैं संगठन के पिकार यह सम्मितिय भूड़ी इस्तर फ्रिक गुगा यह सिलोम पाचंतन और परिशंचरतन तो कोस्किय इस्तर बात करते हैं उधारन के लिए जैसे इस्पंज आसमित मिति उधारन इस्पंज दुई कोरिक जिनमें दो भूड़ी इस्तर बाहे एक्टोडर्म तथा आंत्रिक एक्टोडर्म मिजोर्डर्म से अक्षादित शरीर गौह को फिवो गौह कहते हैं पाचंतन से भोजन के वने जटिल अडूओं को छोटे अडूओं में विभाजित कर शरल पदार्थों में विभाजित करते हैं परी संचन तथ एक खनेज लवड़ों भोज पदार्थों तथा गैसों को एक तरज जैसे रोधियर के मात्यम से शरीर के विभिन भागों में परी संचेत करते हैं फिर है उतक इस्तर जैसे स्लेंटेट आरिये सम्मिती स्लेंट टेंटा टेनोफेरा वा इकाईड नोड मेटा भूणी इस्तर तिकोरिक इसमें उपयुक्त दो के अत्रिक्त मद्ध में फ्रगुई प्राड फ्रगुः प्युक्त प्राडी एनिलीडा मोलसका आर्थोफोडा एकाईड नोड मेटा हैमिकार डेटा कोडेटा पाचंत पेफूर हैं जब मुक्ख तथा गुदादवार दोनों उपस्तित होते हैं तथा दोनों को मद्ध में उपस्तित नरीए जड पोड़ा, एनिलीडा, मॉलस्का, आर्थोपोड़ा, एकाई नो डर्म बा कोड़ेटा, एक और सरीर एवं लश्क्या की लश्क्या भी कुछ विसेश्ट तत्रों के परीवान में सहाइक होती है, फिर है अंग, अंग तंद के फिकार, फ्लेटी हेल मीत न्थीज बा उच्छ सं संगों में, दूइफार्शिक समीमिती, एनिलीडा, वा आर्थोपोड़ा, इसमें कोट गुहिट, पराणी ने गुआ मेशोड़ां से गिरी नहीं होती है, बलकि वाहें अंता तुचा की मद्दे विक्री होती है, एसकेल मीन निथीज, यह अपूर्ण है, जबकि वल एक छ आर्थोपोड़ा, मुलस्का, एकाई, नोड मेटा, आगुई, प्रगुवा, अनुफसित, उधारने फिलेटी, हैल्मी, निन्थीज, फिर बाग चलते हैं, विभिन पिकार के उतक, देखते हैं, विभिन पिकार के उतक, यह उतक हो गए, इस्तितीवा कार हो गए, उतक के बाग उनके लक्षण, उपकला, उपरी उतक एक रक्षी इस्तर है, जो सरीर के उपर तथा अंदर विभिन पहारवों की गुहिका का आवरन बनाता है, तो चामो है, आहरनल तथा फैपनों की सतर इसी की बनी है, सलकी उपकला, चप्टी कुश्काएं से बने, रुधि बाह पहले को कि नलिकाकार भागों तथा गिरंतियों की बाहिनीों में उपस्तिय कारण है, सरावन तथा आवसोसन इस थम्बाकार उपकला उत्र लंबी तथा प्तली को स्काई हाथ में उपस्ट एक प्रॉपच्मा भी उपकला उत्र इस थम्बाकार या घनाकार कोश्काउं की मुक्षद पर उपस्तिक पक्षमा भी स्वसनिका डिम्व आहिनी नलिकाओं जैसे खोकले अंगों की भीतर सत्य पर पहुंचे कार है कड़ों तथा सिलेसमा को उपकला की सत्य पर एक दिशा में दे जाना तरह सयोजी उतक कनेक्टिव टिसू वह उतायात एबं विस्तित रूप से फैला हुआ शरीर के अन उतक एबं अंगों को एक दूसरे से जोड़ने तो के हुई है सिथिल सयोजी उतक सिथिलता से जुड़े कोजिका बत तंतू तुचा के नीचे उपस्तित जैसे गर्थिका उतक तथा वसा उतक सघन सहयोजी उतक तंतू एवं तंतू को इसका है दुरुता से विवस्थित उधारन कंडराय जो कंगाल पेशी को अस्थी से जोड़ती है तथा इसनायू जो एक अस्थी को दूसरे अस्थी से जोड़ता है विसेस्पिकार के सहयोजी उतक उपास्थी अस्थी रोधिर इसक प्रफ कंगाल अस्तियों से जूड़ी हुई मुख पेसिया एक्चिक पेसिया जिकनी पेसि रंध। की भीती पर उपस्थित अनिप्च पेसिय। संप्चन सिल उतक किवल हिड़ा में उपस्थित। फरत तंथिका उतक मुक्रोब से परिवल्टित और उस्थाओं के पिति शरीर की अनुक्रिया से लिए कि नियंतन हितु उत्तर दाई तंथिका कोश का तंथ की संचार काई है एक कोश सूचनाओ को एक अंग से दूसरे अंग तक ले जाने का कार करती है रिम चले वह श्यक्lier कौन याइप टिख लीचा आंप्जिक में रचरva डर्रीय इस एन्वांशले को सब्सक्राइब का धिथा हेलो दोस्तों न sitting अब बात करें जी बिग्यान के बारे हैं तो आदे ल anne Shelley के बारे हैं ओर लोग 14 चैप्टर कितम कर चुके हैं चैप्टर कौन सा जन्तु गत्त अब बात करेंगे लोग अनुवानसी की आपको बताना कि जनरल साइंस सूची में यह सभी लेक्चर पड़े रहें गया कभी भी देख सकते हैं आप लोग एक जगह ही चलिए सुन करते हैं एक वार्डांद फुर एक वर्डांद पुरुस वा सामान महला की संतानों में पुत्तों के वर्डांद होने की संभावना क्या है जीरो शिसू का पितत तेश्थापित करने के लिए किस तखनीक का प्योग किया जाता है डीने फिंगर गरेंटिंग जीन सब दिक किसने बनाया है डवलू एल जोहा जेनेटिक्स किसका द्यने अनुवानसिकता और वेचरन का वाइधान्दिता वाली व्यक्ति को लाल रंग कैसा दिखाई देता है हरा एक वर्डांद पुरुस एक सामान महला से विवाय करता है वर्डांदिता के लक्षन किसमें उत्फण उत्तियों के पुत्तों में अनुवांसिक तके जनक कौन कहे जाते हैं मेंडल जीन किसकी काई है अनुवांसिकी की अनुवांसिकी यूनिट अर्था जीन कहां होते हैं गुर सुत्रों में जीन क्या है डीने का एक भाग ठीक स्तरपितम प्योकसाला में जीन का संसलेशन करने वाला विज्ञानी कौन है डॉक्टर हरगोविंद खुराना डीने की दोई सुत्री सरचना का पता सबसे पहले किसने लगाया वाट्सन और किकने करिकने अंगला कुषिन मनस को मनस में कौन से क्रोमोसांग के मिलने से बालक का जनम होता है पुरुस का एक्स बाई और इस्तिगी का एक्स एक जीन एक इन्जाएं सिध्धन किसने फिती पादिर किया वीडल वट्टे टमने मनस में दूई गुडित क्रोमोसांग की संख्या क्या है तेईस एक सामन मानोशरी पहुशिका में गुड़ सुत्रों की संख्य कितनी होती है चालीस मनस में नर का गोर्सूत संविर्षण क्या होता है एक्स वाई बच्चों के लिंग निर्धारन के लिए उत्तरदाई remote also किसा होता है पिता का मैं एक सामान मानोश निस्थकराण हो तोसौंप की संख्या कितिनी होती है ऑईस माता-पिता के गुड उनकी संतान में किसके द्वारा इश्ठानांत्रित होते हैं गुड सूत्रों द्वारा लाल हरी वडांदिता होने का क्या करण है X गुड सूत्र की वनसावत गती आगे बात करते हैं हीमोपेलिया में क्या होता है रक्त का धक्का नहीं बनता मनस में कौन से क्रोमोसॉम के मिलने से वालक का जनम होता है और उसका Y वाइस्तरी का X और अगर उसका X वाइस्तरी का X मिले तो लड़की और पन में होगी जनम होगा लड़की गुरसूत में क्या होता है DNA और प्रोटीन सन 1969 में किंतिम रूप से डिये ने को संसलेट सित करने ही तो नोबल पुरुसकार किसको मिला कौन वरक को आंगे बात करते हैं चार्ल्स डार्विंग की बात कर लेते हैं चार्ल्स डार्विंग जब 22 वरस के थे तो उन्होंने सामोही साहस समुद्री यात्रा की पांच बरसों में उन्होंने दक्षरी अमेरिका तथा इसके व्याप्त दिष्टी यह भी अतेंध कि इंग्लेंट भापस आने की बात बेपुना किसी और यात्रा पर नहीं गये वे घिखर पर ही रहे तथा उन주는 एक प्योग किये जिसके आधार पर उन्हें अपने प्राक्तिक वरण द्वारण जय बिविकास के अपने सिध्धान्त की परीकल्पना की भी यहन नहीं जानते थे सरद हती थे किस विद्वारा इस पे सीज में विविननेताएं आती हैं उन्हें मेंडल के प्रीयुवं को कला मिलता है परणतु यह दौनों बेग्यान को ना तो एक दूसरे को ना ही उनके कार जय बिकास वाग के कारण ही यह जानते हैं फरणion परयकिक शास्त्री भी थे था उनका एक सोध भूमी की और वक्ता बनाने में क्यांचुगा की क्यांचुगों की भूमी का किभिसे में था ठीक कि तो यह हमारा पंद्रवाल चेप्टर था अनुबांस की अब बात करेंगे 16 में चेप्टर में उद्भी गास ठीक कि अधियों दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहें बाइलोजी जनल साइन्स जिसमें बात कर रहें जी विज्ञान तो अंनो लोग 15 चेप्टर करें चुके हैं और अब बात करते हैं उद्भी गास की सूलेवा चेप्टर है ठीक ठीक अपंद्रवे था अनुबांस की जाए तो याद रखने लेमार्ग लेमार्ग का मूल सिध्धांत क्या था वो पारजित लक्षनों की वनसा गती जीवों के प्राक्तिक चैन का सिध्धांत प्राक्तिक चैनवाद किसने दिया डार्विन ने योगतम की उत्तर जीविता का फिती बादन किसने किया डार्विन न कि सिद्धान के जनमदाता को थे डीवरिज, समरूप अंग कैसे होते हैं कारे में समान, ऐसे ये अंग जो विभिनी कारेों में उपयोग होने के कारण, काफी आसमान हो सकते हैं लेकर उनकी मूल सरस्चना बार भूड़िये फिक्रिया में समानता रहती क्या कहलाते हैं समजात अंग जहें बिकास के संदर में सांपों में अंगों का लोख होने के लिए किस्ट किया जाता है तो अंगों का उपयोग लथा अनुपयोग किये जाने से अंगों के उपयोग बर अनुपयोग का सिंधान दार्बिन bananaति पादित किया दबромाद, नहीं, नहीं, ति अरिजिन, एससी सीज, नाम पुस्तख किसके दॉरल की लुएभी दौर, क्या जीवन की उत्पतिके समय ऑक्सिजन सुतन्थ अवस्ता मेंगा। अवस्ता में पाई जाती थी, नहीं, दा ओरीजिन ओफ इस्पीसीज नाम कुस्तर किसे ने लिखी थी डार्विन ने ठीक है यह देखी चुटके ऑक्सीजन सुतर्दवास्ता में नहीं पाई जाती थी विकास की पिक्रिया में मनुस का निकर्टम प्राणड़ी कौन सा है वंदर मनुस में औसेसी अंग कौन सा है करन पल्लाव पेसिया फियोग और अनुपयोग का कानून किसके द्वारां फिती पादित किया गया लेमार्ड विक्सित जन्तुओं में पाये जाने वाले कुछ इस योग लीना ट्रें चैंक अंगे पितिवी पर जीवन की उत्वत्ति में कि सिध्यान हमें बताता है कि पितिवी पर सरल पी से जटे सवरुपाली जीव का बिकास किस पिकार हुआ है मेंडल के पेयोगे से हम एक पीडी से दूसरी पीडी में लक्षणों की वंसा नुन गती की कार्विदी का पता चलता है परंतु दोनों भी यह बताने में आसमत रहे कि पित्वी पर जीवन की उत्पत्ति कैसे हुई अर्थात पित्वी पर जीवन सरप्तम आवेभाव कहां से हुआ एक बेटिस विग्यानी विग्यानी जेवी एस हाल्डेन ने जो बाद में भारत के नागरिक हो गए थे ने 1929 में यह सुझा दिया कि जीवों की सरप्तम उत्पत्ति उन सरर आकार्मनेक अड़ूं से हुई थी होगी जो पित्वी की उत्पत्ति के समय बने थे उन उसने कलपना की कि उस समय का बातारण पितिवी के वल्पमान बातावरण से सर्वत्ता फिनने था इस प्रात्मिक बातावरण में संभाता कुछ चटल कार्वने कड़ूंगों का संसलेशन हुआ हो जो जीवन के लिए आवस्सक थे प्रात्विक जीव तद एवं अनरसानेक संसलेशन कब विवेचन, इस्टेनले, एल, मिलर तथा हेलाल्ड सी उरेद्वारा उननी सो तिरेपन में किये गए प्रेयोगों के आदार पर किया जा सकता है इन प्रेयोगों में किंतिम रूप से ऐसे बातावरण का निर्वार किया जो संभावत प्रात्म इसमें फिराचीन बातावरण के समानता इसमें अमोनिया, मीथैन, हाइड्रोजन, सलफाइड के अनु थे पर उन्तु ऑक्सीजन के नहीं फात्त में फात्त में जल्वी था इससे सो डिग्री सेल्सियस से कुछ कम करताप पर रखा गया गैसों के मिसर्ण में चिंगारियां उत्पन की गए जैसे आकास में विजली एक सब्ता के बाद 15-30 कारवन मेथैन से सरल कारवने के योगों में परिवर्तित हो गई इनमें इ ब्रणुवों कर निर्माट करते हैं तु क्या पितवी पर आज भी जीवन की उत्पत्थी हो सकती है कुए आगए बात करते हैं नयत ताफी जंतुं में ठंडे बिदेशों ते रहने वाली सदस्टिकों सजस्यंें का सरीय अधीकारिक बड़ा हotz सा लिए हे नीयम मैं किस पुस्तक में पिकासित की है फिलोस्पिक जॉलोजी जॉलोजिक जूलोजिक बात करते हैं जीवास्म एक के बाद एक परत कैसे बनाते हैं 10 करोड सौ मिलियन वर्स पहले से प्यारम करते हैं समोद्र तल पर कुछ आ कसेरु की जीवां की मिक्तिव हो जाती है तथा भी रेत में दब जाते हैं दीरे और अधिक रेत एकतित होती जाती है तथा अधिक दाव के कारण चट्टाने बन जाती हैं कुछ मिलियन बाद बरसों रही मिट्टी में डब जाती है या मिट्टी ही डब कर चट्टान बन जाती है जो पहले तो is Gosh Or 19 ganze स्मान कुछ जीवां के जीवां के अंत चट्टान वह जाता है तो उन पै abandon कुछ चट्टाने फट जाती है तक घोड़े के वह जीवां के अश्वारम पिकट होते हैं जैसे वैसे हम गयरी खुदाई करते जाते हैं वैसे वैसे पुरान जीवास हमें प्राप्त होते जाते हैं ठीक है aadvik जार्तीवित हम जाते हैं कि उसके दीएने में होने वाले परिवर्तन से उस रोटीन में भी परिवर्तन आएगा तो नए DNA से बनेगी दूसरी बात यह हुई कि यह परिवर्तन उत्रोत्तर पीणियों में संचित हो जाएगे क्या हम उस समय के साथ पीछे जाकर यह जान सकते हैं कि यह परिवर्तन किस समय हुए आडविक जाती वित बास्तों में यही कहत करता है कि दूरस्त संबंधी जीवों के DNA में विविन्यता अधिक संचित होगे इस पिकार के अध्यन विकास की है संबंधों को खोजने तथा यह अत्यंत महत्कून है कि विविविन्य जीवों के वीच आडविक जाती वे दोना द्वारा इस्थापिस संबंधों का बर्ग कम याधक अधिक उपयोग के कारण जन्तू जन्तू की सरीर में जो परिवर्तन होते हैं उन्हें क्या कहते हैं उपारिजिक लक्षा जीन के DNA एडू में नियुक्लिप और टाइड्स की संख्यात्वा विन्यास की क्रम में आने वाले उन परिवतनों को क्या कहते हैं जीन उत क्या कहलाते हैं समझातंग बेंग जो समानकार हे ciaatit होजाते हैं एक से दिखाई देतेया परंतु मूल रचननावหा वह परिवर्धन में भिन्त किया कहले संबिलदी अंग सरी सीपों और पक्षीयों के बीच की कडिया कौन से आर्गी उपटी रिस सजीव भेमनेजी उज थेकस का जीवास कहा से प्राफ्त हुआ भारत की सिवालिक पहडियों से ठीक है तो यह हमारा कॉंसर 16 वा चैप्टर था वोद्विकास से संबंदे ठीक है आंगे बात करेंगे हम लोग जन्टू जगत का बढ़िगी करने ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जन्रल साइंस के बारे में जिसमें बात कर रहे थे हम लोग जीव बिग्यान बायलोजी के बारे में तो हम लोग पिछले 16 चैप्टर खतम कर चुपे हैं तो 16 चैप्टर था ओद्विकास से संबंदे अब यह हमारा सत्रवा चैप्टर जन्तू जगत का बरगी करने इसमें देखेंगे ठीक है आपको फिर से बता देते हैं यह सबी लेक्चर आपको एक ही जगह मिल जाएंगे जो जन्रल साइंस नाम की प्लेलिस्ट सूची बनी ह उसी में डले हुए तो चलिए सुनू करते हैं मच्छर में मलेरिया परजीवी का जीवन चके किसने खुजा तो याद रखिए रोनाल्ड रोस ने जापान में उपहास और क्या बेंट किया जाता है यू यूपले किटेला वीनस के फूलों की डलिया के नाम से किसे जाना जा जाता है यूपले क्रेटेला इस पंजों की सरीर पर पाये जाने वाले छोटे छोटे चिद्ध क्या कहलाते हैं तो ओस्टिया इस पंजे की सिरों सिर्व पर इस्तित बड़ा चिद्ध क्या कहलाता है औस की कूलं सेलेन टेटा सीलेन टेटा संग को किस नाम से जाना जाता है निडेरिया किस से में रक्त नहीं होता है किन्तु सुसन होता है हाइड्रा कोरल रीव पिरवाल वीति का निर्माट किसके दौरा होता है सीलेन टेटा हाइड्रा का पिछला नंग कौन सा है टेंटिक किल्स पिरवाल क्या है एक समुद्री जीव ठीव आंगे देखते हैं सबसे छोटा जीव कौन सा है माईको फिलाजमा मनुस की आत में कौन सा जीव आण उपाया जाता है एस एसर रीसिया कॉलाई एकॉल एकूल एंटिवायोटिक्स अधिकांस तक किस से प्राप्त होते हैं जीवाणों से यदि एक जीवाण कौशिका पिती 20 मिनट में बिभाजित होती है तो दो गंटे में कितने जीवाणों बनेंगे चौन सट जैली फिस के नाम से किसे जाना जाता है मेट्री डियम पोर्ट टुगोईस मैन और बार की नाम से जाना जाता है फाइलेरिया फाइस से लिया मलेरिया फरजीवी तथा अमीबा को किस सैणी में रखते हैं फ्रोटो जुगा तिसीतन खाद परीच्छन परीड़क्षन में कैसे मदद करता है जैव रसानिक अभी किया की दर को कम करके जैव निमनी के अवसिष्ट को किसकी सहायता से उप्योगी पदार्थ में रूपांतित किया जाता है जीवाडू किसके द्वारा दूद खटा होता है वेक्टेरिया क्या है वेक्टेरिया दूद के दही के रूम में जमने का क्या कारण है लेक्टो वैसीलस किसी की आगती निश्चे नहीं होती है अमीवा चपल की आगती का जन्तु कौन सा है फैरा में मीसियम अमीवा का पिछला नंग कौन सा है कूटपाद हरा परोटो जुगा के नाम से किसे जाना जाता है यो यो जग कड़ी की रूम में किसे जाना जाता है यो गलीना मनुस के सरीर में एंट अमीवा हिस्टोलीका लिटीका कहां पाय जाता है आत में हाइड्रोफूबिया रोग किस से उत्पन होता है वीसाडू से कुट्टे के काठने से वीसाडू के द्वारा घात रोग उत्पन ह होता है क्या कहलाता है हाइडरोफूभी भी है पेस्ट मुवाइस के लिए उत्तरदाए फ्रोटू कौन साsal है एंट अमीबा मलेरिया वखार पैदा करने वाले फ्रोटू जूगा को कौन सा है फ्लाजमो डियम काला आजार उत्पन करने वाला फ्रोटो जुगा कौन सा है लीस मानिया निद्रा रोग कौन पैदा करता है ट्रिपेनो सोमा कौन सा रोग जीमाडू के कारण होता है हैजा याद रखे हैजा रोग जीमाडू के कारण होता है मन उसकी आत में रहने वाला एक कोशी है अरोग जनक पर जीवी पोटू जुगा कौन सा है इकोलाई है अमीवा में कूट पात्कियों महत्पून है भोजन गहन करने तथा पिचलन के लिए अमरतत्तिक का गुड किसमें पाय जाता है हाइड्रा में चप्टे किर्मियों को किस संग के अंतरगत रखा जाता है फिलेटी हेल्मीन थीज फीता किर्मी किस संग का एक महत्पून परावी है फिलेटी हेल्मी थीज आंगे बात करते है कौनसा किर्मी मानों के लिए उपयोगी नहीं है किसका अदबका मस्ट कहाने से पीता किर्मी मनुस्त की आँच में पहुंचता है गोल किर्मी या सूत किर्मी को किस संग के इंतर रहते है इसके रिस द्वारा मनुस्वों में कौन सा रोगुदपन होता है एसके रियसिस फाइलेरिया नामक रोग किसके द्वारा रोगुदपन होता है उचूरिया बेंड क्राप्टी द्वारा एसके रिस कहां पाये जाता है मनुस्व की आत में अब बात कर लेते हैं जंतु जगत का बरगी करण कोस की ये इस्तर का संगठन फैरी थेरा उद्द की ये इस्तर का संगठन बिना गुहा का अगुगुई कूट गुगुई शत्य गुगुई फैर बिना गुहा में भून की विद्धी के समय एकल को से बनी सेसो डर्में कोच्च्चा है एनिलीडा मुलस्खाव आर्थो फैर एंडो डर्म की बले से बनी देवा इसमें नोटो कार्ड अनुपस्तित एनाई एकाई नोड मेटा फैर नोटो कार्ड अपस्तित जिसमें कोट डेटा जिसमें लावा इस्तित अस्तिती में अपस्तित लेकिन अर्ध्विक्सित रूप से फिरोटो कि आंगे बात करते हैं थेरी टीमा फॉस्थिमा किसका अबिग्ञानिक नाम है कैंचुगा का कैंचुगे में कौन सा रक्त वरड़क उपस्तित होता है हीमो साइनिन कैंचुगे में कितनी आखें होती है कोई नेत नहीं होता है कैंचुगे में किसानों किस वेकाल लाप पहु पूमी को पोली करकर मिर्दा में ओटू की मात्रा को बढ़ा कर कॉंक्रो जल में जीवित नहीं रह सकता है क्योंकि उसका सुसनंग वात्तक है मच्छर में लाल खुन उभर आना किस पोसंड के कारण होता है इस्तंधारी लाग किस से उत्पन होता है कीटों के सरीर के स्तरवन स रेसम का उत्पादन किस से होता है रेसम के कीट प्यूपा से घरैलू मक्खी का लावा क्या कहलाता है मैंगोट आंगे बात करते हैं बिच्चु का विष कहां पर होता है दंक मैं तितली की आख में रात क्यों चमकती टेपी टम लोसी डम के कारण निद्दरा रोग कौन सी म मनुस में काला जार रोक पहलाने वाला मच्चर कौन है सेंड फिलाई कीट बर्ग के जंतुओं का एक विशिश्ट लक्षण है तीन जोड़ी पाद मलेरिया रोक का बाहक है मदा एनोफिलीज मदा एनोफिली कटक फिस के नाम से किसे जाना जाता है सीपी आपू ऑक्टिपस क मिदू कवची डेविल डेविल फिस के नाम से जाना जाता है टेरीडियो ऑक्टोपस में भुजाओं की संक्या कितनी होती है आठ एने लीडा और मुलस्का के बीच की योजक कड़ी कौन सी है लियो फीलीडा क्या तारा मचली बास्तों में कहलाती है नहीं क्या फिलाइंग फिस बास्तों में मचली है हाँ तारा मचली किस संग का प्राणी है एकाई नोड मेटा का अरस्तू का लाल्टेन किसे कहते हैं समुद्री अर्चिन के आहरतंत में चबाने वाला यान्त तारा मचली के नाम से किसे जाना जाता है एस्टी रियस मचलीयों में सुसन किरिया किसके द्वारा होती गिल्स मचलियों के हिदय की विशिष्टा है इसमें केबल असुद्ध रख्त होता है क्या समुद्री गोड़ा वास्तों में मचली है? हाँ समुद्री गोड़ा किस वरका उधार है? मस संसार में किस जीव की संग्या सरवादिक है? मचली सबसे विचहली मचली कौन है? फासाड, मचली मच्छनों के नेंतर हितु उपयोग में होने वाली कीट बक्ची मचली कौन सी है? गेम्यूस या जल से बाहर निकालने पर मचली क्यों मर जाती? क्योंकि वे स्वास नहीं ले पाती है साड, मचली में कितनी हड्डिया होती है? जीरो एमपीबिया बर्ग में कौन आता है? जल एवं पिस्थल दोनों पर ही रह सकने वाली पसूद आंगे बात करते हैं केवल नर मेड़क टर टर आते हैं क्योंकि मदा मेड़क वाकोस नहीं होते हैं मेड़क का बच्चा क्या कहलाता है? टेड़ फोल मेड़क के हिताय में कितने कक्च होते हैं? तीन नर मेड़क मदा मेड़क की तुलना में उंची आवाज लगाता है नर मेड़क में वाकोस्ट होते मेड़क पानी में या पानी के असपास पाय जाता है क्योंकि यह तुच्छा द्वारा सुसन करता है ठीक अब बात करते हैं कुछ जन्तुओं की औसत जीवन काल के बारे में तो यह जन्तु हो गए औसत जीवन काल हो गए बरसों में एलिगेटर 56 साल जीता है बिल्ली 21 साल है इसकी औसत जीवन आई कोबरा नांग 28 वर्स उत्ता 34 वर्स मैडक 5 से 15 वर्स वकरी 18 वर्स गोड़ा वासट वर्स वाक्स टर्टल 113 वर्स कैंचुगा चाल से 10 वर्स बंदर 25 वर्स भेल 40 वर्स मोर 15 वर्स डॉल्फिन 20 वर्स उत 30 वर्स चिंपेजी 37 वर्स चिंपेजी 37 वर्स गाय 16 वर्स हाती 57 वर्स जिराप 33 वर्स चमगादर 2 वर्स कबूतर 10 वर्स जाइंट टोटो 20 170 वर्स सेर 29 वर्स मनुस 66 वर्स ओसत आयू पूंच बता रहे ठीक भेड अठा रहे दरियाई गोड़ा 40 वर्स ठीक है लाइक कुछ सीत रखती है प्राणियों के नाम बताओ तो मचली मैड़क छिपकली निमने तापकरम पर किस जनतों की फ्रसुपती क्या कहते हैं 30 वेशन निसंग प्राणी कौन सा है कच्छुगा किसी जनतों में आसू गरंती नहीं होती घड़याल में 30 विसले सांपों में 20 गरंतियां किसे परिवल्टित होती है लार गरंती से सबसे विसला सरफ कौन सा है करयत गहुसला बनाने वाला एकमात सरफ कौन सा है किंग कूबरा पहला किलोन पसु डोली कौन सा था भेड कुछ रेगिस्तानी चिपकली आपने मल को सुक्स आकार में निस्कासित करती है इससे किस पिकार की मदद मिलती है जीवों का परियाबायन के अनुसार अनकूलन HIV द्वारा होने वाला रोग है आजसक एड्स एड्स वायरस क्या है एक सूची RNA आंगे बात करते हैं डायनाफॉर क्या थे मैसोजूइक सरीश सिफ वेसैली चिपकली कौन सी है हेलो डार्मा उडन चिपकली कौन सी है डेको ड्रेको किसकी उपस्तिती के कारण गेड़गेड रंग बदलते हैं औरड़की लबग के कारण समूदी सरब को क्या कहते हैं हाइड्रो विस्फिस सरव में मध्य करन नहीं होता है विद्धोनी कहां से गहन करते हैं तो याद रखी तुछा से पक्षियों की हड्डियां कैसी होती है वातिल भारती पक्षी विज्ञान विसे सक्कौन बैखती हैं डॉक्टर सलीम अली फितिवी पर विसालतम जीवित पक्षी कौन सा है सुत्र आर्कियों एप्टे रिक्स क्या है जो रेसिक यूग का सरफ पुरातन पक्षी पैंगोईन चडिया कहां पाई जाती है अंटार्ट टिका में सबसे बड़ा उड़ने में आस्मर्थ पक्षी जो सबसे तेज गती से दोर सकता है वह कुन सा है और श्टिछ वह बिलुप्त प आर्कियों एप्टे रिक्स किसके बीच की योजग कड़ी है सरी सर्फ ततन पक्षियों की भारत का राश्टी पक्षी कौन सा है मोर वाओ किस्टे सस किसका विज्ञानिक नाम है मोर का वह एकमात पक्षी कौन सा है जो पीश्चे की और उड़ता है गुंजन पक्षी पुलियों पर चिपकने वाले लेमिलीवत गद्धियां के कारण कौन सा पक्षी सत्त्रू से बचाव के लिए अपना सिर्रेत में के अंदर कर लेता है सुत्रमोग वेलर्डर क्या है सगन ववसाक की परत डॉल्फिन किसकी वरकी कित किये जाते हैं इस तनी में वेल हेल को इ सब्सक्राइब में राष्टी इस तन कौन सा है बाग इस तनी के हिदर में कितने कुष्ट होते हैं चार केंदरक भीहीं लाल रुदिकाडू किन में पाई जाते हैं इस तनीयों में हैल में कितने हैल कि कितने घ्रेदर में कितने चैमर होते हैं चार ही हुमो सीपियंस किसका वि़ज्यानिक नाम है आधूनिक मानों का बिल्ली का आखो में रात में क्यों चमकती हैं टेपीटम लूडी लूसीडम के कारण लक्ष निर्धारण हेतु रडार्तंत किसमें पाए जाता है चमगादड में अंधेरे में चमगादड बुढने में समर्थ है क्योंकि उसके मुख से उत्पन्ह कुति है अस्टो आस्टा अल्टा सोनिक तरंगे अल्टा सोनिक तरंगे कि आगे बात करते हैं मनोंश ने सरपितम किस जंदू को पालतू बनाया कुट्ता को इस्तंधारी प्राणियों में भूर गरम में मासे क्या प्राप्त होता है खनिज लवड ग्लूकोज तथा ऑक्सीजन कौन सा अंड़ इस्तनी है मॉनोटीन ट्रिम अंड़ा देने वाला इस कौन सा इस्तंधारी जो खत्रे के संकेत के समय हो जाता है कंटक चुगा इस्तन पाई के उत्रजनिये उत्पात मूत में अधित्ता क्या पाया जाता है कौन सा जीव अपने तुचा से सांस लेता है मैडग सबसे बड़ा बंदर कौन सा है बेउन बेबून आ नियत तापी प समसार वदलता रहता है हरत गिरांतियों किस से संबन देते हैं उत्रजन से कूटक किस में नहीं पाया जाता है बतक में डाइनासौर डाइनोसौरस कौन थे सरीख्रिप से जो लुप्त हो गई है रक्त में पिती इसकंदक पदाज कौन सा है पेरिंट आगे बात करते हैं सबसे बड़ा स्थलिय ए स्थनिकों है अफिरिकन हाती है सबसे अधिक मूलस्का कीटो डर्मा सबसे आदी प्राइमेट लेमर सबसे बड़ा जीवित सरव अजगर सबसे बड़ा कपी गॉरिल्ला सबसे बुद्धिमान कपी चिंपैंजी सबसे छोटा कपी जरा यू जिपकली, थ्राएनो सॉमा, सबसे बड़ा मेड़क, राना, गोलित, सबसे बड़ा मुलसका, देट स्कूईड, सबसे बड़ा सीपी, ट्राई, डेखना, सबसे बड़ा गेश्टोपोड, हैमी, फस्टस, सबसे आधी आर्थोपोडा, पारी फेटरस, सबसे बड़ा जीवित सरी सिफ टर्टिल सबसे बड़ा जीवास्म सरी सिफ जाई जेंटो सोरस सबसे बुद्धिमान होमे नीडा मनुस आगे बात करते हैं सबसे तेज दोड़ने वाला फिराणी चीता सबसे तेज उड़ने वाली पक्ची उड़ने वाला बक्षी सबसे आदी इस्तनी एकेडिना अंड़ पेजनर इस्तनी डख विल फिलेटी फस्ट अंड़ जराज यूज इस्तनी कंगारू सबसे छोटा वड़ेंसिल बक्षी कीवी जराज यूज मच्स इसकोलियो डॉन जराज यूज आलतो पोड़ा बिच्चू कुछ और देखें जराज यूज सरफ बाइपर वा समुद्री सरफ एकमात बिसली चिकली हेलो डर्मा सबसे छोटा वक्षी हम्मिंग वर्ड सबसे लंबी कोसा तंतिका कोसा सबसे आदी हेलमीन्थीस सबसे आदी इनेलिड पॉली गाडियस सबसे छोटी अस्ती सबसे ब्यस्त अंग सबसे बड़ा वरतमान जन्तू सबसे बड़ी मचली सबसे चोटा इस्तंधारी चचंदर क्रेफिस आर्थो पोड़ा कटल फिस मुलसका डेविल डेविस डेविल फिरिस मुलसका सबसे उचा इस्तनी जराब सबसे बड़ा विसाडू पॉक्स विसाडू सबसे बड़ी गरंती एक यकरत सबसे बड़ी अस्ती फीमर सबसे बड़ी फेसी गेलूटियस मैक्सिमस सबसे बड़ा आकसेरू की जन्तू सबसे चोटी मचली, गोवी मचली, जैली फिस, सिलिट टेटा, सिलवर फिस, इंसेक्टरा, इस्टार फिस, एकाइन, नोड मेटा, ठीक है, आगे देखते हैं आरकी, योप्टे, रिक्स, किन बर्गों के प्याणियों के वीच योज़क कड़ी है, सरीसे, पक्ची, किस समुग के जीवों को डूबनें से हुई मित्व का पता लगाने में महत्थ है, डायटम, मेहमत किसके पूरवज है, हाती के, फेरो मौन्स, किसमें पाये जाते है, प्राई मेटों में आध्वनिक माना का निकर्स्तम समंदी कोन है, गुरिल्ला, क्या पांडा भी उसी कुल का है, हाँ, अधिकांस कीट, सुसन कैसे करते हैं, वातक तंत से, एकेडीन, डणा अंडे देता है, या सिधे बच्चे, अंडे, किस एक विकार के जीवों में हुआ पाय घटना पाई जाती है, जिसमें मादा मित्फन और प्रांथ नर को मार देती है, मकडी, याद रखिये, आगे बात करते हैं, तालावों और कुओं में किसे छोड़ने से मच्च्रों को नेंतिक करने में मदद मिलती है, गेंबूसिया, कौन सा एक कपी नहीं है, लंगू डूलोंग नामक समुद्री जीव, जोकी विलोपन की कगार पर है, क्या है इस्तंधारी, भारती बन जीव में, जीव के संदर में उर्डेन, वलगूल, वलगूल क्या है, चमगादर, मदुमक्की में पुम में धोप, धोप कौन होते हैं, जनन चम नर, कौन सा एक विलुप हाथी के गज दंत की रूँ में बदलता है, दूसरा किंतक, डार्विन फिचिंज, कपेयों किस समुग के लिए पक्चियों के लिए, किस योगों बिब्रत पिकार का परिशंचन, तंत है, कोक्रोच और सिल्वर, कौन कीट नहीं है, मकडी, बिलुपन की कगार पर सरवाधिक संकतवपन, इसी यह का सीस भर पक्चि कौन सा है, डोल, डोल, विबिन जातियों के एक सीटू संरक्चन के लिए कौन सा उद्दिष्ट है, जरम फिलाजम बैंक, बाया महाधमनी चापकिस में दिखाई देता है, इस्तन पाई में, मानो सर में भोजन का रखते द्वारा, और सोरन कहां सरवाधिक होता है, चोटी आत में, चोटी आत में, ठीक है, आंगे बात करते हैं, फुरोटीन का पाचन कहां से फ्यारव होता है, उदर से, आमासे द्वारा इस्तिरावित रस भोजन को आसानी से पचा लेते हैं, लेकिन आमास की दिवाएं सेलिसमा की द्वारा सुरक्षित रहती है फच्छी हुए भोजन में मौझूद बेसली पदाथ खांग चूसन कौन सा करता है यक्रत पैपसिन क्या है एंजायम पैपसिन किसको बदल देता है प्रोटीन को पॉली पॉली पेटाइड में पाचन की यह में पोटीन को क्या द्वारा पैदा किया जाती है यक्रत में फित्त कहां जमा होता है फित्त राशा मैं पित्त का प्रम कार क्या है वासा कॉस्टांगा कi संबनी कि सा हेदय से किनकी भीतियां भीतियों पर रक्त द्वारण डाले गए दवाप को रक्तदाब कहते हैं धमनी सोते हुए सोते समय रक्तदाब में क्या परिवातन होता है घटता है रोधे दरपाब मापत्य अन्त है इस प्रेवों मैनो मीटर जार्विक सेवन क्या है किंते महिदे जार्विक सेवन किंते महिदे रहे है ठीक है इतार रहत पेसमेकर भारतिय मोल के विग्यानिक विवेश क्रेड़ी ने बिना तार का इसका पहला पेसमेकर तैयार किया जिसका आकार फारंपरे पेसमेकर की तुल्ला में दस गुना चोटा है नेनो सिस्टम नामक इस तार रहत पेसमेकर की को जांग के उपरी हिस्से के पास इस्तित रक्त वाहिनी के जरिये सरीर के अंदर डाला जाता है फिर इससे धीरे दिदे हिदय में पहुंचा दिया जाता है इस पेकम पेसमेकर को पित्याय रोपित करने के लिए सरजरी की आवाज की संग के से सम्मझ देते हिदय से मनुस के सरीर में हिदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है जीरू दिसमलो आठ सेकंड स्वस्त मनुस में पिती मिनिट हिदय स्पंदन कितनी बार होती है बातरवार मानुसरीर में कितने कोश्टक है चार नाड़ी दर कहां से मापी जाती है दहमनी से स्वस्त मनुस का रक्तचाप कितना होता है सिस्टालिक बादाई एस्टालिक 120 से mm से 80 mm दौर लगाते समय मनुस के रक्तचाप में क्या परिवतन होता है बढ़ जाता है सामान जीवनकाल में मनुस का हिदय लगवक इतनी बार धड़कता है दो अरब मानुसरीर में हिदय किसकी तरह काय करता है पंपिंग इस्टेशन की तरह सरीर की विसालतन धमनी कौन सी है एरोटा सरीर के बजन की साथ पी तीसत की तरीम एक बईस्त में रक्त औसत आहतन कितना होता है पांज से चे लिटर माना और रुधिर का पीयेच मान क्या है 7.4 माना और रुधिर बैंक का का कार कौन करता है तिल्ली या पीलया इस्पिलीन मानो रक्त प्लाजिमा में प्यापानी की 35 मात्रा कितनी विन्नत आ होती है 80 से 82 रक्त में पाया जाने वाली धातु है लोहा रक्त का सुद्धी करण कहां होता है किड़नी में मानो शरीर में खून के सुद्धी करण की पिक्रिया को क्या कहते है डायलेसिस गरवास है, मैं शिसू के विकास की, जानकारी ही, तु किसका पयूप करते हैं, अल्टा शांट, भूण के विकास के लिए कि संग के द्वारा खाद की पूर्टी की जाती है, बीजान नजसन, मुक्टे दूरा लेने वाले गरब निरु तक गोलियःक इसका निरोथ करती है आंगे बात करती है नि शेयरशन वाहिद और विकास आंतरेक होता है मनुस में गरब काल कितना होता है? 9 महीं न, याने की 200 सीदन इसथ्रियों को नस्वन्दी को क्या कहा जाता है? ट्यू बेक्टोमी पुरोस की नत्वंदी को क्या कहते हैं वेसेक्टोमी ट्यू बेक्टोमी और वेसेक्टोमी पित्थम परक्नक लिए सिसू का नाम क्या है लुईज एम्नियो सेंटोसिस तरीका क्या कहते हैं इनमें से कौन अंतासरावी गरंथी नहीं है यक्रत मानौ शरीर की किस गरंथी को मास्टर गरंथी कहा जाता है पियूस के मानवसरी के सबसे छोटी गरंथी कौन से पिट्टी उट्री मानवसरी के सबसे मत्पूर गरंथी कौन से पिट्टी उट्री पिट्टी उट्री गरंथी कहां इस्तित है मस्तिस्क में कहां मस्तिस्क में आँगे बात करते हैं, गाय और भेंसों के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है, ऑक्सी टोसिन की, थायरोईड ग्रंती से थायरोक्सिन शरावित करने के लिए उत्यजित करने वाला अंता सरावित हार्मोन कौन सा है, टी-एस-एच, कि किस ग्नती के अत्यधिक हर्मोन सराह से शरीर पर क्या प्रवापड पड़ता है ? शरीर का अनसंटुलन विकास आयवडीन कि कमी से होने बाला रोभ गलकंड में किस ग्रंती की अब बिध्धी होती है ? थायरोईड ग्रंती की किसकी कुसंकिरिया की कारण मानोसरी में मिक्सी डीमा होता है आउटी ग्रंती किसको अंतासरावी तंत का पेशमेकर कहा जाता है थायाई रोक्सिन पीनियल ग्रंती कहा इस्तित होती है मस्तिस्क में किस हारमोन में आयोडीन होता है थायरोक्सिन कौन सी एक अंतासरावी ग्रंथियां फ्यूस ग्रंथी से सुतंत कार करती है परावट टू सरीव में सबसे बड़ी अंतासरावी ग्रंथी कौन है आउट टू थायराइड कौन सी ग्रंथी आसुक स्तरावित करती है लेक्रीमल कौन सी ग्रंती विद्धावस्ता में लुप्त हो जाती है थाइमस नर्ग लेंगिक हार्मोन कुन सा है टेस्टो टीरोन इस्तरी लेंग हार्मोन के नाम बताईए इस्टोजेन, फ्रोजिस्टोन तथा रिलेक्षिन इस्टोजेन का स्राव किसके द्वारा होता है ग्रेव, फियन, फोटी काउं द्वारा ठीक, आगे बाद करते है कौन हार्मोन लडो उडो हार्मोन कहलाता है एडे, एडी ने लीन, मगरमच किस बरक का जीव है सरी सिफ बरक का मगरमच के एडाय में कितने कोष्ट होते है चार कौन से स्थंधारी वच्चे को जनम नहीं देते एकेडी ना फ्लेटी पंप फाइल एरिया किसके द्वारा होग फैलता है मच्छर द्वारा काला जार रो किसके द्वारा फैलता है सेंड फिलाई या बालू मक्की सरदी दुखाम किस विशाणू द्वारा फैलता है राइनो वाइरिस चिकन पॉस के पॉक्स किसके द्वारा होता है वेरिसेला वाइरस विरोईड की कोच किसने गी थी टीओ डाइनर प्रोट पोटे टोस्पिंडल टीओवर नामक रोग किसके द्वारा फैलता है विरोईड प्रोटॉंज क्या है इसकी कोच किसने गी थे प्रोट्इंग के बने एकरड़ है प्रोटीन के जिने सरब्सक्तम प्रोव सीनर ने देखा था फियोन्स के द्वारा भेडू तत्था बक्रेयों में कौन सा रोग फेलता है ? सकेपी रोग मानों में कुरू रोग किस द्वारा फेलता है ? फियोन्स द्वारा उंट अपने कुबर का उपयों किस काम के लिए करता है ? मरू भूमी की वालगू में चलने ते समय सरीर का संतुलन बनाय रखने के लिए मनोस सेलुलोज को नहीं पचा सकता है जबकि गाय पचा सकती है क्योंकि गाय की यहार नली में ऐसे जीवान होते हैं जो सेलुलोज को पचा सकते हैं ठीक है तो यह था हमारा 17 चैप्टर जन्तु जगत का वर्गी करण ठीक है और ठारवे में देखेंगे हम लोग मानोस सरीर क्रिया विज्ञान तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जनरेल सैंस के बारे में जिसमें देख रहे हैं हम लोग जीर विज्ञान ठीक बायलोजी तो हम लोग पिछले 17 चैप्टर खतम कर चुके ठीक है 17 चैप्टर था जन्तु जगत का वर्गी करण ठीक बात करते हैं हम लोग मानोस सरीर क्रिया विज्ञान आपको फिरते बता दें यह सभी लेक्चर जितने 17 खतम कर दिये यह जनरेल साइंस फिले लिश्ट में जो कुल कितनी हड्डियां होती है मनुस में कुल कितनी हड्डियों होती है 206 नवजास सिसुमों में हड्डियों की संख्या लगवक्त नहीं होती है 300 मनुस की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है 8 मनुस सरीर में पसलियों के कितने जोड़े होती है तो याद रखना बार ह सरीर की सरवादिक फिर्वल अस्थी कहां पाई जाती है जबडे में मानौ सरीर की सबसे छोटी हटी कौन सी है इस्टेफिस मानौ सरीर की सबसे लंबी अस्थी कौन सी है फीमर हिूमरस अस्थी कहां पाई जाती है उपरी बुजा में मन उसके सरीर में पैर की हड़ी करसी होती है खोकली टीबिया इस्टेपीस वा फिबूला नामक हड़ीयां कहां पाई जाती है टांग में माना उसरीर के किसंग को हड़ी सबसे लंबी होती है जांग की दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत कौन से है केल्सियम, मेगनिसियम विद्धा वस्था में मनोस की हट्डियां क्यों कमजोर हो जाती है केल्सियम की कमी से अस्ती में कौन सा लवड सरवादिक मात्रा में होता है केल्सियम, फॉस्फेट मानो मस्तस्त में कौन सा एक भाग निर्गरड और उल्टी का नेमन के अंदे मेडूला और अवलागेटा अवलोंगेटा ठीक आँगे बात करते हैं किसकी उत्पत्री यक्रत का कार है यूरिया अस्तियों और पेसियों को आपस में कौन जोड़ता है टेंडन मनुस के जीवन काल में कितने दात दो बार विक्सित होते हैं 20 मानुस फरीज में पाचन अधिकांस तबाक किस अंग में होता है छोटी यात में मनुस में पाचन के लिए प्यारम होती है मुक से मानुस की पाचन नली लगबक कितने फिट लंबी होती है 32 मुख में मंड इस्टाइज का सरक्रा में पाचन किसके द्वारा होता है टाइलीन सरील के लिए इन्जाइब आवस्यक होते हैं क्योंकि ये जैवरसाइनिक क्रियाओं के उत्फिरक है अगला है दुख्द प्रोटीन को बचाने वाला इन्जाइब कुन सा है रेनन अधिक तम पोसक्त रक्त में कहां से अवस्यक किये जाते हैं छोटी आँच से लार में कौन सा इन्जाइब पाए जाता है टाइलीन फेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खासावस्यकता होती इन्जाइम्स की लार किसके पाचन में सायक है फाईवर मानों की आमसे में अम्ल एक्सुत पन हुता है जो भोजन के पाचन में सायक होता है हईडोकलोरिकम्ल बाशन में हार्मोन में से कौन सा रक्त कलसियम और फॉस्पीट को वीने ये इमित करता है परावाटू हार्मोन पयराथायरॉयड अंगला है, मानो सरीर में किस अंग में सुक्राणू डिम में को निशिचित करता है डिम वाहनी नली में रक्त लाल रंग किसके कारण होता है हीमो गलोविन हीमो गलोविन में क्या होता है लोहा सरी में हीमो गलोविन का क्या कार है ऑक्सीजन का परिवाह हीमोगलोविन किसका महत्पून घटक है आरवीशल का किसकी साहता से रक्ट द्वारा औक्सिजन ले जाती है लोहित कोश्का है मानो सरीर के अंदर नलिकाओं नलिकाओं में रक्त का मुक्त प्रवा होता है किस रसाइन की उपस्तिती में नलिकाओं में प्रभावित रख्त का धब्बा नहीं जमता हेफेरिन मानाव सरीर के भीतर खून किसकी उपस्तिती के कारण नहीं जमता हेफेरिन रोधिर पिलाजमा में किसके द्वारा एंटी बॉडी निर्मित होती है लिंफो साइटре लाल रक्त कढ़िका हैं किस नाप से जाने जाती हैं इस तो साइट लाल रक्त कढ़िकाओं कहां उत्पन होती हैं अस्थी मज्जा हैं किसको रवी march सीग का कविश्थान कहा जाता है तीलिया मनुस की लाल रक्त कोश्काओं का जीवन काल कितना होता है 120 दिन आंगे बात करते हैं आ रूप अप रूपांतरण की पिक्किलिया के द्वारां क्या होता है रक्त या लस्क्या तंत से कैंसर कोश्काओं दूसरे इस्थान या अंगों तक फैलती है डिने की किस विश्ष्टा ने उसे पीडी धर पीडी अनुवानसिक की सूचना संग्राइक करने और प्रेशन करने के लिए आदूतिये रूप से उपयोक्त बनाया है दूरज्जुक की पूरता की पूरकता अंगला है हीमोफीलिया के कारण किस विकार का विकार उपन होता है रक्त का इसकंदन ना होना उच्च उन्न तांस पर मानों सरीर में आरवीसी की संख्या में क्या अंतर होता है आरवीसी की संख्या बढ़ेगी सफेद रक्त कड़का WC का मुख कार क्या है रोख, पिती, रोधक, चमता, धारन करना मनुस्त के रक्त में सवेद रक्त रुधिकाओं कि कौन सी किस्म अधिक होती है न्यूट्रो फिल्म न्यूट्रो फिल्म जब कोई बाहरी पदार्ट मानौस रोधिर फिर्णाली में तुर्विष्ट होता है तो फिती की रिया कौन प्यारम करता है WC रक्त समूग की पुझ करता कौन है लेंडिस्टीनर आरेट्ट्रो फेक्टर का पता कुस ने लगा है किस रोधिर बर्ग में एंटिवोडी नहीं पाये जाते है याद रखिए A-B में किस बर्ग में दोनों एंटिवोडी पाये जाते है O में किस रोधिर बर्ग में कोई एंटिजन नहीं पाये जाते है याद रखिए एंटिजन O में नहीं पाये जाते है मानों सरीर में पित्ती रख्षी कि निर्बान को कौन सा पदात बढ़ावा देता है? एंटीजन, पितीजन, ठीक है? आगए बात करते हैं रोधिर कि चारों बरगों के साथ एंटीवाडी का बित्रण यह रोधिर बरग है, यह एंटीजन है, एंटीवाडी है तो भारती है समाज, ठीक, रोधिर बरग ए, इसमें केवल एंटीजन पाये जाएगा वो एंटीवाडी भी पाये जाएगा, ठीक और कितने परसेंट भारती समाज है? 33.50% फिर है रोधिर बरग बी, इसमें केवल बी एंटीजन पाये जाएगा antibody A पाया जाएगा 34.50 पितीस थे हैं फिर है A B बरग तो इसमें NT ब जन दोनों पाया जाएगे A B लेकिन कोई antibody नहीं पाया जाएगा 7.50 पितीस ओ, कोई antibody नहीं पाया जाएगा antibody A B दोनों पाया जाएगे 34.50 ठीम अब बात करते हैं कौन सा रक्त समूव सरव ग्राही है तो एवी एवी रक्त वर्ग वाले व्यक्ति को सारवित्तिक आदाता कहा जाता है क्योंकि उसके रक्त में पिती पिंड का अभा होता है कौन सा रक्त सरव सारवित्तिक दाता होता है तो याद रखिए वो यदि किसी पुरोस्त का रक्तवर्ग एवी हो महला का रक्तवर्ग ओ हो तो संतानों में कौन सा रक्तवर्ग ओ पस्तुत नहीं हो सकता है ओ यदि एक पिता का रक्तवर यह है और माता का रक्तवर ओ तो बताईए उसके पुत्त का कौन सा रक्तवर हो सकता है कोई बीव पिरकार के रुधिर बाला व्यक्ति किसी आकस्मिक संकट में किस पिकार के रुधिर वाले व्यक्ति को रुधिर दान कर सकता है तो याद रखे एवी और पी एंटिवाडी का मुखकार किसके विरोध होता है संक मढ़ के आरेज फेक्टर का नाम किससे सम्बंदित है बंदर से याद रखे एग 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 मानवसरी सम्बंदी कुछ मत्पूंडतत सबसे बड़ी अंतरासरावी ग्रंथी है थाईरॉइड ग सबसे बड़ी धमनी एब्टमीनल ए और्ट शबसे बड़ी सिर्ण इंफिरियर वेना केवा सबसे लंबी तंतीका सियार्टिक सबसे बड़ी फेसी हैं गिलूटियस मैक्सिसस सबसे छोटी फेसी इस्टेफड प्याइश कि ने सबसे बड़ा स्वेत रख्तकर मोनुसाइट सबसे अधिक पुनरुद्धन चम्ता यक्रत कोष्का सबसे कम पुनरुद्धन चम्ता मस्तिस कोष्का सबसे बढ़ांग तुचा सबसे बैस्तंग हिदय सबसे पतली तुचा कंजिक टीवा संपूर सरीर में रख्त का अपायतन पांस से चलीटर सामान रख्त चाप 120-80 mmHg लाल रख्त कड़काओं की संख्या पुरसों में 5-5.5 million cubic meter महलाओं में 4.5-5 million cubic meter लाल रख्त कड़काओं का जीवन कालक्त होता है 120 सुएद रख्त कड़काओं की बात करें तो इस सामान नता इनका काउंट रहता है 5000-10,000 cubic meter सुएद रख्त कड़काओं का जीवन काल रहता है 2-5 दिन DLC बेसोफिल यह रहती है 0.5 एक दस लव जीरो पिती सद एस सीनोफिल यह एक दसम लव जीरो पिती सद से 3 पिती सद मोनोसाइड 3-8 पिती सद नीट्रोफिल फिल्स 40-70 पिती सद लिंफोसाइड 20-25 पिती सद रख्त फिलेटलिस्ट काउंट्स तो याद रखिए यह रहती है दो लाग से चाल लाग पिती क्यूवी मीटर हीमोगले में पुरुस में होता है 14-16 ग्राम पिती 100 सीशी महला में 12-14 ग्राम पिती सीशी सामन सरीर का तामान अंठाउनवेद असमलोग चार डिगरी फॉरन हाइड दंत वैस्क में 32 बच्चों में 20 मर्स्तिस्क का भार 1400 ग्राम क्रेणियल इरा तंतिका की संख्या 11 जोडी स्पाइनल तंतिका की संख्या 31 जोडी सामान हिदेदर 72-75 पिती मिनिट सामन नाडी दर 72 मीटर 72 पिती मिनिट गेस्टिक जूस का पियच मान एक दसमलोग चार पित्च मुद्ध का पियच मान 6 रक्त का पियच मान 7.35 पिंक्याटिक जूस का पियच मान 8.5 शरीर में कुछ कुल अस्तियों की संख्या 206 शरीर में कुल फेसियों की संख्या 649 शरीर में कुल भार जल कास्षा 65 पिती सथ आरेच तक्त कि अमसार कौन सी जोड़ी विभाय के लिए उप्यक्त नहीं है आरेच फ्यक्टर आरेच पिलस पुरुस तथा आरेच आरेच माइनस संतानों की भूड़ी ये अवस्था में माता की गिर्वासय के अंदर ही रक्त का धक्का बनने सिमित्ती हो जाती इस रोको इत्थो विलाश्टो सिस फीटेडलिस का इसका क्या कारण है इता का आरेच पिलस तथा माता का आरेच माइनस मस्तिस्क की किस भाग में मूख लगने हैं वह भोजन से त्रिप्ती की अनुबूती कराने की केंदर इस्थित होते हैं हाइपो थेलिमस मानव मस्तक में बुद्धी का केंदर होता है सेरेविम सेरेविम किसे संबन देते हैं मस्तिस्क किसे मानुष के मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग कुन सा है प्रव मस्तिस्क मानव सरीर में किन कोश्काओं में सबसे कम पुनर यूजन सक्ति होती मस्तिस कोश्काय में आंगे बात करते हैं तंतिका तंति की लगुत्तम सरशनात्मक ततना सरीर क्रियात्मक एक आई कौन सी है नीरोन मनोसरी की सबसे बड़ी है कोश्का कौन सी है तंतिका कोश्का मनोस में मेरुधंड से कितनी जोड़ी तंतिका निकलती है 31. पितिवस पिक्रियाओं का नियंतर क्यंद कहां पर है? कसेरूख रज्युख में स्वसंग की क्रिया कहां संपन होती है? माइट्रो का इंडिया में मनोस में स्वासुच्वाद में बाहर निकली ली बायू को टू की मात्रा कितनी होती है? 37. गिलुपोच के पूर्ण ऑक्सी करन के फल सुरूप कितने अडू ATP का निर्माण होता है? 38. मनोस एक में में कितनी वार सास लेता है? 16-18 वार बोजन का रोम में परिवातन, ओर्जा के रोम में परिवातन कोश का कि किस भाग में होता है? माइट्रो का इंडिया ओक्सीजन की उपस्तिती में सुक्रोज, CO2 एवं जल में उड़जा, निर्मुक्त होने के कारण पूर रूप आंत्रन होने को क्या कहते है? वायू सुसन हमारी छोड़ीवी सास की हवा में CO2 की मात्रा कितनी पितिसत होती है? 4 पितिसत कैफ से चेक में किसका संसलेशन होता है? पाई रूविक अमलका, अनौक्सी सुसन का अंत्रे मुदफात क्या है? लेक्टिक अमलका मनुस्त में सरीर, मनुस्त के सरीर में मुक्र, नाइट्रोजनी, औसिस्ट कौन सा है? यूरिया इस थंधारी यूरिया किस्व में बनाते हैं? एक क्रत लीवर हैं मानौसरी में सबसे छोटी अंत्रासरवी गिंती कौन सी है? आउटु ग्रेंती मनुस्त रुदेर कहां चंता है? बोमें, संपुट में मूत का पीला रंग की मौझूदगे की कारण होदा? इउरो क्रॉण गुर्दे की कारयात्मक यूनिट हो कौन सी है? नेफ्रोण किंतिम गुर्दे की सिदान पर करते हैं? डायलेसिस मानौसरीर में यूरिया की अधिक्तम मात्रा किस्व में पाई जाती है? मूत में अपयों किस अंग की किरिया को फूर करने के लिए होता है? बिरक्क सोईदन किसके लिए महत्पून? सरीर के ताबमान को बेने नियमतित करने के लिए मानाव बिट्क अस्मरी में पाया जाने वाला प्रमुक रसानी के विए कौन सा है? कैल्सियम ऑक्सलेट हैनले का लूप कार किस से संबन्दी थे? उसरजन तंत से सामनतन निसेचन कहां होता है? गरभासर में गरभासर में विक्सित हो रहे भूड को किस सर्रचना द्वारा पोसन मिलता है? फिले सेंटा द्वारा गरभासर में मानव भूड किस द्रब में तैलता है? अमनी याटिक द्रब में दो यगमों के सैयोजन को क्या कहते है? निसेचन मानव सरीर में रक्त चाप कहां नियंतित होता है? अधीवेक ग्रंती से कीवन रक्चक हर्मुन किस ग्रंती से स्रावित होता है? एडिनल मानवसरी की कौन सी गरंती एक साथ अंतरा स्रावी तथां बाहस त्रावी दोनों की तरह काय करती है तो याद रखी अगना से इंसुलीन क्या है? हार्मोन किस कोश्किया से इंसुलीन स्रावित होता है? बीटा कोश्किया इंसूलीन कहां उत्पादित होता है फैंट की रियाज में इंसूलीन की कुछ किस न की वेंटिंग बवेश्ट ने लेंगरहेंस की दीवी कायें जो इंसूलीन का सिराव करती हैं कहां इस्तित होती है अगना से में मनुस के सरीर में पेसियों की संकुल संख्यक तरी है 649 किसी किसकी पेसियों में सौप इस्पंदन का गुड़ पाया जाता है है किस अमले के मास पेसियों में जमा होने के कारण मनुस को ठकान महसूस होती है लेक्टिक अमला मनुसरीर के अंगों में अंगों से कॉर्णिया किसका भाग है आंक का नेतदान में आंक का कौन सा भाग प्य इंतर्ण के संगद्वारा होता है आईरस आईरिस आप बात करते हैं आध्वनिक चिकित्सा से संबंदित विज्ञानिक और उनके अविस्कारक ठीक है रक्त परिसंचन यह विलियम भारवे हैं इसके अविस्कारक बैक्टिरिया जीवाडू लिवन भॉक हैं टीका लगाना एडवक जैनर इस्ठित इस्ठित इसको लैनिल लैनक किलोरो फ्लोरो निश्चे तक तिसके हैं जैंस सेंपशन रैविट टीका लुाश्चर कूष्च रोगानदू हैंसन हैजा के रोगानदू रोबाट को च तपदिक के रोगादू रोबाट को मलेरिया के रोगांडू चाल्स लावे रान लिप्थिरिया के रोगांडू किलेवस बजरनिक एस्पीन डेजर विश्नु बिज्ञान विशाणू बिज्ञान इवानोस्की बजरनिक बजरनिक विटामिन एफजी हाफकिन्स स्रेव डीटी पॉल्मुलर रह कारक्ट लेंडिस्टीनर स्टेप्टोमाइशन सेल्मन वाक्समें लस्दी हाफमें किड्नी मशीन कॉल्प किलोरोमाइश सीटिसन स्टीन वर्कोल्डर री वाइशन डग्गर रिसर्फीन जल वकील ओपैन हार्ट सर्जरी वाल्टन लिले हल हाइड्रोपूबिया चिक्षा लुपाश्चर होमोपैथी चिक्षा हैनीमेन पोलियो चित्टिंग का जॉनस सॉल्क फोलियो ड्रॉप एलवर्ड शेविन गरप निरोदा गोलियां पैनकस यदैपित्ती रोबन सल एक किष्चियन वनार्ड पित्थम परक्नली सिसू इस्टेप्टो एडवर्ड्स कैंसर के जीन सेप्टिक सरजरी लेश्टर किलोरो क्वीन कुनेन रेवी कालाजार की चिक्षा युएस ब्रमाचारी जैनेटिक कोड हर्गोविंद खुराना टैरा माइशन फैनले टाइफाइड के जीमाडू रोबर्थ डाइविटी चिक्षा बेटिंग पीत बुखार की चिक्षा ठीड ठीड प्रेफ फिलेग वपेचिस चिक्षा किता जातो वीसी जी का टीका इवरेन कालमेट वेरी वेरी रोग चिक्षा आईजैन आईजक मियन मलेरिया फरीजीवी रोनालो रोस रक्त परीवरतन काल लेंडिस्टी नर विटामिन ए मैकूलन याद रखना मैकूलन पू विटामिन भी मैकूलन विटामिन सी तो योक्ट होल कट विटामिन डी हाफ किंग्स सेफलेस की चिक्षा पॉल एरेग ठीफ है याद रखिए आंगे बात करते हैं आग के किस वाग पर बस्तू का पितिमन बनता है रेटीना मानौ सरीर में उपस्तित रेटीमा आम है रंगों में विवेत के लिए क्या उपस्तित होते हैं कौन्स आईरिस का क्या कार है पुतली के आकार को नेंतित करना हिदय किस से बंचित है एकचिक फेशी से मनुस में तुचा किस स्थान पर सबसे दिख मोटी होती है तलूए पर मानो तुचा को रंग देने वाले वरड़क कौन सार मैलानीन तुचा की उपरी सतय क्या कहलाती है एफीर दर्मिस कौन सा पदात मानो सरीर में सबसे कठोर होता है दंत वल्क कसे रूप जन्तू के सरीर का सरवादी कठोर भग क्या है एन्ने मिल मानो सरीर का कौन सा अंग पुनोर भावन कूपधरसित करता है यक्रत मानुस्री का कौन सा अंग पित्यार उपन नहीं किया जा सकता मस्तिस्क मनुस्को के आसु में कौन सा इंजायम होता है जिससे जीवाणु में लाइसो जायम किसी प्राणी के सरीर के समस्त भार का दिकांस पाक क्या होता है जल मानुस्रीर में अनविगार एमिनु अमलोग की संख्या क्या है 20 मायोगिलोविन में कौन सी धात हुए तामबा अब बात करते हैं फिर मुक्ष चिकित्सिये उपकरणों के बारे इलेक्टो कार्डियोग्राफ ECG हिदय की संकुचन वाफिसार की समय उसमें उत्पन विद्धुद वाहकबल को मापना हिदय में किसी अनविकार की विकार का पता लगाना इलेक्टो कार्डियोग्राफ होता है एलेक्ट्रोक एनसी फिलोग्राफ मस्तस्क में होने वाले विद्धवत क्रियाओं को निरूपित करना तर्था मस्तस्क सम्मंदी रोगों का निरूपन करना थ्रह ओटो एनालाइजर विविन जैव रसानिक तत्तों जैसे गिलुकोज, इूरिया, कॉलिस्टोल आधी की जाच करना सीटी स्केन कंप्यूटेट टॉमोग्राफिक संपूर सरीर के किसी भाग में आसमाननिता या विक्रिती का पता लगाना सरीर के किसी भी यंग का एक्सरे लेकर कंप्यूटर में विसलेशन करना ठीक है फिर है फेसमेकर फेसमेकर हिदय की गति कम हो जाने पर उसे सामानिस्तिती में लाने ही तुप वियुक्त उपकरन है आगे बात करते हैं एक बैस्क मनुस्त के लिए सामान हीमोगुलिम मात्रा 100 मिलीमीटर में कितनी होती है 14.5 ग्राउंड मानोशरी का सामान तामान क्या है 36 डिग्री सेल 36 देसमलो 9 डिग्री सेल्सियर किसी सारीरिक फिक्रम से फ्रो थ्रो मिन का संबंद है रक्त जमाव कन्रा किसे जोड़ता है फेसी को हट्टी से याद रखिए मानोशरी में कौन सी ग्रंथी ऐसी है जिसका संबंद सरीक की उत्यजिना से है याद रखी अधिवेक के ग्रंथी आदमी के कंट के किस भाग को आउटू उदर्थ एडम्स एफल कहा जाता है थाइरोइड उपास्थी को मानो का मस्तस्क लगवग कितने ग्राम का होता है मुक्स्ता किसकी उपस्तिती के कारण मानो शरीर उच्च वाईवंड लिए दाप के अंतरगत भी बिना कुछला रहता है कोशिकाओं में तरल आग के रेटीना की परंपरागत कैमरा के किस भाग से तुलना की जाज सकती है रक्त जमने में किस्तत की मुक्रूम क्या होती है कैल्सियम मनोस्व में सामान निरन रोधिर सरक्राफिती 100 मिली में में रोधिर कितनी होती है 80-100 मिलीग्राम अधिक मुचाई पर मानो शरीर में ला रक्त कड़काओं की पर क्या असर पड़ता है याद रखिए संक्या में बढ़ जाती है मानो रोधिर में कॉलिस्ट्रॉल का सामन इस्तर होता है 140-180 मिलिग्राम यदि किसी पर उसकी रोधिर भाहिकाँ कि तिज्या कम हो जाती हो तो उसका रक्तदाव पर क्या असर पढ़ेगा बढ़ेगा मानो शरीर की किस अंग में लसी क्या कोश्काएं बनती हैं दीड अस्ती में मधु सूधनी अंतरस्तराव क्या है गिलाइको लेपिड अब बात कर लेते हैं कुछ स्वास्त संबंदी कुछ महत्पून दिवस मनाया जाते हैं 30 जन्वरी को क्या मनाया जाता है कुष्ट निवारक दिवस मनाया जाते है 28 फरवरी को राष्टी विग्यान दिवस मनाया जाते है 21 मार्च को 201 दिवस मनाया जाते है याद रखेंगे, 7 अपरेल को विस स्वास्त दिवस मनाए जाते हैं, 22 अपरेल को फितवी दिवस मनाए जाते हैं, 31 मई को तमाकू विहीन दिवस मनाए जाते हैं, 5 जून को विस पर्याबन दिवस मनाए जाते हैं, 27 जून को विस मधूमे दिवस मनाए जाते हैं, 11 जुलाई क विस जन्ज संख्या दिवस मनाय जाता है, वीस अगस्त मलेरिया दिवस, 16 सेप्टमबर विस ओजोन दिवस, 1 अक्टूबर रखते दान दिवस, 7 नमंबर विस कैंसर जाक फूपता दिवस, 10 धिसंबर विस एर्ष दिवस, 29 दिसंबर अंतराष्टी है जे विवित्ता दिवस ठीच है एक कुछ महत्पून दिवस से याद रखिए अब बात करते हैं हम लोग चेकित साव विज्ञान से सम्मंदित व्यसेयों के युगदान के लिए नोबल पुरुस्का 2015 की बात करते हैं विलियम सी केमबिल तो याद रुकिए इनका कोई मतलब अगर आपको मतलब पढ़ना है तो पढ़ लेना लेकिन ज्यांदा महत्पून नहीं है क्योंकि इसलिए क्योंकि अभी 2018-2019 का मैंसे मतलब जो अभी है उन्हीं से पूंचा जाएगा याद रखिए तो यह कोई ज्यानदा मत्पून नहीं है नए जो नोबल पुराई आते हैं चेकित्सा के छित में दिये जाते हैं उन्हीं के बारे में ज्यानदा पूंचा जाता है आगे बात करते पूंचा कोन की लेखाकों के बारे में मत्मोन पूस्ता कोन की लेखक तो पूस्तक है एएं एस अफ दा फ्रेंसिपल स औप पूलेशन मालतस ने दिये जैने टिक्स एंड ऑरिजिन ऑफ इस्पीसिज टी डॉप जिने इसकी ने दिये माइक्रोगिः ग्राफिया प्रेसिफल ओफ बाइवलोजी हरवार्ट स्पेंसर ने दिए प्रेसिफल ओफ जियोलोजी चार्ल्स लेल ने दिए साइलेंट स्पिंग रसेल कारसेन ने लिखिये शिष्टेमा नेच्टुरी केरूलस लीनियस ने दिए अंगे बात करते हैं गर्भासर के लिए विकल्फिक सब्द क्या है यूटेरस हीमो गिलोविंग की अधिक्तम बंदलता होती है ओक्सीजन के लिए कौन सी ग्रंथी सेक्स हार्मोन स्राव करती है एडिनल ग्रंथी कौन सांग वसा का भजन बंजन कर कॉलिस्टॉल उपन करता है या क्रत इई जी का पयोग किसकी गतिविदी दर्च करने के लिए करते है मर्श्टिस कोगी यदि माता-पिता मेंसे एक का रुदुरबर्ग यह है और दूसरी का ओ है तो इस बच्चे का संभावित रुदुरबर्ग होगा यह भी किस एक गी में पसलियों की संक्या सबसे अधिक होती है मानों में कि मानों में याद रखिए जिस तन पाई में स्वेद ग्रंथिया मूलता किसे संबन देते हैं ताप नियुम से मानों सुरित रक्ति खड़ों का व्यास कितना होता है 0.007 mm जब बेक कार करना बंद कर दे तो कौन सा पदार जमा होता है रक्त में नत जनित आउस्ष्ट पद होता है घट जाता है कि मानों सरीर में कुछ कौन सी सरचना में सलंगन होगा बेह दांत ठीक है याद रखिए तो हम लोग अभी तक कितने चेप्टर खितम कर चुके अठारे चेप्टर खितम कुछ चुके अंगला चेप्टर है हमारा भोजन एवं हे लो दोस्तों तो चली है हम जन्यनर स्फ देख रहे थी उसमें बात कर रहे थे हम लोग जी यां चेपन कर चुके अठारे चेप्टर खितम कर चुके है कि 28 डवर चेप्टर था हमारा मानों सरीर्व क्रिया विक्यान अब 19 चेप्टर में हम लोग बात करते हैं भोजन एवं पोस्ण के बारे हैं आपको बता दें कि इन सभी जितने लेक्चर हम लोग और क्या है तो कारव हाइडेट कौन सा पतायत मानो शरीर में इनन का काम करता है कारव हाइडेट कैपसूल का औरन किसका बनता है इस्टार्च का सेहद कप्रमो कटक कौन सा है फैक्टोच कौन सी सरक्रा ततका लुजा प्युधान करती है ग्लुकोच अगया में मुकता क्या होते हैं कर २ में सरवाधिक में जाना भूंगिट करता है कर माना सरी में को सच्छा करन काहा होता है घ्लाइकोजयर्में एक लेक Palata को किस से जल्दी और जाना भूज आ Kindernेक कार्वो हाइड्रेट को लंबे समय तक कठोर सरीड कार्व की बश्चाद मासफ पीजियों में थाकान अनुबाव का क्या कारण है ग्लूकोज का आउच है रक्त ग्लूकोज इस तर्व सामन तक किसमें ब्यक्त किया जाता है भाग पिती मिलियन में ठीक है आंगे बात करते हैं प्रोटीन बनाने के लिए कितने अमीनों आवस्चक होते हैं तो याद रखिए 20 शरीर में उत्कों का निर्माड किससे होता है प्रोटीन से प्रोटीन को मुख्यता क्या माना जाता है शरीर का निर्माड करने वाला Egine Mool-Rofs क्या है प्रोटीन जैसे इस सिस्टम में रसायनक क्रिया को तेज करने में अपतरदाई पतार कौन सा है इंज्याइम Alpha keratin नामक प्रोटीन कहां उपस्थित होता है तुछ्चा में उपस्थित रहता है सोयावीन में प्रोटीन का पितीसद कितना होता है? व्यारिस पितीसद किस प्रोटीन का सबसे अधिक सिरोध पाय जाता है? किस में? सोयावीन में साकाहारी अधिक्तम प्रोटीन किस से प्राप्त करते है? दालों से मानो सरीर में वसा कहां जमा होती है? वसा उतक में मानो सरीर में तुचा तल के नीचे बिद्धिमान वसा किसके विरोध और उतक का काम करती है सरीर की उसमा कच्छ है उंट बिना पानी के कुछ दिनों तक मरो उस्तल में रहता है ऐसा हुआ कैसे याद रुके अपने कूबर में जमा की गई चिकनाई का प्योग करके ठीव भोजन से किससे किती ग्राम सरवादी कूज्या प्राप होती है भोजन में मैंसे किससे पिती ग्राम सरवादी कूज्या प्राप होती है बसा से विटामीन सब्सक्राइब किसने पिती बादित की अभगने किसे रख्षात्मक पदात कहा जाता है विटामिन को गाजर किस विटामिन का समर्द सुरूत है विटामिन एका मानौस्तरीर में विटामिन एक कहा संचित होता है यक्रत में रतोंदी का मुक कारण किस विटामिन की कमी से होता है विटामिन एकी विटामिन एक का कहा से उपलब्द होता है गाजर से थाइमीन क्या है विटामिन जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वा क्या है B12 साइनो कोबालमीन में क्या है विटामिन B12 विटामिन जो खट्टे फलो में पाये जाता है तताँ चरम को स्वस्त रखने के लिए जरूरी होता है विटामिन C कहलाता है विटामिन C का सबसे उत्तम स्रोथ आउला किस विटामिन की कमी के कारण मसूनों से रखता आता है और दान थिलने लगते है विटामिन C विटामिन C का रसाइनिक नाम क्या है इसका वीक अभी अभी आएट का आएट का विटामीन किस सबजी से प्रापत ना होनेवाला विटामीन कऊन सा है विटामीनदी दलहनी फसलह में कौन सा विटामीन जीवाणू नाइट्रोजन जिश्थ्तरी करताjà राइ यो बीम, फ्राटा कालीन, धूब में मानौ सरीर में कौन सा विटामिन उत्पन होता है? विटामिन, वी, विटामिन D, जीए डिर्याद रखिये. मचलियों के यक्रत के तिल में किसकी पिचुरता होती है? विटामिन D, विटामिन D के स्जिजन में कौन पाये जाता है टोपोक हरॉल विटामिन E बिसिस तक किसके लिए मैं इतुन है लिंग गर्चियों की सामन किया के लिए रखते सकंदन में कौन सा विटामिन किया सील होता है विटामिन K ठीकर याद रखे बात करते हैं आगे, मानो सरीर में रखत का धका किस विटामिन से जनता है, कौन से विटामिन की खून के जमने में आवस्तक होता है, दातों में क्या होता है, केलसियम, किस विटामिन का समध दातों की विक्रिती के साथ है, फिलोरीन, हिदय की धड़कन को नेतित करने के लिए कौन सा खनेज आवस्यक है फोटेसियम सागरिये खरफत वाय किसका मत्पून है सरोत है आयोडीन का कौन आयोडीन का सरवुत्तम सरोत है सेवाल वो फास्ती तता हड़ियों के निर्माड और समपोस्ण में आवस्यक तत कौन सा है केलसियम मानव सरीर में ओस्तन ऑक्सीजन का त सबसे अधिक होती है आयरन किस में होता है हरे पत्तेदार सब्जियों में दूद में प्रोटिन और कार्गोडाइट कैतरिक पोसंड दायत अन्नतत्तौं में क्या समलेते केलसियम और bedrooms, सिमेंट और अस्थियों दोनों में विद्धमान तत्थ है केल्सियम किसकी कमी से एनीमिया रोग होता है लोहा केंद्रिय खार्द फ्रोद्गी की अनुसंदान से अस्थान कहां इस्ते थे मैसूर में टायफाइड से सरी का कौन सा आंग प्रभावित होता है आथ फेचेस जीवा आंकों को दूबूर दिरश्टी की विमारी किसके कारण होती है नेत गोलक के छोटे छोटा होने से केंद्रिय उस्थी सोध संस्थान कहां इस्ते थे लखनौ में इवियन इन फिलूंजा विसाड़ू किसके लिए किससे निरूपित किया जाता है एज फाइव एंड इसकी कमी से दंत अच्छा होता है फिलूवरीन बेरियम मील का उपयोग क्या किया जाता है आहर नली के एक्सरे में गुर्दा पर्थरी का पता लगाने कि लिए किस पितिवें में ये यंद के पयोग को पयोग किया लाया जाता है सीटी स्केन गहरे तले हुए खाद पतारत के अंसर जनक होते हैं क्योंकि उसमें उनमें किसकी पिचुरता होती है वह सागी किस भारी धातों की विसाकता येक्रत सेरोसिस पैदा करती है को पर मानो सरीर में रख्त की आपरयाप आपूर्थी को क्या कहते है इस कीमिया टाइफ हाइड किसके द्वारा फैदा होता है सालमो नेला टाइफी द्वारा विसीजी पिती रक्षन किसके लिए है टीवी के लिए कार्बो हेड़ेट के अलावा हमारे अहर में उर्जा का एक फिरमुक स्रोथ कौन सा है वसा नेमोनिया रोग हमारे सरी के किसंग को गर्षित करते है फैपड़ा फूर्ट इसमित्ती लोग को किस सब्द द्वारा जाना जाता है एमनीसिया बीसीजी कटी का किसके बिड़ोद पितीरोद चमता उत्पन करने के लिए उपयोगत है तपेदिख आंगे बात करते है मानव सरीड रचना के संदर में एंटिवोडिज क्या होते है फ्रोटिन्स फीलिया किसके संक्रामा के कारण होते है या क्रत के कौन सारोग संक्रामा के निप्थिरिया बच्चों में अंग की अस्थियां किसकी कमी से मुड़ जाती है विटामिन D मूत के सरवन को बढ़ाने वाली उस्ती को क्या कहते हैं डाई यूरेटिक 14 वरस्तक की आई यू की बच्चों के विकास के लिए सबसे अधिक मत्पून है प्रोटीन पीत ज्वार किसके द्वारा संचालित किया जाता है मानोसरीर में संकमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है याद रखिए विटामिन A जापानी इन फिलाइटिस का कारक क्या है वी साडू दो सिफ्त ब्रिक के वाली विक्तियों के लिए अपोहन काउपियों किया जाता है इसमें नहित पिक्रम हो कौन सा है परासर्ण पीलिया में क्या दुस्पराभवित होता है याक्रत रोधेर में सोयत रख्त कड़काओं की अत्यदिक मात्रा में उपस्तित उपस्तिती को रोक बिग्यान की भासा में क्या कहते है लिवकेमिया चिकित सक परामस देते हैं कि हमें अपना भोजन बनस्पतीगी की अपेक्चा तेल भी बनाचना चाहिए क्योंकि तेल में आसंत्यप्त बसाएं होती है कॉलिस्टॉल क्या है? जन्तु बसा में उपस्तित वसी एलकोहल आहार में लवड का मुख खोपयों क्या है? वोजन के पाचन के लिए आपेक्चित हाइड्रोकलोरिक अमल लगूप मात्रा में पैदा करना वसा में कौन से गोलनसील विटामिन होते हैं? कैलसी फेरोल, केरोटिन वर टोको फेरोल एक कारिसील महला को पिती दिन कितना प्रोटिन लेना चाहिए? 45 ग्राम गोलन धान में सरवादिक मात्रा में क्या होता है? विटामिन ए एनो इसमिया किस से को कहते हैं? ग्रान संबेदना की कमी शरीर की कैलोरी आवस्त्ता घर्मी की अपयक्ष्य सरदिया में बढ़ जाती है यह तिक कैलूरी के लिए आवस्तक है, शरीर का अताब बनाय रखने के लिए राष्टि एड फोर्शन संस्थान एक अनुसंधान संस्थान है जो राज किस राज मेसस्तित है अंधवदेश दुल्ग्ध में उपस्थित केसिन क्या है फ्रोटीन किस तत्की कमी के कारण गहेंगाра हो जाता है आयोडीन किसके उपस्तिती के कारण दूद में मिठास आ जाती है लेक्टोज सुरूओं को मानो हिदायसी छेत्रों से दूर रखना जिसके उनमूलंस में सहायक है जापानी इनसे फिलाइटेस कुनेन कि अतरिक्त कौन सी सास्की उस्ति मलेरिया के उप्चार के लिए प्यवग की जाती है आर्टी थर नूट्रा इस्टिकल्स उत्पात के कौन से प्रभाव होते हैं पोसक और उस्ति प्रभाव केड्मियम पिदूसन किस से समध है इटाई इटाई काला जार का रोग बाहा कौन सा है सिक्टा मक्खी स्वेट फुस फुस रोग किस में पाय जाता है सिमेंट उद्द्यों के करमचारियों में आगे बात करते हैं एड्स विसाड़ू के लिए सबसे जान्दा आजमाई गई दवा है जीडो वुडीन एजी टी एजेड टी किस सूश में जीब के द्वारा हेफेटाईटिस बी की विमारी होती है वायरस एस विस्टर्स के कारण होने वाली फिर्मों करूप कौन सा है एमफे सेमा दूद का धवल रंग किसकी उपस्तिती के कारण होता है केसिन संतुले तहार में सन्नी कटता क्या होना चाहिए एक बटे पांच प्रोटीन एक बटे पांच बसा और तीन बटे पांच कारवोहाइड़ेट ठीग है पौधों और जन्तुओं में कार्भोहाइडिक किस रूप में संचित होते हैं स्टार्च और ग्लूकोज दिल का दौरा किस कारण से होता है हिदय में रक्त आपूर्ती की कमी मनुसमें मरकरी के विक्सागत से कौन सा रोग होता है मिनी माता, मिना माता कहां काम करने वाली व्यक्तियों को बिले लंग रोग हो जाता है कोईला खान में दरदनाक अस्थी रोग इटाई-टाई तब पहले कहां पता चला था जापान में दास्र कौश क्या अरक्तिता रोग किसमें आप सामानता के कारण होता है लाग रोधिक कोई चीकाओं में पिचुर मात्रा में खाद प्रोटीन के दो ग्यात स्रोथ कौन से है सोयावीन और मुण फली विटामिन B2 का अना नाम क्या है राइवो फिलेवीन एक कठोर परिस्यम करने वाले फुरस की देने पूर्जा कि आवस्त तक क्या होती है 4000 केलोरी कौन सा विटामिन पानी में घुलन सील है विटामिन B विटामिन E की कमी के कारण क्या होता है नाइट विलाइंड नैस इसकरवी रोग के लाज में क्या उप्योगी है आउला BMD फरीक्षन किस रोग के लिए किया जाता है औस्टियो औरोसिस भारी मात्रा में इलकोहल पीने वाले लोग किस के कारण मनते है सिरोसिस सरल गलकंड घेंगा किसको प्रभावित करने वाली विवाई है थायराइड ग्रंथी को मलेरिया का संक्रामा चर्ण कौन सा है विजाडू थीक इस्पारोजोईट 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 मलेरिया का संक्रामा चर्ण कौन सा है विजाडूण इस्पारोजोईट कौन सा कब की ये रोग है एकची मा छोटी माता चिकनफॉकस किसे दवारा होता है डीने भीसाडू दवारा काली खासी काली मौत किसी कहते हैं फिलेट को डेंगु उखार के कार्ण मानो सरी में किसकी कमी होती है फिलेट Лिस्ठ की मायो फिया रोक किसका संबन्द किससे है है आँख से पिलाजवा में जलका पितीसत कितना होता है 90 पितीसत आरक्तिता में किसकी मात्रा कम हो जाती है हीमोगलोविन चेचक होने का क्या कारण है वेरी ओला वाइरस गाय के दूत का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है केरोटिन कौन सा रोग प्रया वायू के माद्यम से फेलता है अन्न किसके समध स्रोथ होते है इस्टार्च से वसा में कौन बिले नहीं होता विटामिन वी ट्वल वी बन कैंसर के उप्चार के लिए उप्योप्त रेडियो आइसो टॉप कौन सा है कोवाल्ट्स 60 मन उसके नित्रों के स्वस्थ संचालन की किस विटामिन का संबंद है विटामिन ए आँगे बात करते है संसाइन विटामिन कौन सा है विटामिन डी ECG क्या है इलेक्टो काइडियोग्राफ छिलीवी सबजियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है विटामिन C विटामिन B6 की कमी से मनुस में क्या होता है आरक्तिता पिलिया किसका पितीक है यक्रित की विमारी चेचक के पिती टीका करण में किसका समाविस किया जाता है जीवित पिती रक्षियों का जिस वीमारी में रखत सरक्रा का इस्तर बढ़ जाता है उसका नाम क्या है डाइविटीज मेलीटस मनुस में एकला टॉक्सिन खाद विसाक्त जन्द वारा सामनता कौन सांग प्रभावित होता है यक्रत परजीनी फसल सौण चाबल कि सवांची इन लच्छन के लिए तेयार क एक कारिसील महला वुपिती दिन कितने प्रोटीन लेना चाहिए 45 ग्राम मानौ सरीर के किसंग में लच्छिका कोश्च क्या बनती है अंत में दिर्ग अस्थी में इनसूलीन अंतरस्राव क्या है हार्मोन मनौस के अंगों मैं से कौन सा एक खानिकारई विकरेंड में सरवादिक सोप्रभाव है आग मसूनों से रखतर स्राव कौन रुखता है इसका रुबिक एसिड लार किस में पाचन मदद करती है इस्टार्च में मनौस में किसका पता लगाने के लिए अस्थी भवन परिच्छन किया जाता है अंत्रिम आयू रक्त कैंसर का लक्षन किस में सामान नता विद्धी है सोईत रक्त कोष्टका में कॉलिस्टॉल का सामन आ सामन इस तर मुख्यता किस से सम्बंदित होता है धमनियों का कठोर हो कौन सा अमल्स रावित होता है जो भोजन के फाचन में सहय करता है सहता है एट्डोकलोरिक अशेड है हाइड्रो क्लोरिक इसन कॉन सा अंग वसा का वंजक कर कुलेस्टरॉल उत्वर्ण करता है यक्रथ विटामिन वी विटामिन struck की कमी से कौन सा रोग होता है, इसकर वी, वितामेन डी की कमी से कौन सा रोग होता है, रेकेट्स, पृतुलीज्म, क्या है, एक पिकार का भोजन पिदूसन, जो कॉलिस्टरी दीयम जीवानु द्वारा होता है, Amoebiasis किसके द्वारा होता है? Anti-amoeba, Hestoliteka से Proteins Insulation का सही करम क्या है? DNA, RNA, Aminoamal Proteins Lygage, नामक उत्वेरक, कौफियोग किसमे होता है? DNA के टुकणों को जोडने के लिए Thyro-Trophic, हार्मोन कहां से स्रावित होते हैं? Master ग्रंथी से प्रिदमाण जल की कितना प्रिद्वाण करते हैं? So, याद रखें यह option Zero 0,03 प्रिद माण जल का कितना प्रिद्वाण करते हैं? One, पِّ दिद्वाण से So, बद इजी इतना है ग्रीगे? आँगे बात करते हैं नोग तो यह हो गया हमारा उन्नीस वा चैप्टर भोजन एवां पोसंड से संब्धित वीस वा होगा अंतरास्त रावितंत और हार्मॉन से संब्धित थी याद रखी नमस्कार साथियो तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जनरल साइंस के बारे में उसमें हम लोग देख रहे थे बायलोजी यह पिग्ञान तो हम लोग 19 चैप्टर खतम कर चुके हैं 19 वा चैप्टर था हमारा वोजन एवं पोसंड से संब्धित अब 20 वा चैप्टर है अंतास रावितंत हार्मॉन्स चलिए तो सुन करते हैं आपको बता देते हैं कि यह सभी लेक्चर आपको एक ही जगे मिल जाएंगे फिले लिष्ट में जो जनरल साइंस के नाम से सूची अल्प सरावन का प्रभाव होगा कमी से अती सरावन का प्रभाव है अल्प कम और अती जानल तो सबसे पहले बाग करते हैं थायरोइड ग्रंथी से थायरोक्सीन हर्मोन निकलता है इस सरीर में होने वाली समस्त उपाप्ची क्रियाओं पर नियंतन एवं बिद्धी करता है इसके अल्प कम निकलने से बच्चों में जड मानोता पेड बड़ा तुचा सूकी और वैसकों में बिद्धा वस्ता की लक्षन दिखते हैं अती सरावन से ओकसी कारक मेटावॉलिच की दर रुधेर दाव गिलूकोजवा ओटू की खपत आदी कवरना थकावट उच्ताव गबराहट कमपन सौभाव में चिड़ चिड़ापन आदी फरेक पेरा थायराइड इसमें हार्मोन्स का नाम है पेरा थार्मोन केल्सी टोनिन रुधेर में C-A-P-C-C-P-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C- इत्यू या टेटनिस रोग होता है इसकी अधिक्ता से अस्थियों का गलकर कमजोर हो जाना बहु स्मूथ प्यसिया कमजोर व्रकों में पत्री की संभावना होना होना है तो सरह थाइमस ग्रंथी इससे नकलता है थाइमस हर्मोन इसका कार है व्रद्धी एवं लेंगिक पर पर प्रिभाव लेंफोसाइट का उत्पादन करके उन्हें बिती रक्षी पदार्तों के संसलेशन की फेड़ना देना इसकी कमी से कंगाल कंकाल के निर्माण में रोकावट होती है वह अधिकता से उपाप्चाई क्रियां अतेंदी तीब और मित्ति हो सकती है हाइपोपाइशिस घरनती इससे निकलता है समेट्टोट्रापिक हार्मोन यहेसे बिध्धी हार्मोन यृएसे उन्हें पे watts य機 गृप्षे Telesis द्य। कख होना तृष है है कि थाइरोट्रोपिक हर्मोनि इसका काम है थाइराइड गरंथे को नियंद्व meu कुछ हो पंद सब्सक्वादिकता से थाइरोप्सन की अधिकता ढौक्तिक हर्मोनित काटीट में नियंतल थी गुरुनोर्ड को उत्तेजित कर लेंगिक क्रियासील को नेतित करना ठीक है याद रखिए अंडासय का आकार छीन हो जाता है कमी से लेंगिक प्रफक कीता समय से पहले आना इसका लच्छन है अधिकता के कारण फ्रे फॉलिकल उत्तेजक हार्मोन FSH सुक्र की निर्माण की क्रिया पर प्रफवाव फ्रे लेच लिव्टे नाइजिंग हार्मोन कौपस लिव्टी लिव्टियम को विद्धी के लिए फिरित करना एस्टोजन फ्रोजेश्टिरोन तता टेस्टोष्टरीन हार्मोन की स्रावन को के लिए उत्तेजित करना प्रे लेक्टोजेने खारों लेच गर्वित मधाओं में दुग्द का निर्माण तता उसके स्रावन को फिरित करना प्रे इसकी कमी से हैं मादा में दूद का निर्माण नहीं होता वदिकता से इस्तनों का बड़ा हो जाना आसमें दूद बनना ठीक प्रे नीवरो हाइपो फाइसिस वैसोपीसिन एंटी डायुरिटिक हार्मोन एडी एज रोधिर में जलकी मातरा कनियंतिन करता है गर्वाचाई की अनेक्चिक मांस्वेसियों इसकी कमी से मूत का पतला और रोधिर का गाड़ा हो जाता है मूत की मातरा वढ़ जाती है और अधिकता से मूत का लिंग हार्मोन ही वाहे जनन अंगों में भिन्नता दुतियक लेंगिक लक्षणों पर निये अंतर्ण ठीड आंगे बात करते हैं त्रहें गिल्यको कोटी कॉइडिस काइटी सोन या काइटी कोश्टिरों अधर्मन बसा प्रोटीन ग्लूकोज के पापचाय करने इंतर पेसीयों कमजोर और मित्यों तरहें मेनलो रेलो कोटी कॉइड एल्डो श्ट्रों इसका कार है सरीर में खनेजों लवडों की मातरा कुन इसकी कमी से एडीन शन करो जल तथा एने सोडियम का तो रजन का पूंघ्व सरीह निर्जली करन और इसकी कमी से अधिकता से अस्थियों का करना होता है फ्रमेडिवला गरंती से एडिनीन एडि नेलीन रक्त चाब में विद्धी रुक्त सरक्रा विद्धी हैदय स्पंदन विद्धी नियंतन ये इसका काम है ठीक है इसकी कमी से रोधिर दाप कम खेन अवस्ता और हाई से अगर जाना है तो हाईपर ग्लास ग्लाइसीमिया से मद दे़्धाफ एवन तना उसरों फ्रहे हमारा और एडिनीन नेलीन मदामें जनन अंगों का फरीवर्तन फ्रहे zwischen लेंगिक लख्छडोंगा नियंतन फ्रहें फेनियल ग्रंथी मेलेटोनिक सिरेटोनिक टॉने मनुसमें कारियों का ठीक पताल नहीं फ्रहें जनन ग्रंथि अवस्ता के लिए तयार करना पुरोजिस्टॉन इसका इस्तन गिरंतियों की विद्धी का नियंत्र करना फ्रेवेशन रिलेक्सिन टेस्टूस्टूस्टिन लौन घरवा से मासपीचियों को ढीला करना फ्रोटीन उपाप्च्य में सहाय नर्म लेंगिक अधलेचन योन ठीक है बात करते हैं आगनायस है या लेंगर हैंस की दीवकाएं इनसे इंसुलीन निकलता है गिलुकोज का उपाप्चय का नियंतन इसकी अधिक कमी से मदू में मूत में जलकी मात्रा बढ़ जाना अमलीता में वित्ती और अधिक्ता से गिलुकोज की मात्रा की कमी से मस्तिस्क में उत्तिजिन ना होना ठकावाट वेहोसी सरीर में एठन प्रे आमासे आतिये सलिस्मा आमासे तो गिलुका मोन गेस्टिन शीक्रेटिन इससे निकलता है इससे यक्रित में गलाइकोजन निमनीक कन्येंतन जतर रस श्राव का नियेंतन अगिना से द्वारा आ कार्वनिक लबनों की श्राव का नियेंतन करता है। कॉलि सिश्टो काइनिन एक पित्ता से रस का कि शरावन के लिए उद्धीपन है एंटी रोकाइनिन आद की कविश्काओं को पाचन रस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि अंत्रावी तंत तайтесь in की कार प्रिणाली के अंतरगत सब्सक्राइन का अत्याओत हे रावी थन्त का संबन से रतics से हार्मोन का आवस्यक मात्रा सिक्कम सरावन क्या कहलाता है हाइपोटेंशन हार्मोन का आवस्यक मात्रा स्याधिक क्या कहलाता है हाइपोटेंशन और गृत है या निवरो एंडू क्राइनोलॉजी कि इंजित का किसका धेनसता है मस्टिस्क का हइपो अ हईnantां थेलेमस तरफ और से से स्रीर के सभी घरंथियां किसे में बनी होती हैं एपी थीलियमी इस तरों के बलायों से कसेर रूक्कियों में कितने में फिकार कि गरंतियां हुती है किन गरंथियू द्वारा स्रावित वदार इनकी बाहिकाओं में भैकर सम्दीत अंग विसेश में ही जाते याद रखें बाहि स्रावीगी कुंतियों को अन्न किस नाम से जते वाहिनी यूख्त गरंतियां अ Mooi calling है आंगे बात करते हैं लार ग्रंथियां लार ग्रंथी किस पकार की ग्रंथियां वाहिस रावी ग्रंथियां सुएद ग्रंथियां किसका उतार रहने हैं वाहिस रावी ग्रंथियां का अंता सरावी ग्रंथियों को अन किस नाम से जाने जाता नलिकावीन ग्रंथियां नलिकावीन ग्रंथियां उस सारे सरीर में फ्यलता है अंतासरावी तंसे थाइराइड ग्रंथी किस पकार की ग्रंथी का उधारान है अंतासरावी ग्रंथी आंगे बात करते हैं किस पकार की गरंथी जिसमें जिने में वही एवं अनतास्राव के भाग या पुश्काय होती हैं क्या कहला ती मिस्त्रइद गरंथी उदर किस पकार की अधार मेस्रइद घरंती आगणासर में किस पकार की घरंती फाय जाती है मेस्रइद गरंती रसायने के इस्तर पर हार्मोन मुक तक किसा के व्यूतपन पदाट होती है एस्टी प्रोटीन्स के विद्पन प्रोटीन्स के विद्पन प्रोटीन्स के विद्पन प्रोटीन्स के प्रोटीन्स के विद्पन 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 प्रो क्या है फल पकाने वाला इबन विद्धी रोधक हार्मोन चलिए तो यह था हमारे अंतासरावी गंतियों से जो हार्मोन होती थे हार्मोन उनके कार और अधिकता और कमी से होने वाले प्रभाव अब बात करेंगे हम लोग उसमें अगले में है वीटामिन ठीक है 21वा चेप्ट नमस्कार दोस्तों अ चलिए हम लोग बात जिनल साइन्स के मरें वारी 51 जिसमे бер अभी तक 22 चेप्टर कर चुके हैं 22 बार चेप्टर कौन सा था उन्ता सरी 20 चेप्टर कर चुके हैं 20 रावी तंध हर्मोन्स अब highly की समई में देखते हैं विटामिन्स से हर किसी ना किसी ना हर परिच्छा में एक नाइक कुष्चन एक दूकुश्चन पूर्श से याद रखी विटामिन URCH का रसानिक नाम क्या है तो याद रखन है रेटिनल रेटिनॉल विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है आपको याद रखना है रतो घी बिटामिन ए मुख्य तक किस upgrades याद रखिए दूद्र गी गाजर था मचली का याद रख विटामिन D का रसानिक नाम क्या है केलसी फेरोल विटामिन D की कमी से कौन सा रोग होता है सूखा रोग याद रखिए विटामिन A की कमी से होता है रतोंदी विटामिन A का रसानिक नाम है रेटिनाल विटामिन D का रसानिक नाम है केलसी फेरोल विटामिन D की कमी से होता है थोड़ा यहीं रोख के लोग देख लेते हैं चिकत्सा संबंदी अविस्कार और उनके अविस्कार रख ठीए क्योंकि यह भी जरूरी आते हैं इसी चैप्टर में खत्म कर देंगे ठीए फिर आंगे देखते हैं हम लोग बिटाविंटी तो अविस्कार है अल्टा वाइलिट केड़नों द्वारा इस द्वारा चिकत्सा एक फ्रेंस हैं है अविस्कार आरेने आर्थ अरग तथा जैम्स वाटसन है इसके डीने जैम्स वाटसन तथा क्रेक्ष इसके अविस्कार इंसुलीन बेंटिंग बेंटिंग एस्पीन डेजर अंटि सेप्टिक सर्जरी लेश्टर किलोरो क्वीन कुनेन सेंथेटिक रेवी किलोरोफों सैंसन तथा हैरिशन काले बुखार की चेकित्सा जनेटिक कोड हर्गोविंद कुराना टेरा माईसिन थैनले टीवी के किये टाडू तथा चिकिस्था के लिए रोबर्ट कोच टाइफाइड के जीवाणू रोबर्ट डाइबटीज तथा चिकिस्था एफ बेंटिंग ठीक है डीडीटी एफ पाल मूग करें इसके अविसकार धूर फैनेसलीन अलेग के जेंडर फेल्एविंग है फोलिए कटीका जांस इसाल की पीलेबु कार की चिक्षा Рीड है फेला एग तथा फेकिस्था केटा जाटवें बीसीजी यूरिन कालमेट हैं वेरी-वेरी रोग की चिकसा आईजक मेन ने किया इसका विसका वेक्टिरिया लिवेन होक मलेरिया परजीवी चिक्षा रोनाल्डो रॉस रक्त परी संचन विलियम हर्वे रक्त परी वार्तां काल लैंडिस्टीनर विटामिन हंक स्टेट ती सको लािनेक और इस्टेटो माइसिन वॉक्स मेन ऐलफाडेक्स डांगमेंग तेल तरह सेकलिस्ट की चिक्षा पॉल एरिक हाइड्रो फोबिया की चिक्षा लुई-पास्चर थे यह थे हमारे अविस्कार और अविस्कार को अब बात करते हैं हांगे विटामिन की विटामिन D किसमें पाय जाता है तो याद रखें जिगर, अंडा, तस सूर के पिकासन व्यूटी विटामिन किसे कहते हैं विटामिन E को व्यूटी विटामिन किसे कहते हैं व्यूटी विटामिन किसे कहते हैं टू की कमी से कौन सा रोग होता है, केलोसिस, विटामिन B2 का रसाइनिक नाम, राइवो फ्लेविन, विटामिन B3 का रसाइनिक नाम, नियासन, विटामिन B3 की कमी से, चरम रोग, सफेद खाल, विटामिन B5 का रसाइनिक नाम, पेंटा थेनिक, विटामिन B5 की कमी से, टिरेटन और चरह ब्लूर बी सेविन किसका रशान रिखनाम एक भाइउटीन बी सेविन की कुमी से कौन सा रोग होता है ढर्मेट टाइट इस याद रखेंगा बात करते हैं हम लोग बिटामिन की स्रोत कार और कमी का प्रभाव तो यह इसका नाम है रसाइनी नाव रेटीनॉग इसका स्रोथ है केरोटिन रंगाओं से जिगर वा आग्तिय सलेस्मा की कोच्क्याओं से दूद्ध मक्षन अंडा जिगर मचली तेल कारिस का दिरश्टी रंगाओं का संसलेसं एपिधिलियम इस तरों की विद्धी विकास गाजर से भी विटामिन A मिलता है याद रखी फरक इस कमी से कौनिया वात्वचा की कुछगाओं का सल्ग की भवन रतोंदी कुठित विद्धी जिरो फैथिलीमिया होता है विटामिन D केल्सी फेरोल मक्खन जिगर मचली का तेल गुर्दिव अंडे तुचा और इस्ट में सूर की पि प्रश्पोरिस कावपाप चैह हड्डियों और दातों में बित्ति इसकी कमी से होता है सुखरो और ऑस्टियो मेलिसिया जनन चमता की कमी और जननांग विटामिन E टी को फेरोल कहते हैं से तेल गया हूँ अंडे की जर्श्थी और सुयावीन में होता है इसकी कार है इसका कोश्या कक्षा की सुरक्षा और एपिथिलियम की वित्ति इसकी कमी से जननिक प्रेसियों का कमजोर होना फ्रह विटामिन K इसे का जाता है नेप्तो कुई नॉन हर आपकी वेक्टिरिया इसका कार है जिगर में प्रोथोम मिन का संस्रेशन कमी का से उता है रोक लगने चोट लगने पर रुदेर का धक्का नजमने और याद रखी ADEK चार वसा में गुलन सीन बिटामिन है अब जल में गुलन सीन बिटामिन है इसे थाइमिन बोलते इसका सरफ है अनाज, फलिया, सोयावीन, दूद, इस्ट, अंडे, मास इसका कार है कार्गोहाइड़िट, अमीनो, अमल, कुपाप चाहे के लिए इसकी कमी से वेरी वेरी रोग होता है ठीड तरह हमारा बिटरमिन बीटू कौन सा बीटू इसे कायते हैं राइबो थलेविन पनीर अंडे इस्ट हरी सब पतियां और मास जिगर से होता है इसका कार है उपापचा में मत्पूंत ने इसकी कमी से केलो सिया रोग होता है फिर निकोटिन निकोटिनिक अमल यह इस्ट मास जिगर मचली अंडे दूद मतर मेवा फलियों से मिलता है इसका कार है उपापचा में मत्पूंत ने इसकी कमी से मानसिक एवं तुचा विकार होता है फिर बिटामिन B3 फायरी डॉक्सिन दूद इस्ट अनाज मास जिगर मचली से उत्पन होता है इसकी कमी से प्रोटिन उपापचा में आवस्सिक अंजायम की साह इंजायम और इसकी कमी से रक्त छीड़ता चरम रोग फेशी इसकी कमी से चरम रोग बिद्धी कम बाल सफेज जनन चमता कम होती है विटामिन H बायोटीन बोलते हैं से मास गयम अंडा मुंफली चॉकलेट श्रबजी फल इसका कारेश वसी है अमलों से कई अन्पदाथों का संसलेशन की यम से सहन जाएं इसकी कमी से चरम रोग बालों का जहना होता है फ्रह फॉलिक अंगल हरी पत्तियों से जिगर फ्रोयावीन इस्ट गुर्दे फलियां आत के जीए और उसे इसकी इसका कारेश विद्धी रुधी राणुओं का निर्माट डीने का संसलेशन इस इसकी मास जिगर अंडरा दूद आत के जीवारू से इसकी इसका कार है विद्धी रुधी रुधीकाओं रुधी रुधी निर्माट नियूकलिक अमलों का संसलेशन इसकी कमी से होता है पर नीसियस अनेमिया तंधिका तंध की गड़वडी फिर है बेटामिन सी जैसे इसक इसकी सिमेंट कोलेजन तंतुओं हड्डियों के मैट्टिक्स दातों के डेंटिन का निर्माट इसकी कमी से होता है इसकर भी रोग ठीक है याद रुधी विटामिन बी-9 करसाइनिक नाम है फॉलिक एसिड विटामिन बी-9 की कमी से कौन सा रोग होता है रखतालफा या कु कौन सा विटामिन बसा में घुलंसील है विटामिन ADEK कौन से विटामिन जल में घुलंसील है विटामिन B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 और C ठीक है तो यह थी हमारी विटामिन्स ठीक है अब अंगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे अंगला चप्टर जनतु एवं पादपों में जन नमस्कार दोस्तों चलिए हम भबात कर रहे हैं जलन साइंस के बारे में उसमें बात कर रहे थे हम लोग बायलोजी या जीप गयान के बारे में ठीक हैं तो हम लोग अभी तक 21 चेप्टर क्टम कर चुके है लाश्य चेप्टर कौन सा था 21 वाथ 20 वाज़ याद wrenchे याद विनाय योगुमक के उत्वन करें जनन क्या कहलाते हैं आलेंगिक जनन योगमों के वीच साय-योगमन से कौन सा जनन होता है लेंगिक जनन आ कसे रुकी में कौन सा जनन पाए जाता है आ लेंगे जनन एक कोषिकाओं का जीवन का जीवन काल कुछ कोषकाओं तो थोड़े ही दिन जीवित रहती है लेकिन कुछ ऐसी भी हैं जो हफ्तों महिनों वर्सों तक जीवित रहती हैं अस्ती कोश्का हैं जो 15-20 वर्सों तक जीवित रहती हैं जबकि सुईत रक्त कोश्का हैं कि आयू केवल चार महिने की होती है तुच्छा कोश्काएं का जीवन का लगवक, तीन सब्ताय का होता है, तंतिका कोश्काओं की आयू सबसे दिखोती है, यह हमारे जीवन के अंतिम समय तक जीवित रहे थी है, मेयोसिस, माईटोसिस, क्रियाओं द्वारा सरीर में कोश्का विवाजन की क्रिया होती है, इसी से सारीरिक विद्धी और पजनन क्रियाएं भी होती हैं ठेट आगे बात करते हैं कि अमीवा अमीवा में जनन किस विकार का होता है भी खंडन का किस विकार के जनन में जीवधारी की सरी का कोई भी भाग कई में तूटकर पितिक खंळ अलग होकर एक जीप को जनने देता खंडण का दुएक किस में होता है इस्पाइग'' इस्पीरो गायरा भाप किसी पिकार के जनन में सरीर के किसी विभाक से ये जीप के च हिसलोख ठाट ंरॉदध़वन गाले इस्टार पिकार की पिकार जननग विजानग द्वारा नर यूमक को क्या कहते हैं सुक्राणु मादा को क्या कहते हैं अंडाणु आविरत जीवी आविरत बीजी पौधों में जननांग कहां व्योस्तेते वोते हैं पुस्प में पुस्प के जनन भाग कौन से पुंकेसर तथा इस्तरी केसर जब पुरुस में पुस्प में पुंकेसर तथा इस्तरी केसर में से कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो पुस्प क्या कहलाता है एक लेंगी पपीता में कौन सा जनन होता है लेंग एक जनन ठीक है आगे बात करते हैं सायोजन को क्या कहते हैं निसेचन निसेचन के फलू स्तुरूप क्या बनता है योगो नज जाइगोट मनोस नर में जन्रांग क्या कहलाता है वेसड वेसड में किसका निर्माण होता है सुक्राणू का वेसड कहां इस्तित होते हैं उदैगुआ के बाहर वेशन कोस में उत्पादिच सुक्कराणू का मोचन किसके द्वारा होता है सुक्वाहिकाओं द्वारा ठीक है बात करते हैं विभिन जन्तुओं में गर्वावदी जन्तुओं गर्वावदी दिवस हो गई हाती में याद रखिए 624 हाती में कितने दिए 624 दिन जिराप में 400 से 480 दिन उट में 400 गधा में 365 भैस में 310 गाय में 280 बंदर में 150 से 170 दिन बाग में 155 दिन बकरी में 159 दिन भेड में 159 दिन सेर में 105 से 115 दिन सुगर में 114 दिन गिनी पिग में 62 से 70 दिन बिल्ली में 63 दिन कुट्ता में 63 कंगारू में 40 दिन खरगोस खरगोस में होता है 28 से 30 दिन चूहा में 24 21 दिन ओपोसम में 12 से 13 दिन गिलहरी में 30 से 40 दिन औरंग औरंग ओटान में 270 दिन सियार में 60 दिन लॉंबडी में 15 पोटामस में 265 दिन ठीक है याद रखिए अब बात करते हैं अब बात करते हैं दोनों फिलोफियन ट्यू सैथ दुरू होकर क्या बनती है गरभास है भूण को कोशन कहां से मिलता है माकित रोधिर से फिले सेंटा द्वारा अन्डों के बनने के किरिया क्या कर लाती अन्ड जनन और उसके शरीर में सुक्राणू कितने दन तक जीवित रहते हैं लगवक तीस दिन तक सुक्राणू की लंबाई कितनी होती है लगवक पाच माइक्रों कों सुक्राणू के प्रमुक संग्राय स्थान क्या है अधी विरसन में पुराहा इस्तरा काकार कैसा होता है गोल सुपारी जैसा अंड वा कारफस, लिटी, यम के द्वारा, अब बात करते हैं किलोनिंग विधी से, किलोनिंग एक जीव रचना है, जो गेर लेंगिक विधी द्वारा एकल फेरेंट से उत्पन होता है, किलोन सारी रूम में ही नहीं, वरन अनुबान से गुडों में भी अपने एकल फेरेंट के अनु करूम निंग कहा जाता है, इस तक्नीक के तहद प्रया नाविक्ये अंतरन विधी का पयोग किया जाता है, किसी एक कोश्का का केंड़क क्रोमोसॉम और जीन का वर्णारन होता है, इसलिए इस से एक कोश्का की सभी अनुवानसिक सूचनाए फराब्द की जा सकती है, नाव परसाथ नाविक रहत अंडाणू में पित्ति स्थापित कर दिया जाता है। इसके बाद उस उन पर हलकी विद्धुत तरंगों को प्रभावित किया जाता है। जिसे नाविक रहत को इसका अंडाणू से मिल जाती है, और अंडाणू का स्थीव बिभाजन सुन हो जाता है। इस विक्रिया के तहट पूर्ण विक्सित इस अंडाणू को पिती नेप्त मा के गरब में आरुपित कर दिया जाता है इस विकार गरब में बच्चे का विकास और जनम होता है परागत रूप से क्लोनिंग तक्निकी किर्सी और बागवानी बिसे सकों में काफी पिछले थे स्कॉटलेंड बेटिन इस्तित रॉसलेंग इस्टिटूट के डॉक्टर इयान बिलमोट ने के नेतत में बेग्जानकों के एक दलने इस तक्निकी द्वारा भेड याद रखी भेड की एकल कुश्का से डॉली नामक मेमना पैदा करने में सफलता प्राप्त की थी डॉली अपने मा की सची पितिली भी है जिसे किलोन कहते हैं जनम इसका 1996 में वो गया था लेकिन इसकी फर्वडी 1997 में प्रिकास मिलाए गया था ठीक है याद रुकिए तो भेड है किलोनींग पहली ठीक है डॉली अब बात कर लेते हैं किलोनिंग का कुछ इत्यास ए वरस हो मेड़क प्रिजाती नाब किये फित्या रोपन भूर से अंडानू टैड फोल का जनम प्रोड़ता के पूर्वी मित्ति हो गई नाब किये फित्या रोपन भूर से अंडानू लारवा का जनम प्रोड़ता के पूर्व ही मित्ति हो गई 1984 मेग ग्रत वा सॉल्टर इसने चूहा का प्रिजाती नाब किये फित्या रोपन भूर से अंडानू कुछ चूहों का जनम युवा वस्ता तक कोई जीवित नहीं रहा थ्रैक्टूबर 1993 हॉल वा इस्टील में मनुसका एक भूर का दो समरूप जुड़वा मे किंतिम विवाजन पहली बार दो जुड़वा मानों भूर का जनम आसमान मार्च 1996 में रॉसलिंग इस्टिटीट इस्कॉटलेंग के विग्यान को ने भेड का क्लोनिंग बनाया नाब किये फित्या रोपन भूर से अंडानू मैगान और मॉर्गन नामक दो भेड़ों का साम समाने जनम हुगा आँगे बात करते हैं मार्च 1997 में डॉन और उनकी साथी ओरेगन अमेरिका ने बंदर का नापकिये पित्यार उपन भूर से अंडानू दो बंदरों का समाने जनम फरवरी 1998 में अमेरिका में विलेग सब्वाइब के बिग्यानिक वच्ड़ा का बच्ड़ बच्चिया का नाम मार्गुराइट रखा गया पाच जुलाई 1998 जापान में दो बच्चियों को जनम देने वाली गाय की मित्तु वाको समय बाद बच्चियों की मित्ती हो गई जुन जुलाई 1998 हवाई विस्विद्याले अमेरिका ने चूहा का एक किलोन बनाए पच्चास पहला है सुक्राणू का निर्मार जनन एपिथिलियम की कोश्काओं के विभाजन से होता है अंडाणू का जनन भी जनन एपिथिलियम की कोश्काओं के विभाजन से होता है शुक्र जनन का परिपक्वन प्रावस्था में दो विभाजन होते हैं अंड जनन की परिपक्वन प्रवस्था में सुक्रजन की परिफक्वन प्रवस्था की तरह दो विभाजन होते हैं सुक्रजनन क्रिया में गुडन विद्धी इवन परिफक्वन तीनो प्रवस्थाएं होते हैं अंडजन क्रिया में भी सुक्रजनन की तरह तीनो प्रवस्थाएं होते हैं समसूत्री विभाजन द्वारा गुणन प्रावस्था में कोश्का संख्या में बिद्धी करती हैं इसमें अंते मुत्वार नर युगमक है इसमें अंते मुत्मार मदा युगमक बनते हैं ठीप अब बात करते हैं आंगे हम सुक्जनन एबं अंडजनन में अंतर सुक्जनन अंडजनन एक इस्परमेटो साइट में चार कुछका सुक्राणूं का निर्माड होता है, एक ओगोनिया से किवल एक अंडाणू का निर्माड होता है, सुक्राणूं क्रिया में कोई भी धुरुपकोषका नहीं होती है, अनजनन में दो तीन धुरुपकोषका बनती है, इस प्रमोटो साइट से बने चार सुक्राण वाग ले सकते हैं उगोणिया से बना अंडाडु निस्चन की या में भाग ले सकता है धुरुप कोदुस का यह निस्चन में भाग आधा है। सुकुराणू छोटे वा सक्रिय होते हैं अधानू पढ़े पनिस्किये होते हैं जनन समंदी कुछ प्रमुक मत्मुनता देखते हैं यो नारम मनुस के जीवन काल में जब उसमें जनन चमतारम होती है वो सबस्ता को यो नारम कहते हैं गौण लेंगिक लक्षन यो नारम के समझ मनुस के सरी में अनेक पिकार के परीवतन होते हैं अनेक कैसे परीवतन होते हैं जो मदा को नर्थ से विवितित करते हैं इन लक्षनों को गौण लेंगिक लक्षन करते हैं मिनारकी, लड़कियों में मासक चक का पिथम बार्परारम होना मिनारकी कहलाता है। रजोन्नवत्ती, इस्तिरियों में 40 से 50 बरस की उम्मे के बश्याद रितु इस्तराओ नहीं होता है। इसे ही रजोन्नवत्ती कहते हैं। अंडोत्सर्ग, अंडासाय द्वारां अंडाणों की निर्मुक्ती को अंडोत्सर्ग कहते हैं। जरायू, जरायू, गरब की सबसे बाहरी जिल्ली को जरायू कहते हैं। तो ये आंगुथ अंगुर में यराईव। से अंगलियों के अनेक बेवर्द दि निकलते जन्हें अंगुर कहतें अप्रे अंपर ऊप्र वह गरवां लें परत की संफ़र्ख चिटकों आप्रआ कहते है नारी नावी रज्जू गरव अपरा से एक मजबूत दोड़ी जसी रचना से जुड़ा होता है जिसे नावी रज्जू कहते हैं यह माता और गरव के भी अंग का कार करती है फ्रेज जायगोट यह नज निसेशित अनाणू को एगमस कहा जाता है याद रखे अंबिकल अंब कार्यांतरन के विकार एमेटा बोलस बिना कायांतरन के परिवर्तन उधारन लेपी सिमा फेरा मेटा बोलस नेमिद क्रमिक संग कायांतरक हैमी मेटा बोलस अल्ब कायांतरन डेगन फिलाई होलो मेटा बोलस अल्ब कायांतरन मच्छर चीटी तितली हती क्रमेडी कायांतरन ज लावा सिस्सरल वैस का परिवर्दन उधारन हर्ड मानिया ठीक है तो यह था हमारा कौन से नम्मर का 22 जन्तु एबं पात्पों में जनन्त अत्यज वाहर हमारा रहेगा मानों शरीर में पाचंस और सन उत्राजन तन्त ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात पर गए जन्रेल साइंस के बारे में तो इसमें हम लोग कितने चैप्टर खतम कर चुके अभी तक 22 चैप्टर देख चुके हैं 22 चैप्टर कौन सा था जन्तु एबं पाधपों में जनन्त से सम्मंदित अब यह 23 चैप्टर है मानों सरी में इसके सूची में मिल जाएंगे फिले लिष्ट में चलिए सुरू करते हैं मानों सरीर में समान क्रिया वाले सहे हुई अंगों के सम्मू को क्या कहते हैं तंत सिस्टम पोसक पदारतों की काईयां आपस में किस बंदों द्वारा जुड़ी होती हैं ने जली करन बंदों आहार नाल का पहला भाग हो कौन सा है मुख गोहा आहार नाल के फिर मुख भाग कौन-कौन से है मुख गोहा ग्रास नली आमाईसे और आत ठीक आंगे बात करते हैं मुख गोहा के उपरी भाग को क्या कहते हैं तालू जीप के उपरी सत्य पर कई चोटे चोटे अंकुर होते हैं उने क्या कहते हैं स्वाद कलिका है टेस्ट वांड वांड जीप के अगभाग से किस स्वाद का पता चलता है मीठे स्वाद का जीप के पश्ची भाग से किस स् होता है बगल की भाग से आंगे के भाग से अगभाग से मीठे स्वात का पता चलता है पश्च भाग से कड़वी स्वात का वो खटे स्वात का अभास होता है जीव के बगल के भागों से मनुस के दाथ कितनी बार निकलते हैं दो बार मनुस के नाथ किस पिकार के होते हैं मनु दाद जबडे की हड़ियों में धसे रहते हैं द्वार दंती सिक्या तातिपाई दाद जीवन में दो बार निकलते हैं विसम दंती से क्या तातिपाई दाद एक से अधिक प्रिकार के होते हैं मन उसके जबडे में कुल कितने दाद होते हैं 32 37 मुख गुहा का पिछला भाग क्या कहलाता है ग्रैसनी आगे बात करते हैं कंठ द्वार से कंठ द्वार से आगे एक पट्टी जैसा रचना क्या कहलाती है एपी ग्लोटिस मुख ग्राष नली कहां खुलती है आमासे में ग्राशनली की दीवार में संकुचन और सिकुडन को क्या कहते हैं किरमांकुचन आमाजसे कहां इस्तित होता है उदय गुआ में बाईयो आमाजसे कितने भाग होते हैं अग भाग काईडियक वीच वक्का भाग हॉंटिक पस्च भाग पाईलोरिक आमाजसे की लंबाई कितनी होती है लगवक 30 cm आमाजसे से कौन सामले निकलता है हाइड्रोकलोरिक अमल का क्या ताथ कार है निस्क्रिये फैपसिनोजन को सक्क्रिये फैपसिन नामक इंजाय में परिप्रतित करना चोटे आत का फैरमिक भाग किस तरह का होता है अंग्रेजी के अक्छर-यू की तरह चोटी आत का यू के आकाद वाला भाग क्या कहलाता है घ्रहणी ग्रहनी की इस लंबाई लगवक इतनी होती है 25 सेंटीमीटर आहर नाल के किस भाग में पाचन किरिया पूर्ण होती है छोटी आत में आँगे बात करते हैं बड़ी आत के कौन से भाग होते हैं कुलोन तथा मलासर छोटी आत तथा बड़ी आत को जोटने वाली नली को क्या कहते हैं सीकम सीकम के सीस पर अंगली जैसी सरचना क्या कहलाती है एपेंडिक्स मनुस्त की आहर नाल में कौन सा उसोसी यंग होता है एपेंडिक्स मनुस की लार में मुक्ता कौन से अभवी पदायरत होते हैं लगबे 90.30 जल तता 1.30 इन्जायम आँगे बात करते हैं आँगे बात करते हैं चिकित सास्त की चित में महत्वून अविस्कार देख लेते हैं यह अविस्कार हो गए अविस्कारक और देश आयुवेद यह 2000 से 1000 इसापूर में आते भारत में हुआ आते थे इसके अविस्कारक फास्चाद चिकित सा पदिती 660 से 370 इसापूर हिपोकेटस इवनान के थे योग 200 से 100 इसापूर में इसके अविस्कारक थे पतंजली भारत में हुआ है अश्टांग हिदय यह 555 इसवी में वागमट इसके अविस्कारक थे भारत के सिद्ध्यों 785 इसवी ब्रेद कुट इसके अविस्कारक थे भारत में सरीर विज्ञान कीमियों 1316 इसवी में मोडिनो इटली के थे रसाइंचे किसा 1493 से 1541 परासलसस सुईजरलेंड के थे आंगे बात करते हैं लार में मुकता कौन से इंजाइम पाए जाते हैं टाइलेन तता लाइस्टो जाइम यक्रत वजन लगवा कितना है एक दिसमलोव पांच किलोग्राम से दो दिसमलोव जीरो किलोग्राम के मत यक्रत के निचले भाग में इस्ते थेली को क्या कहते हैं पित्ता से पित्त के किस फिकार कद्यब होता है पीले रंग का छारी है पित्त का पी एच मार क्या है 7.7 साथ दिसमलोव साथ पी मनोस्त में पिती दिन लगवा कितने पित्त बनता है 700 से 1000 मिली लीटर अगना ऐसे क्या है आम ऐसे कि ठीक नीचे तथा ग्रहनी ग्रहनी को घिरी हुए प बात कर लेते हैं कुछ महत्पूर मानोव विकारों के यह विकार हो गए प्रभावित अंग अर्थ राइटिस गाउट से कंगालतंत प्रभावित होता है गाउट जैसे संधियां कंगालतंत होता है अस्तमा सोसंतंत गंजापन तुचा वर्सिर्फ कैंसर सभीतंत डेंडव दॉचा डाइविटीज मदूमे पाचन एवं अंताशरावितंत डिसलेक्षिया तंथिकातंत पूस्टेट कवर्णा मूत प्रणाली एपलेप्सी एपिलेप्सी मस्तिस्क फैक्चर कंगालतंत पित्रासै की पत्री पाचन एवं पित्रासै हिदय घात हिदय हाइपरटेंश उच्छ रख्ताव रोधिर्व परिवाहन तंद माईगेंड तंतिका तंद ओस्टियो पूरोसिस अस्थिया परकिंसन रोग तंतिका तंद टैनस एलो फ्यसियों वकंगाल तंद अलसर पाचन तंद तिक आंगे बात करते हैं मुख गरंथियां देखते हैं मुख गरंथियां इंपोर्टेंट ग्लांड्स हाइडरीयन नेत्रों में सिरा और चिकनाई फ्यदान करती है यूटी कूलर गरंथि कौकरोज यह उंकीटों को मदा जन नांगों में होती है सलेज गरंथियां मैडक की तुचा में मेवकस श्राह करती है वीवनस गरंथियां एककसीरों प्राणियों की यूडीनम में सक्सस एंटी रेकस श्राह करती हैं फेराटिक गरंथियां भेड मैडक में विसली गरंथियां पोस्टेट गरंथियां इस्तनियों तुना केंचु बार्तोलीन ग्रंथियां इस्तनियों के मदा जनन गांगों का उपर श्रमान शाहे कंदी पेरिनेयल ग्रंथी खर्गोस में गंद ग्रंथियां मेह लिस गरंथी लिस फीता क्रिमी एबं एकरत क्रिमी के जननांगों से संबंदित है फैलक गरंथी तिलचंटे के नर जननांगों की गरंथी आये कोलेट टीरियल गरंथी मदा तिलचंटे चट्टे के जननांगों की स्रावन सावन उथी का निर्माड वाइटे लाइन गरंतिया पिलेटी हेलमी निंती निंतीस फ्राणियों के जननागों में फीमोरल गरंति रेप्टाइल फ्राणियों की जगाओं पर पाई जाती है आद गरंतिया कसे रूप फ्राणियों की आद में वसा गरंथिया इस्तनियों की तुचा में पाई गाती है सुएद गरंथिया इस्तनियों की तुचा में पसीने की गरंथिया है सुएम रेडन गरंथिया मेड़क में स्पाइनल के दोनों और इस्तित रहती है इस्तन्योंग इस्तनियों में दूद का सरावन करती है आंगे बात किरते हैं seru minas गृंतियों इस्तनियों के करंज-goania में मौम समान पदाश रावित करती है लेक्राइमल ग्रंथियां नेतों में होती हैं डीब ग्रंथियां सैवत नलाकार ग्रिष्णिये ग्रंथियें म्यूकस सिरावित करती हैं बोन ग्रंथियां इस्तनियों के नेतों में विसेस पिकार की स्वेत ग्रंथियां टॉर्सल गरंथिया, रोपांतरित वसा गरंथियों, जो इस्तनियों की कड़ हुआ हमें पाई जाती है, रोधिर गरंथिया, क्यंचुवे के ग्रेस्नीय चेतों में पाई जाती है, हेमोगलोपिंग तथा रोधिर कोईश्चाओं का निर्माद करती है, एग्रीगेट के गरंथिया या मुकता आथ के एलियम में पाई जाती है ठीक है याद रचिए आगे बात करते हैं एलवू मीनस गरंथिया ये मनुस के आहार नाल में पाई जाने वाली गरंथिया जो विसेश दिरफदार्थों को सरावित करती है जिसमें मुक एलूमिन होता है लासक गरंथिया या गरंथिया कॉकसी जील सीस पर पाई जाती है भारत वर्श में जिब बिग्यानि कुरांदियां हरित करंथि भोजन उत्पन करने ही तू सफित करंथि दुखद ऊथपन करने ही तू सिलबर करंथि अंडौ की उतfaced नहीं तू कौन से हार्मन निकलते हैं इंसुलीन गिलू के गान तथा सॉमेटो इस्टिटिन अगना सेगा रस का पी एच मान क्या है कि 7.5 से 8.3 तक अगना सेगा रस होता है अगना सेगी रस पी एच मान होता है इसका 7.5 से 8.3 तक अगना से रस में कितने ज्याय होते हैं मुक्ता 5 टेपसिन, एमाईलेज, कार्वोक्सी, पैप्टी, डेज, लाइपेज, माल्टेज मनुस में पाचन की किरिया विदी, बोजन की पाचन की किरिया विदी मुह से फ्यारम होती है बोजन को चबाते समय मुह में इस्तिलार गिरंती हैं बोजन पर किरिया करती हैं और कर्भोहिड्रेट को सरक्रा में बदल देती हैं इसके बाद गिरसनी में जाती हैं जहां एक सेकंडर से भी कम समय रुप कर ग्रिशिका में पहुचती हैं आमा से मस्क कियाकार का मासी पेसियों का बना एक थैला होता है जहां इसमें आइडो क्लूरिक अमले जैसे पाचकरस मिल जाते हैं जो भोजन को अर्ध तरल में बदल देते हैं तीन-चार घंटे भोजन आमा से में रहता है जहां अनेग क्रियाओं के बाद एक ग्रहनी में पहुचता है यह चोटी आत का 25-30 cm पहला भाग होता है यहां भोजन के मिस्रन में एंज्यायम और अगना से फित्या से और आत की दीवारों में इस्तित ग्रंतियों के पाचकरस मिलते हैं इसके बाद भोजन छोटी आत में आंगे बढ़ता है कुंडली के आकार की मासपेसी की नली लगबग 6 दसमलों 5 मीटर लंबी होती है इसके तीन भाग होते हैं ग्रहनी जेजू नम एलियम लगबग 5 गंटे तक यहां पाचन किरिया जारी रहती है और भोजन चीन पाणी इमीनों अमलों और बसा में तूड़ जाते हैं यहीं पर अंगुली जैसी सरचनाओ द्वारां फोसकतत रख्त तक पहुंचाए जाते हैं रख्त परिसंचन द्वारां एक पोसकतत सरीर के समस्त भागों में पहुंश जाते हैं छोटी यात के बाद भोजन बड़ी यात में जाता है बड़ी यात लगवग एक दसमलों आठ मीटर लम्मी होती है यहां पांचन किरिया नहीं होती है बलकि भोजन के पानी का और सुसन कर ठोस मल गुदादवारा उत्रजन होता है मल में अपचा भोजन आपचा भोजन आथ की दीवारों से ग्रिकोश चाहें ति इस राव करता है यह रोद लार्व गंथियां लार्व इंजायम टाइलीन लाई लार्व एमाईलेज वो सब्दाद इस्टार्च पाचन के उत्वाद देक्स्टिन फ्रह ग्रेसी का कोई भी नहीं है डेक्स्टिन माल टोई में बन दता है फ्रह आमासे जटरस हाईड्डोक करता है यहां पेपसिन इंजायम पोसन पता प्रोटीन प्रोटी ओज और पेट्टोन में बदलता है वसा पसाओं का बाइस फायसी करन भोजन चारियों हो जाता है फ्रह ग्रहेडीन अगनासे रस निकलता है यहां से एमाईलेज लेज श्टीपसिन लाइफिज नूक्लीज एजेस टेपसिन इस्टार्च डेक्स्टेन डेक्स्टेन माल्टोज फायसी करत बसा बसा अम्दल गिलाय स्कॉल नूक्लिक अम्दल नूक्लिक ओटाइड प्रोटीन फ्रोटीयोज फेप्टॉन पेप्टाइड और अमीनोम दूर्टका केसिन एवताइड क्राइड टेपसि प्रेटाइड लगुतर अमीनों अमल में बदलता है फ्रें इलियम आत्रस निकलता है यहां से माल्टेज सुक्रोज लेक्टोल लाइफेज प्रेप्टाइड डेज नीउकल तो यह माल्टेज माल्टोज और गिलुकोज में बदलता है सुक्रोज सुक्रोज गिलुकोज और फ्रेक्टोज में लेक्टोज है जो लेक्टोज गिलुकोज और गिलेक्टोज में लाइफेज प्रेप्टाइड डेजिस प्रोटीन और प्रेप्टाइड अमीनों नीउकल एजस एजस नीउकल उट्टाइड होस्पेड राइवो राइ भी नहीं है तो चलिए थे हमारे मानौ मानौ सरी में पाचंतन स्वसन और सरजंतन देख लिए अब चौवीस बाद चेप्टर रहेगा हमारा सुसंतन्त से संबंदी है याद हो कि हेलो दुस्तों चलिए हम लोग बात कर रहे हैं जनरल साइंस के बारे में जिसमें बात कर रहे थे हम लोग बिग्ज्ञान बायलोजी के बारे में अभी तक हम लोग 23 फॉसन्तनत अब इसमें बात करने वाले हम लोग सौसंतंत के बारे में इससे पहले आपको बता दें कि जितने हम लोग चैप्टर खतम कर चुके हैं वो सभी आपको एक जगे मिल जाएंगे वो है हमारी जनरल साइंस नाम की सोची में ठीक है पिले लेक्ट में जो सौची बनी हुए उसी में पड़े हैं चलिए सुरूं करते हैं बोज परदार्थों के ऑक्सी करेंट की किया क्या कहलाती है सोसन ठेंपड़ी कहां इस्तित होते हैं वक्छ गुआ में ठेंपड़ों में निश्चित दर से वायू भरी तथा निकाली जाती है उसे क्या कहते हैं स्वास च्वास ब्रेथिंग स्वास में वायू का संगतन निश्वास उच्वास नाइट्रोजन ऑक्सीजन और कार्बनडाई ओक्साड निश्वासन के दरान अंदर ली गई वायू 69 पितिशत नाइट्रोजन 21 पितिशत औक्सीजन 0,2,0,03?! कार्बनडाई ओक्साड फिर उक्ष वास के दरान बाहर नकाली गई वायू 59 पितिशत नाइट्रोजन दृ oniट्रोजन कारवंडाई ओक्साइड ठीश है आंगे बात करते हैं जब बायू वातवर्ण से सरीर के भीत है सुक्छवाद वास में अंगों में पिरवेस करती है तो उस सवस्था को क्या करते हैं नस्स्वासन हीमो गिलोविंग कौन से रंका होता है बैगनी रंका ओक्सी हीमो गिलोविंग कौन से रंका होता है जमकदाल लाल रंका शसनवायéric किसे कहते हैं हीमोगिलोविन को हीमोगिलोविन को किन से मिलकर बनता है पितहम भाग हॉमेटीन दूसरा बात गिलोविन हीम एक iron for fine है इसके केंदक में एक लोह परमानु होता है गिलोबिन क्या होता है रंगीन फ्रोटीन कारवन डाई ओकसाइड रोधिर फ्लाज्मा में गुलकल क्या बनाती है कारवनिक अम्द स्वेतन किसे कहते हैं लेरिंग्स को टैकिया कहां इस्थित होता है वक्छ गवाँ में प्रेपड़ा किस धिली दौरा अगिरा लेता है फिलूरल मेंबेरेन है ठीक है तो यह था हमारा सुसन का 25 वा चेप्टर है हमारा उथ सर डृट सर्जन चलिये तो हमने 24 वा चेप्टर देख लिए तर दसुसन अब बात करते हैं पच्चीश वे चैक्टर की उथ सर्जन तंथ के बारे में ठीव कि सरीर कोश्काओं से वज्ज्र या विसाक्त पदार्थों को बाहर निकालने की क्रिया विदी को क्या कहते हैं उत्सरजन किस क्रिया के फल्सुरूफ सरीर में एकत्य जटिल योगित का विक्टन होता है अप्चे क्रिया का मनुस में उत्सराजी अंग कौन-कौन से हैं विक्ट फेंपडा तुच्छा यक्रत एवं आत्थ विक्ट किस फिकार के होते हैं सैम के बीच की आकार के विक कहां इस्तित होते हैं कसे रुख दंड के दोनों और एक एक व्रक इस्तित होता है वेस्त मनुस में विक्ट का आकार केसा होता है पितए विक्ट का विक्ट का भार कितना होता है लगब चुम्में, चैनात्मक्स निस यंदन को जिसमें कुछ भाग, कुछ पदार च्छाने जा सकते हैं, कुछ नहीं क्या कहलाते हैं, डायलेसिस, चैने हुए द्रव को क्या कहते हैं, निसेंद, नेफ्रोन या विक नालिका में, रोधिर से चन कर आए जल का, जल वसेस, उत्रजी पदारतों को, कि मिस्टरन को क्या कहते हैं, मूत्त, सामान मूत्त की प्रक्किति के होती है, हम लिए, एक सामान बैक्ती 24 गंटे में लगवा कितना मूत्त बनता है, ज्याद रखना 1.5 लीटर, इसका पीच मान क्या होता है, 4.5 से 8.6, मूत्त राओ की मात्तरा के बढ़ जाने को क्या कहते हैं, डियूरिसिस, फैंपणों द्वारां सुसन उत्रजन होता है, कारवन डाय ओक्साइड वर जल वास्पर, बात करते हैं, मुख्य नलिकाओं के बारे में, केंद्रिय नलिका, मेरूरज्यू में सहरी बॉस्पायन द् मुख्य नलिका, एंडो, लिम्प, दिर्ब से भरी, संग्रह नलिका, संग्रह नलिका, मेडक के व्यक्त से मूत्त को लाने वाली नलिका, वीडा नलिका, मेडक में ब्रश्णों का व्यक्त से जोडने वाली नलिका, सुक्राणूं को लाने का कार, इंगवाई नल नलिका नर इस्तनियों में उधर गवा को वैसन गवा से जोडने बाली नलिका लोरल नलिका, लीवर फिलूक में निसेचन हेतु नलिका, हैवर सीयन नलिका, इस्तनियों की लंबी अस्तियों में आयाम नलिका है, गोकमेन नलिका, इस्तनियों की अस्तियों में हैवर सीयन नलिकाओं को जोडने वाली अनुफरस्ट नलिका है, प्रेवोकमेन नलिका, इस्तनियों की इस्तियों में हेयर सीन नलिकाओं को जोड़ने वाली होगी यूश्टिक एन नलिका, कसेरुक फराणियों के अंता करण की नलिका है कसे रूख धमनी नलिकाएं इस्तनियों के गिर्वा कसे रूख में अनुफर्ष्थ फिवर्धी के आधार पर इस्तनि नलिकाएं आगे बात करते हैं मनुसमें उत्राजी यंग और उनसे उत्राजित पदार्थ वरक नाइट्रोजुनी पदार्थ तो चा, सोईद ग्रंतियों द्वारा पानी यूरिया अनल लवड फुस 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 सीओ टू आथ इनकी फरत कुछ लवडों का उत्राजन करती है यक्रत नाइट्रोजनी पदार्थों को निस्कासन करने में साहिक होती है एक समान व्यक्ति के मूत में कौन-कौन से अवयब घटक होते है एक समान व्यक्ति के मूत में 96-300 जल 2-300 यूरिया फ्रोटीन वसा सरक्रा इवन दूसरे कोलाइड एक देसमलो तीन पिती सत यूरिय कमल 0.5 के साथ 18 मात्रा में केटिन, सोडियम, पोटेसियम, कैलसियम, मैगनेसियम, किलोरिन, सलफेट, फोसफेट, सीशा, अमोनिया, आरसेनिक, आयोडिन, नाइट्रोजन, आधी पदार्थ, बाहिज दूसरे तो यह था हमारा उत्रसरेजन दंथ अब लाश्ट चेप्टर रह गया हमारा कंगाल दंथ के बारे में, ठीक, हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं, जनरल साइंस को, तो अभी तक हम लोग 25 चेप्टर कतम कर चुकी, और 25 वा चेप्टर था उत्सर्जन दंथ, इसमें बात करने वाले हम लोग कंगाल तंथ के बारे में, कंकाल तंथ के बारे में, आपको फिर से बता देता हैं, कि फिले लिष्ट सोची में, सोची बनी हुई है, जनरल साइंस के नाम से, यह सभी लेक्ट्र उसी में पड़े हुए है, ठीक है, याद रखिए, चलिए सुरूं करते हैं, सरीर के एक कंगाल में, क्या संचित होता है, केल्सियम और फॉस्फोरस, मेंब्रेन अस्थी किसे कहाते हैं, काला जात अस्थी को, मनुस की कोपरी में कुल कितनी अस्थिया होती है, मस्तिस को सुरकशित रखने वाली अस्थिया क्या कहलाती है, क कापाल, मनुस का कसेरू, धंड कितने कसेरू से मिलकर बना होता है, 33, फसलियों को आपस में जोडने वाली अस्थिक क्या कहलाती है इस्टर्ण मनुस में कितनी जोड़ी बसलियां होती है बारे जोड़ी आँगे बात करते है कंकाल में वह इस्तान जहां अस्थियां मिलकर हिल्डुल सकती है क्या कहलाती है संधी किस पिकार की संधी में सम्वध अस्तियां विल्कुल हिल्लूल नहीं सकती किस पिकार की संधी को क्या कहते हैं अचल संधी किस पिकार की संधीयों को की अस्तियां केवल एक ही दिसा में मुड़ जाती हैं हिंज संदी कोईनी तथा गोटने में कौन सी संदी पाई जाती हिंज संदी करोटी की अस्थियों में कौन सी संदी पाई जाती अचल संदी अस्थी का मेट्रिक्स किसका बना होता है ओसीन का पैरों में कितनी अस्थियां होती है बावन 52 जीवित अवस्था में अस्थी के चारों और कौन से जिल्ली होती है पैरा ओस्टियम अब बात कर लेते हैं मनुस का कंकाल कुल अस्थियों की संख्याइस में 206 शरीर का भाग हो प्रदेश को गया अस्तियों का नाम हो गया रीजन की कुल अस्तियां हो गई और भाग की कुल अस्तियां हो गई तो सबसे पहले बात करते हैं अक्छी है कंकाल जन्में है सिर्फ खोपड़ी कपाल ठीक है पहला तो इसमें औक्सिपीटल एक पेराइटल दो फेंटल एक रेजन की कुल अस्तिय है इसमें आठ है ठी टेंपुरल दो स्पीनोईड एक एद्मोईड एक फ्रेफेसियल इसमें नेजल दो ब्रोमर एक टर्वाइनल दो 14 इसमें रेजन की कुल अस्तिय है 29 है भाग की कुल अस्तिय है लेक्रोमाई लेक्राइमल दो जाइगो मेटिक दो फेलेटाइन दो मेकसिला दो फेर करन अस्तिया इसमें मैंडीविल एक मैलियस दो और छे हैं इसमें रीजन की कुल अस्तिया ठीक है यह रीजन की है और भाग की ठीक है फिरे इनकस दो हुआइड भाग इस्टिफिज दो हुआइड एक है इसमें और एक है रीजन की ठीक है फिरे कमर की हड़ी कसू रूख गरदन सरवाहिकल कसे रूखाएं साथ वक्ष थोरे से कसे रूखाएं बारे कटी लंबर कसू रूखाएं साथ पांच सेक्रम सेक्रल कसू रूखा में एक 26 रीजन अस्तिया और 26 भाग इसमें फिर कोड़ पूडल कसीर कू एक पुच्छ कॉप सिक्स बच्चे में चार वाग छे इस्टर्म इस्टर्म में एक है मुख है और एक है सीजन और एक है भाग फिर पसलियां तसलियां है चौबीस 24 सीजन वाली अक्स्तियां 24 भाग वाली वो पांगी है कंगाल कंगाल वक्च में अंस मेकला इसके फुला कले विकल दो कले विकल में दो चार हैं सीजन वाली में चार हैं भाग वूला स्राणी मेकला आइस आस इन्नो मिनेट्स दो दो अग्वाद उफरी वाव हुमरस दो अग्वाव रेडियो अलना चार कलाई कॉर्पल्स सोले हस्त मेटा कॉर्पल्स दस अंगलियां फैलेंजिस अठाई साथ हैंस में सीजन वाली और साथ हैं मख्वाव फैर पश्च फाद जांग में फीमर दो पिंडली टीवियो फियूला चार घुटना पटेला दो गुल टकना टॉर्सल्स चौदे साथने इसमें वो सीजन और साथने मुक्ट फैर तलुगा मेटा टॉर्सल्स दस अंगुला अंगुल अस्तियां केलेंजिस अठाईस को लें दो सोच तो यह था हमारा कंकाल तंथ लास्ट चैप्टर ठीक है तो हम लोग जीब बिग्यान को खतम कर चुके हैं याद रखिए बायलोजी को आपको यह सभी चैप्टर जनरल साइंस के नाम से जो सूची बनी हुई है उसी में पड़े हैं ठीक है लेँ बनी है